साथियों स्वागत है, मैं हूं Dr Lokesh Bali. कोई भी इंसान बिना अनुभव के कुछ नहीं कर सकता। आज के सेशन को मैं साथियों बहुत लंबा ये सेशन आज हमारा होने वाला है। मेरे हाथ में आपको मेरा पीएचडी का थीसिस दिख रखा है और एक कई बार नेट जेआरएफ उत्तीर्ण करने के सर्टिफिकेट। ये मैं आपको इसलिए दिखला रहा हूं साथियों कि आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक महा मैराथन सेशन करने वाला हूं, जिसमें साथियों ये दावा करने वाला हूं कि हम जो पढ़ेंगे वो सीधा सीधा हमारी एनटीए UGC NET की एग्जाम में आएगा, क्योंकि मैंने इस फील्ड को पूरी तरीके से एक्सपीरियंस कर रखा है। तो यार पानी की बोतल साथ ले लो, एक सबसे बड़ी बात, और दूसरी है साथियों आप पेन कॉपी लेकर ही इस क्लास में बैठना। अगर कोई स्टूडेंट अगर पेन कॉपी लेकर नहीं बैठता है तो वो क्लास से अभी जा सकता है। मैं यहां पर एक एक चीज के नोट्स बनवाने वाला हूं, एक एक चीज को आपको हाथों से लिखवाने वाला हूं, यानी ऑनलाइन क्लास को ऑफलाइन की भांति हम लोग साथियों पढ़ने वाले हैं। तो साथियों शुरू करते हैं सिक्स घंटे सिक्स घंटे की महा मैराथन, लगभग छह सात घंटे क्लास होने वाली है। देखते हैं कितनी चलती है, छह घंटे, सात घंटे, आठ घंटे। मैं आइडिया मानकर चल रहा हूं कि छह सात घंटे में कंप्लीट कर दूंगा। मैं एक ही क्लास में पूरा यूनिट साथियों DI data interpretation को कंप्लीट करने वाला हूं। खासकर हमारे आर्ट्स कॉमर्स के विद्यार्थी जिनकी मैथ रीजनिंग या डीआई इतनी स्ट्रांग नहीं होती है, चीज बहुत बारीकी से समझाने वाला हूं। अलावा एक और बात, अगर आपने मेरे लॉजिकल रीजनिंग की क्लास नहीं देखी है पूरी मैराथन इसकी तरह, और अभी तक मैथमेटिक्स की क्लास नहीं देखी है, तो भाई साहब वीडियो के डिस्क्रिप्शन या फर्स्ट कमेंट में आपको इन क्लासेज के सेशन भी मिल जाएंगे, वहां पर जाकर आप इन क्लासेज को जरूर से देख लेना। वैसे रोज रात्रि नौ बजे मेरी यहां पर लाइव क्लास भी होती है, आप उसमें भी आ सकते हो। तो साथियों चलते हैं, शुरुआत करते हैं हम एक नई जोश नई ऊर्जा के साथ। तो साथियों ये हमारी इकाई नंबर सेवन है, जो नेट का सिलेबस है, ये सिलेबस है, इसको आज मैं यहां पर कंप्लीट करवाऊंगा। यार आप मेरे इस जो जुनून से या आप मेरे इस पहल से प्रसन्न हैं कि मैं एक एक दिन में ही एग्जाम के लिए रिवीजन के लिए पूरा कंप्लीट यूनिट करवा रहा हूं, तो वीडियो को लाइक करना और गुरु दक्षिणा के रूप में आप एक बार वीडियो को शेयर जरूर से कर दीजिएगा। क्लास के सभी नोट्स आपको साथियों यहां देखने को मिलेंगे इस टेलीग्राम चैनल पर। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं इस महामैराथन। जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो नहीं किया है वो मुझे Dr Lokesh Bali के नाम से हर जगह फॉलो कर सकता है। साथियों सीधा जंप करते हैं हमारी क्लासेज पर।
जैसा कि मैंने आपसे कहा कि हमारी एग्जाम में कई सारे टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं डीआई के। एक टाइप का क्वेश्चन इस प्रकार से आता है, दूसरा टाइप का इसको पाई चार्ट बोलते हैं, इस प्रकार के आता है, और तीसरा साथियों इस प्रकार का आता है, और चौथा साथियों इस प्रकार का आता है। मैं चारों ही टाइप के क्वेश्चन को बड़ी डिटेल्ड के साथ समझाऊंगा ताकि आप एक एक चीज का अच्छी तरीके से निर्धारण कर सकें। सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं पाई चार्ट से। क्या करते हैं साथियों, पाई चार्ट से शुरुआत कर लेते हैं। इसको पाई चार्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? Pie chart. Copy pen निकाल लिया सबने? दिख तो साफ रहा है ना आप लोगों को? हाँ, फिल कर सकते हैं। जो लोग एमए कर रहे हैं ना वर्तमान में, वो सब लोग फिल कर सकते हैं, बिल्कुल फिल कर सकते हैं। जो अभी वर्तमान में एमए कर रहे हैं वो लोग भी फिल कर सकते हैं। चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो, चाहे आप सेकंड ईयर में हो, चाहे आप फर्स्ट सेम में हो, चाहे आप सेकंड सेम में हो, आप सब लोग साथियों यहां पर फिल कर सकते हो। सर जी डीआई का पूरा नेम क्या है? अरे भाई लिखो भाई, डीआई का पूरा नाम लिखकर बताओ इनको। इनको डीआई का पूरा नाम साथियों लिखकर बता दीजिए। इसको बोलते हैं data interpretation, आंकड़ों की गणना। क्या बोलते हैं इसको? आंकड़ों की गणना बोलते हैं। चलिए, उम्मीद है आप लोगों ने कॉपी पेन साथियों यहां पर निकाल लिया हो। अब देखो क्या होता है, बेसिक से चलते हैं हम लोग, बिल्कुल बेसिक से चलते हैं। ये क्या है साथियों, कोई चीज है। यहां पर क्या कि नीचे दी गए पाई चार्ट में किसी प्रकाशक द्वारा एक पुस्तक के प्रकाशन पर किए गए व्यय को दर्शाता है। मान लो ये किताब ना सौ रुपए में किताब है, कोई किताब छपवाना चाह रहा है, सौ रुपए उसका खर्चा है। अब उसमें से पैंतीस परसेंट यानी पैंतीस रुपए उसकी छपाई में खर्च हो गए, पंद्रह परसेंट उसके कागज में खर्च हो गए, अट्ठारह परसेंट उसने विज्ञापन पर खर्च कर दिए, बारह रुपए इसने जल्दबाजी में खर्च, जल्दबाजी जो कवर चढ़ाते उसमें खर्च कर दिए, पंद्रह परसेंट की रॉयल्टी होगी और पांच परसेंट का एक्स्ट्रा खर्चा हो गया। ये मानकर चलो एक गोले के अंदर कोई चीज है वो सौ है, आप ये मानकर चलो। अब सौ में क्या है साथियों, अलग अलग चीज के प्रतिशत यहां पर हो चुके हैं। आइए इस प्रकार के क्वेश्चनों को समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। चलिए, हाँ लाडी आ गया, गुड इवनिंग गाइस। देखो सबसे पहले इस क्वेश्चन को कर लेते हैं। यदि पुस्तक की 5000 प्रतियां छपाई गई हो, मान लेते हैं कि कोई किताब है जिसकी 5000 प्रतियां छपाई गई हो, जिसका विविध का व्यय कितना है, 1500 रुपए है हो तो, तथा प्रकाशक कितना है, 25%, लाभ चाहता हो तो पुस्तक की एक प्रति का अंकित मूल्य क्या होगा। इसको आप थोड़ा सा होल्ड रख दो इस वाले क्वेश्चन को, इसके बाद करेंगे क्योंकि ये थोड़ा लंबा क्वेश्चन है। आइए क्वेश्चन नंबर 113 करते हैं ताकि हम क्रम से चल सकें, सरल से कठिन की ओर चल सकें। क्या कह रहा है, यदि विविध पर खर्च 1500 रुपए हुए हों तो विज्ञापन पर कितने खर्च हुए होंगे। ये सवाल हमसे पूछा है। ये कि कौन से भगत पर भीड़ पड़ गई है जो क्लास देखते नहीं है, फोन कर देते हैं मोबाइल पर। यदि विविध पर, देखो ये जो पांच परसेंट है ना, पांच परसेंट बराबर कितना है, पंद्रह सौ है। अब यहां पर हमको एक आइडिया लग गया है कि यहां पर पूरी संख्या, देखो ध्यान से देखो आप, डीआई समझना, डीआई पढ़ना बहुत आसान है, बस डीआई से डरना बंद कर दो। अगर आपने डीआई से डरना बंद कर दिया तो इसको आप बहुत अच्छी तरीके से समझ जाओगे। एक बार वीडियो को लाइक करके करके पॉजिटिविटी फैला दो क्लास में। और जो लोग कमेंट्स नहीं कर पा रहे हैं ना, मैं उनसे कहना चाहता हूं पहले चैनल को सब्सक्राइब करो, फिर आप कमेंट्स कर पाओगे। अब देखो यदि विविध का खर्च कितना है, रुक जाओ काका, हाँ, यदि विविध का खर्च कितना है, पंद्रह सौ रुपए है। देखो अब आप यहां पर ध्यान दीजिए कि पांच परसेंट बराबर कितना है, पंद्रह सौ है। विविध खर्च कितना है, पांच परसेंट है। तो साथियों पांच प्रतिशत बराबर कितना हो गया, पंद्रह सौ रुपए। पांच प्रतिशत बराबर कितना हो गया, पंद्रह सौ रुपए। तो हमारा एक प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, एक प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, अगर पांच प्रतिशत बराबर पंद्रह है तो एक प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे साथियों, हम पंद्रह सौ में पांच का भाग दे देंगे। क्या करेंगे, पंद्रह सौ में भाग दे देंगे पांच का, बराबर एक प्रतिशत बराबर कितना है, तीन सौ। यहां तक बात समझ गई। अब हमसे क्या पूछा गया है, तो विज्ञापन पर कितना खर्च हुआ है। तो विज्ञापन कितना है साथियों हमारा, अट्ठारह परसेंट है। तो क्या करेंगे हम यहां पर साथियों, अट्ठारह इंटू तीन सौ कर देंगे।
तो कितना आगे साथियों, अठारह थी चौवन, तो यहां पर सही आंसर आ गया हमारा चौवन सौ। समझा दूंगा, आप लोग चिंता बिल्कुल भी ना करें, एक एक चीज को समझा दिया जाएगा। ये कैसे किया है मैंने सॉल्व, ये चीज मैं आपको समझा दूंगा, आप बिल्कुल चिंता ना करें ये कैसे सॉल्व किया है और ये 300 कहां से आए हैं, 500 कहां से आए हैं, ये सब चीजें हम लोग समझ लेंगे साथियों। ये 300 और 500 कहां से आए हैं, इन चीजों को भी हम लोग समझ लेंगे। हाँ देखो ये 300 कहां से आए, कितने लोगों को लग रहा है कि 300 कहां से आए, 300 में कितने लोगों को दिक्कत आ रही है, कितने लोगों ने सही कर दिया? नेहा सिंह, फिर से समझा देता हूं, संगीता कोई चिंता वाली बात नहीं है। Hello Neha, hi Sangeeta, Vibha, great great great, सब लोगों को सॉर्ट आउट कर लेते हैं, आप बिल्कुल चिंता ना करें। आप क्वालिटी बढ़ा लो, दिख जाएगा सब कुछ। फिर से समझ लेते हैं, घर की सरकार है, आप चिंता क्या करते हो। इसको बोलते हैं पाई चार्ट। आपको यहां पर क्या है कि मैंने आपसे क्या कहा, हमको इस डीआई को समझने के लिए तीन प्रश्नावली की आवश्यकता पड़ती है। सबसे पहला प्रतिशत निकालना, दूसरा औसत निकालना और तीसरा है साथियों अनुपात समानुपात निकालना। क्या है? अनुपात निकालना। बस तीन चीज हमने सीख ली, डीआई का कोई भी क्वेश्चन को हम सॉल्व कर देंगे और ये तीनों चीज मैं आपको सिखाऊंगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। फिर से हम 13 वाले नंबर को समझने का क्वेश्चन को प्रयास करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि विविध पर पंद्रह सौ रुपए खर्च किए गए हों, जबकि विविध का प्रतिशत कितना है पांच परसेंट, तो हम ये कह सकते हैं कि पांच प्रतिशत बराबर पंद्रह सौ रुपए। एम आई राइट? भाई इस क्वेश्चन ने क्या कहा हमसे, क्वेश्चन क्या कि यदि विविध पर पंद्रह सौ रुपए खर्च हुए हों, जबकि विविध कितना है पांच प्रतिशत है, तो यहां पर पांच प्रतिशत बराबर कितना हो गए पंद्रह सौ। तो भाई जब एक प्रतिशत निकाल लेते हैं ना, जब इसका सीधी सी बात है, जब पांच प्रतिशत बराबर पंद्रह सौ है तो एक प्रतिशत निकाल लेते हैं, तो क्या करेंगे, एक प्रतिशत बराबर कितना हो गया, हम पंद्रह सौ में क्या दे देंगे, भाग दे देंगे कितने का, पांच का, तो कितना होगा एक प्रतिशत बराबर कितना हो गया तीन सौ रुपए। एम आई राइट? इतनी बात समझ लग गई। अब हमसे सवाल कह रहा है कि विज्ञापन पर कितना खर्च हुआ है, तो विज्ञापन कितना है हमारा यहां पर अट्ठारह परसेंट है, तो क्या करेंगे यहां पर साथियों, मान लो एक प्रतिशत बराबर तीन सौ, तो अट्ठारह प्रतिशत बराबर क्या होगा, तो ये होगा साथियों अट्ठारह इंटू तीन सौ बराबर चौवन सौ।
एम आई राइट? बात समझ लग गई? इतना सरल क्वेश्चन आते हैं DI के, बस हम लोग DI से डर जाते हैं और डर के आगे ही जीत है, डरना नहीं है। बहुत आसान तरीके से मैं आपको एक एक चीजें समझा दूंगा, आप ये निश्चिंत रहिए। देख लीजिए, कोई समस्या आई आपको? देख लीजिए, ये क्वेश्चन सबको समझ लग गया। अब मन में कैसा फील हो रहा है मुझे बताओ, कैसा फील हो रहा है मन में? मन में लड्डू फूटे? अब मन में लड्डू फूटने लगे क्या? अब अच्छा लगने लगा? मन में लड्डू फूटे? फूटे मन में लड्डू कि यार गुरुजी ये तो बड़ा मस्त मजा आ गया यार, ये तो बहुत बढ़िया क्लास हुई, ये तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन हो गया। अब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि विज्ञापन पर खर्च ना करके, विज्ञापन पर खर्च ना करके छपाई में कितने खर्च हुए मुझे ये बता दो। विज्ञापन पर खर्च ना होकर छपाई पर कितने खर्च हुए हैं मुझे आप ये समझा दो। बस इसका आंसर आप कमेंट्स करके दोगे, प्रत्येक व्यक्ति कमेंट्स में आंसर देगा। यदि विविध पर पंद्रह सौ रुपए खर्च किए हैं तो छपाई पर कितना व्यय होगा? कमेंट्स करिए यार, कोई बताओ पांच परसेंट ही क्यों लिया? पांच परसेंट ये हमने नहीं लिया है, पांच परसेंट इसने लिया है क्वेश्चन ने। क्वेश्चन ने कहा है कि विविध बराबर पंद्रह सौ है, तो विविध में विविध पर खर्च पंद्रह। देखिए मान लो कि आपने कोई किताब लिखी, आपने मान लो कोई किताब छपवाई है ना, किताब की कीमत है सौ रुपए मान लो। अब आपने क्या किया, पांच रुपए तो खर्च कर दिया ऐसे ही उड़ाने में, जीत जयंती चुर्रा खाने में, विविध पांच रुपए वैसे ही खर्च कर दिए। पैंतीस रुपए की आपने छपाई करवा दी, किताब छपवा दी। बारह रुपए का आपने गत्ता छंडवा दिया, और साथियों अट्ठारह रुपए का आपने विज्ञापन करवा दिया, किताब की पब्लिसिटी कर दी, और पंद्रह रुपए आपने रॉयल्टी के दे दिए। तो है ना, अब आपने ये आइडिया लगा दिया कि भाई ये पांच परसेंट, ये आप इसको पांच रुपए मानकर चलिए, इस किताब में छपने में कितना आया, सौ रुपए का खर्चा आया, जो मैंने अलग अलग चीजों में डिवाइड कर दिया। लेकिन इस सवाल में क्या दिया है, प्रतिशत दिया है। सवाल में हमसे क्या दिया, प्रतिशत दिया है। यहां पर जो प्रतिशत है विविध, विविध जो व्यय है उसको पंद्रह सौ रुपए बोल दिया इसने, जबकि विविध व्यय यहां कितना है, पांच परसेंट है। तो पांच परसेंट बराबर पंद्रह सौ है, तो यहां अट्ठारह परसेंट बराबर क्या होगा या पैंतीस परसेंट बराबर क्या होगा, आंसर दीजिए।
रूमी खान का नाम ले लिया भाई, रिम्पी जी, नेहा, सब लोगों ने दस हजार पांच सौ आंसर दिया है। देख लेते हैं हम लोग इसका आंसर क्या है। आंसर दिया है दस हजार पांच सौ। कितने लोग इस आंसर से सहमत हैं? सर एग्जाम ऑनलाइन होता है तो वहां हमें ऑरली सॉल्व करना होगा। नहीं भाई, आपको रफ वर्क मिलता है, कॉपी भी मिलती है जिसमें आप रफ कर सकते हो। ऐसा आपको पूरा ऐसा ओरल नहीं करना होता है, आपको कॉपी दी जाएगी, उसमें आप रफ कर सकते हो। अब देखो ये क्वेश्चन सही है या गलत है, इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, आइए इसका देख लेते हैं। जैसा कि हमको पता है विविध बराबर कितना है, पंद्रह सौ रुपए है, तो विविध कितना है, पांच परसेंट, तो पांच प्रतिशत बराबर पंद्रह सौ रुपए। तो एक प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे, पंद्रह सौ में पांच का भाग दे देंगे, अर्थात तीन सौ। छपाई पर खर्च पूछा है हमने, छपाई पर खर्च पूछा है, तो छपाई पर खर्च हुआ है पैंतीस प्रतिशत, तो तीन सौ इंटू थर्टी फाइव बराबर आप साथियों पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर दूनी एक सौ पांच, पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर और पैंतीस एक सौ पांच, एक सौ पांच बराबर दो जीरो। जी हाँ साथियों, दस हजार पांच सौ इसका सही आंसर है। क्या है साथियों, दस हजार पांच सौ इसका सही आंसर है। जो लोग कमेंट्स नहीं कर पा रहे हैं, मैं उनसे कहना पाऊंगा कमेंट सिर्फ वही स्टूडेंट कर पाएंगे जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप कमेंट्स कर पाएं। और ये मैंने क्यों किया है, कमेंट्स बंद क्यों किए हैं? कमेंट्स बंद इसलिए किए हैं कि बहुत सारे लोग आते हैं पता नहीं कहां से और एक बार में copy paste copy paste copy paste कर कर चले जाते हैं बहुत सारी चीजों को, और वो क्लास को डिस्टर्ब कर देते हैं। इसलिए मैंने ये किया है कि जो विद्यार्थी क्लास को सच में अच्छे से पढ़ रहा है, जो डेली क्लास में आता है, जिसने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, केवल वो ही कमेंट्स कर पाए, ताकि क्लास हम अच्छी तरीके से पढ़ पाएं और ताकि मैं आपके सवालों का जवाब अच्छी तरीके से दे पाऊं इस मोबाइल के अंदर। तो आप लोग अगर मुझे कमेंट्स कर सकना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हाँ भाई, दोनों पेपरों से ही बनती है, दोनों पेपरों से ही कट ऑफ बनती है। मजा आया। अब है साथियों क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह, छपाई छपाई व्यय का रॉयल्टी से अनुपात है। छपाई पर जो खर्च हुआ है वो रॉयल्टी के खर्च का अनुपात निकालो। मैंने आपसे क्या कहा, हमको अनुपात निकालना आना चाहिए। कोई बात नहीं है, आज हम अनुपात निकालना भी सीख लेंगे। छपाई व्यय का रॉयल्टी से अनुपात क्या है?
सबसे पहले छपाई, इधर देखिए छपाई क्या है, छपाई का प्रतिशत कितना है 35%, और रॉयल्टी कितना है, रॉयल्टी है साथियों 15%, रॉयल्टी कितनी है 15% है। तो हमारे पास दो संख्या आ गई है, पैंतीस अनुपात पंद्रह। अब अनुपात का मतलब क्या होता है कि इसमें एक्स्ट्रा चीजों को काट दो, समान जितनी भी चीजें समान है उसको हटा दो। तो समान चीजों को हटाने के लिए हम इसमें पांच का भाग दे देते हैं। पांच एकम पांच, पांच दून दस, पांच तिया पंद्रह, पांच चौक बीस, पचम पच्चीस, पांच एक तीस, पांच सात पैंतीस। सात बार मैंने इसको काट दिया, पांच सात पैंतीस अनुपात पांच तिया पंद्रह। क्या अब भी कोई कुछ बच रहा है बाकी? तो इसका अनुपात हो गया साथियों सात अनुपात तीन। तो सही आंसर हो गया सात अनुपात तीन। कितना सरल है डीआई, बस आप डीआई से डर जाते हो, घबरा जाते हो, जीवन में पहली बार डीआई सुना है इसलिए आप डर जाते हो। डीआई बहुत सरल है, मैं खुद कई बार नेट जेआरएफ क्वालिफाई हूं तो मुझे इसका ज्यादा आइडिया है। अब मजा आया साथियों, कैसा लग रहा है मन में? अब फीलिंग बेटर हुई? कल आप कह रहे कि गुरुजी हमसे तो डीआई आता ही नहीं है, कल आप कह रहे कि भाई हमसे तो डीआई नहीं आता यार, आप ये कह रहे थे ना हम डीआई से डर जाते हैं। मैंने कहा था ना आपको भाई डीआई की आज ये दूसरे नंबर की क्लास है, पांच सात क्लास पढ़ लेंगे ना तो गर्दा उड़ा देंगे, धुआं उड़ा देंगे, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करोगे, ये मेरा वादा है आप लोगों से। इसीलिए मैंने सबसे पहले मैथ, रीजनिंग, डीआई पढ़ाया है ताकि डर आपके दिमाग से निकाल दूं। टीचिंग एप्टीट्यूड फलाना ढिकाना तो हर कोई कहीं भी जगह पढ़ा रहा होगा, लेकिन मैंने मैथ, रीजनिंग, डीआई इसलिए शुरू किया है खासकर आर्ट्स के बच्चों के लिए, कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए, ताकि उनके माइंड में से डर निकल जाए। अमित यादव कह रहे हैं कमेंट नहीं पहुंच पा रहे हैं क्या? खूब पहुंच रहे हैं, क्या चाहिए प्रभु? खूब पहुंच रहे हैं, पूछो क्या पूछना चाहते हो। महादेव की लाडली कह रहे हैं कि हेलो सर, आज ये मेरी फर्स्ट लाइव क्लास है, अभी तक आपकी क्लासेज के बारे में पता नहीं था। अरे बाप रे, आप डेली आया करो, डेली लाइव क्लास होती है नौ बजे, ठीक है, पूरा सिलेबस कवर करेंगे। बारहवें नंबर का सवाल, अब साथियों बारहवें नंबर का सवाल हम कर लेते हैं कि बारहवें नंबर का सवाल हम किस तरीके से करेंगे। आइए अब हम बारहवें नंबर का सवाल को एक बार, उप्स, ओ तेरी भली हो जाए।
हाँ, अब आप साथियों बारहवें नंबर के सवाल को एक बार ढंग से पढ़िए ताकि हम चीजों को ढंग से चीजों को साथियों यहां पर करना शुरू कर दें। आइए बारहवें नंबर क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है, यदि पुस्तक की पांच हजार प्रति छपी हो, यदि पुस्तक की पांच हजार प्रतियां छापी गई हो, विविध व्यय है हमारा पंद्रह सौ, तो प्रकाशक पच्चीस परसेंट लाभ चाहता है, तो पुस्तक की एक प्रति का अंकित मूल्य कितना होगा। अब आपके मन में डर बैठ गया होगा। आप ओके, आ गई आवाज, कोई चिंता वाली बात नहीं है। ओके, आगे वो क्या है कि मेरा वायरलेस माइक है ना, वो डिस हो गया था। ओके, तो सबसे पहले हम बुक की लागत निकालेंगे। आप बताओ बुक की लागत क्या है, बुक की लागत क्या है आप बताइए मुझे। ओके, बुक की लागत निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो हमको पता है कि यहां पर विविध खर्च कितना है, पंद्रह सौ रुपए। तो पांच परसेंट बराबर कितना हुआ, पांच प्रतिशत बराबर पंद्रह सौ हुआ, ठीक है। तो एक प्रतिशत बराबर कितना हो गया, पंद्रह सौ बटे पांच बराबर तीन सौ। इतनी बात तो सबको समझ लग गई, लेकिन अब सौ प्रतिशत बराबर क्या होगा, पूरी किताब को निकालना है तो साथियों सौ प्रतिशत बराबर क्या होगा, सौ प्रतिशत बराबर क्या होगा, सौ प्रतिशत पूरी बुक की कीमत, इसका मतलब हो गया सौ गुणा तीन सौ। क्या हो गया, सौ गुणा तीन सौ, यानी कि किताब की जो कीमत है साथियों, ये टोटल जो किताब की कीमत है साथियों वो सौ गुणा तीन सौ में बताइए कितने रुपए की हो गई, तीस हजार की हो गई। अगर आप सौ गुणा तीन सौ करेंगे तो किताब की जो लागत है वो कितनी है, तीस हजार। एम आई राइट? यहां तक समझे आप लोग? किताब कितनी लागत है, तीस हजार साथियों यहां पर किताब की लागत आ गई। अब सबसे बड़ा सवाल कि अब हमको ये किताब 25 परसेंट के लाभ पर बेचनी है। जो टोटल 5000 किताब छपी है ना, ये टोटल 5000 किताब छपी है, कितने रुपए में छपी है, तीस हजार रुपए में छपी। टोटल जो किताब छपी है 5000, वो छपी है तीस हजार रुपए में। लेकिन अब हमको 25 परसेंट का लाभ चाहिए। क्या चाहिए इसमें साथियों, हमको 25 परसेंट का यहां पर लाभ चाहिए। तो 25 परसेंट के लाभ के लिए क्या करेंगे, आप में से कितने लोगों ने मैथ की क्लास पढ़ी है मेरे यहां पर, आप में से कितने लोगों ने मैथ की क्लास पढ़ी है जो 25 परसेंट लाभ निकाल सके? कितने लोग हैं जिन्होंने मैथ की क्लास पढ़ी है मेरे यहां पर? आवाज आ रही है भाई, आवाज क्यों नहीं आ रही है?
तो तीस हजार का पच्चीस परसेंट निकाल कर इसमें प्लस कर दो और पांच हजार का भाग दे दो। तीस हजार का पच्चीस परसेंट निकाल कर तीस हजार में जोड़ दो और पांच हजार का भाग दे दो, एक किताब की कीमत आ जाएगी। चलो खुद करो, मैंने आपको बताया पहले तीस हजार का पच्चीस परसेंट निकालो, ठीक है, उनको जोड़ दो, फिर उसमें पांच हजार का भाग दे दो ताकि एक किताब की कीमत आ जाए। चलो करो, आसान है। हमको पच्चीस परसेंट लाभ चाहिए, पहले आप ट्राई करो। ओके गाइस, तो देखो हमने किताब कितने की छापी है, किताब छप गई है साथियों हमारी पांच हजार किताब कितने की छपी, तीस हजार रुपए की। तो तीस हजार का यहां पर देखिए, तीस हजार का पच्चीस प्रतिशत क्या होगा? मैंने आपको बड़े प्रेम से सिखाया था, क्या होगा? जो का लग रहा है गुणा, तो तीस हजार को ऐसे कैसे लिख दो, गुणा पच्चीस बटे सौ। इस दो जीरो से इस दो जीरो को काट देंगे, तीन सौ इंटू पच्चीस करेंगे तो पिचहत्तर सौ आ जाएगा। यानी कि साथियों हमको पिचहत्तर सौ रुपए और कमाने हैं, तो पिचहत्तर सौ रुपए को हम यहां पर जोड़ देंगे, तो टोटल अमाउंट आ गया सैंतीस हजार पांच सौ। यानी कि सैंतीस हजार पांच सौ में अगर हम पूरी किताबों को बेचेंगे तब हमको पच्चीस परसेंट का लाभ मिल जाएगा। बट ये पूछ रहा है कि पुस्तक की एक प्रति पर अंकित मूल्य कितना होगा, तो हम क्या करेंगे, सैंतीस हजार पांच सौ में भाग दे देंगे पांच हजार का, तो साथियों सात पॉइंट पांच आंसर आएगा। कितना आएगा? सात पॉइंट पांच आंसर। अब बताओ समझ लगा या नहीं लगा? मन में कैसा फील हो रहा है डीआई पढ़कर? मन में लड्डू फूट रहे हैं? फूट रहे हैं मन में लड्डू? अच्छा लग रहा है? कैसा लग रहा है बताओ? मैं पानी ले आता हूं। आज हमारी ईवा का सिक्स मंथ का बर्थडे भी, ईवा आज छह महीने की हो गई है।
हाय इबड़ा, हाय ईबू, हैप्पी बर्थडे बेबू, hi, hello, hi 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 Eva, बोल रही है, क्या बोल रही है? Hello, hi, happy birthday Ebu, happy birthday, happy birthday, happy birthday मेरी लाडो, हैप्पी बर्थडे।
चाहिए कि वो उसी तरीके से शुरुआत करें।
चले गाइज, ओहो अच्छा, ओहो हो, थैंक यू गाइज। अच्छा आप में माइक मेरे साथ चला गया ना, वायरलेस माइक है तो आवाज आ गई होगी बिल्कुल। आज ईवा का बर्थडे है, आज छह महीने की हो गई है ईवा, सिक्स मंथ। और मेरी लाइफ के ये छह महीने बहुत बेहतरीन, अद्भुत, जो मैंने उसके साथ जिया है इस समय को, फैबुलस, कमाल। स्टाइल विथ मीना कह रहे नोटिफिकेशन आ गया है, बिल्कुल उस पर वीडियो बना देंगे, पहले आप इस क्लास को देखिए। Thank you guys, thank you, thank you, thank you. Eva की फोटो दिखाऊं मैं आपको, रुक जाओ दिखाता हूं। आज एसी चल रहा है कि नहीं चल रहा है? मुझे गर्मी लग रही है यार, पता नहीं। अरे यार ओनली फैन पर हो रहा है, अब चलेगा।
चलिए भाई साहब, अब मजा आया इस क्वेश्चन को करके? इस क्वेश्चन करके मजा आया? तो इस प्रकार से क्वेश्चन होते हैं जो हमारे पाई चार्ट वाले क्वेश्चन हैं, वो इस प्रकार से होते हैं। अब आ जाते हैं हम अगले क्वेश्चंस को करने के लिए, और वो है साथियों आरेख वाले क्वेश्चन। क्या है ये क्वेश्चन है साथियों आरेख वाले। Thank you guys, thank you guys, thank you. Okay, अच्छा रौली के पास हैं स्क्रीनशॉट ईवा के, वेरी गुड। अब इसमें क्या है, आरेख है। अब आप आरेख वाले क्वेश्चन देख के डरो मत, ये आरेख वाले क्वेश्चन है। ये क्या है साथियों, आरेख वाले क्वेश्चन है। यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक गहरा कलर जो है वो है साथियों स्नातक को दर्शा रहा है। ये जो कलर है वो किसका है, स्नातक का है। ये जो कलर है साथियों स्नातक को दर्शा रहा है, और ये जो कलर है साथियों हाई स्कूल को दर्शा रहा है, बाकी बाकी का कलर हाई स्कूल को दर्शा रहा है, और अनपढ़ लोगों को ये कलर दर्शा रहा है। आइए इसको हम समझने का प्रयास करते हैं, पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित आरेख 2006 से 2009 के बीच एक नगर की कुल जनसंख्या की तुलना में स्नातक, हाई स्कूल तथा निरक्षर लोगों की जनसंख्या का प्रतिशत है। आरेख का अध्ययन कीजिए। इधर की साइड साल दे रखे हैं 2006, 2007, 2008, 2009, और यहां पर साथियों उनका क्या साथियों ये दे रखा है, इनका प्रतिशत यहां पर दे रखा है कि कितना प्रतिशत ये जनसंख्या हो गई। आइए ऐसे क्वेश्चन को समझने का प्रयास करें। कौन कौन लोग हैं जो ऐसे क्वेश्चन को जानते हैं? आप में से कौन कौन लोग हैं जो इस प्रकार के क्वेश्चंस को जानते हैं कि गुरुजी हम जानते हैं ऐसे क्वेश्चंस कि हम पर, हम हैं संपन्न गुणी ज्ञानी, हम पर सब आता है। सर क्लियर नहीं दिख रहा है, ये है क्वेश्चन, अब दिखेगा क्लियर, देख लो ये है क्वेश्चन, अब दिखेगा आपको क्लियर।
पहला क्वेश्चन समझते हैं, क्या कह रहा है, यदि 2008 में कुल जनसंख्या 80 लाख थी, इन्होंने कह दिया कि मान लो ये 2008 में ये टोटल जो जनसंख्या है, ये 2008 की ये जो टोटल जो जनसंख्या है ये ये मान लो 80 लाख थी, तो 2008 में स्नातक की संख्या कितनी होगी? भाई टोटल जो जनसंख्या है 80 लाख है, तो स्नातक कितनी होगी? सरल क्वेश्चन है। सबसे पहले हमारे पास कुल जनसंख्या आ गई है, कुल जनसंख्या में से हम स्नातक का प्रतिशत निकाल देंगे, और स्नातक का प्रतिशत क्या है साथियों? स्नातक का प्रतिशत है 25%, यानी 80 लाख का 25% क्या होगा, और आपका आंसर सही हो जाएगा। चलिए 80 लाख का 25% यानी 80 का 25% क्या होगा? आप कमेंट्स कीजिए, आंसर दीजिए सबके सब। सही आंसर देने वालों में है प्रियंका, मनीषा यादव, ओके, दीपिका, प्रियंका, सुमन। अब बताओ कितना अच्छा लग रहा है, अब बताओ मन में लड्डू फूट रहे हैं, डीआई समझ में आने लगा। आज तो हमारी ये पहली क्लास लगा लो आप, आज तो हमारी पहली दूसरी क्लास है, मन में लड्डू फूटने लगे, अच्छा लगने लगा, डीआई आने लगा समझ। अपने आप से पूछो, अपने आप से एक बार अपने दिल से पूछो ये आ रहा है, खुशी मिल रही है अंदर से, तो फिर कमेंट करो। ये पूछो अपने आप से कि यार मजा आ रहा है कि आ रहा है समझ, अच्छे से आ रहा है समझ, ये करो, फील आ रहा है कि यार हाँ आ रहा है, मजा आ रहा है, करो एक बार। मैं आपको पहले सॉल्व करवा देता हूं कैसे। यदि 2008 में कुल जनसंख्या 80 लाख है, ये टोटल, ये टोटल प्रतिशत है, और यहां पर साथ ही स्नातक की हमसे पूछे, स्नातक है हमारे 25%, तो 80 लाख का 25% क्या होगा, यानी 80 का 25%, तो हमारे पास है 80 का 25% क्या होगा। मैंने आपको कहा कि हमको प्रतिशत निकालना आना चाहिए, मैंने आपको प्रतिशत निकालना, मैथ इसीलिए सबसे पहले मैथ पढ़ाया था ताकि मैं आपको प्रतिशत निकालना सिखा सकूं।
अब हमने कहा कि पच्चीस, अस्सी का पच्चीस परसेंट क्या होगा, तो मैंने आपको नियम बताया जो पहले वाली संख्या को सबसे पहले लिख दो, अस्सी हमने यहां लिख दिया। का का मतलब होता है गुणा, गुणा लगा दो, अगली संख्या को यहां उतार दो। भाग का मतलब होता है प्रतिशत का मतलब भाग, सौ का भाग। अब क्या करेंगे, इस जीरो से इस जीरो को काट देंगे, बच गया दस, इसको साथियों करेंगे पांच दूनी दस और पचम पच्चीस, आठ पंजो चालीस बटे दो, इसमें आगे भाग देंगे तो बीस आंसर आ जाएगा, यानी बीस लाख। कितना सरल था। और आप लोग सिर्फ डीआई में ये डंडे देखकर डर जाते हो, जबकि कितना सरल सवाल आ रहा है। मजा आने लगा। अगर सच में मजा आ रहा है डीआई करते हुए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको सच में मजा आ रहा है। देखो यार, कुछ आप अगर मुझसे पढ़ना चाहते हो, आगे अभी क्लास होने वाली है, अभी तो एक ही क्वेश्चन करवाया, आगे और करवाऊंगा, लेकिन अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हो हर चीज, मुझसे समझना चाहते हो हर चीज, कि Paper-1 और पेपर 2 दोनों पढ़ना चाहते हो, तो यार जो मेरी जो क्लासेज होती हैं नियमित, वो मैं आपको समझा देता हूं। अगला क्वेश्चन करिए साथियों एक सौ दस नंबर वाला, ढंग से करिए। में स्नातकों के प्रतिशत का अंतर क्या है? ये है साथियों स्नातक, यानी कि ये वाले लोग स्नातक हैं दो हज़ार छह और दो हज़ार नौ, ये वाले स्नातक हैं और दो हज़ार नौ में ये वाले स्नातक। चलिए इनका आपको इसका प्रतिशत का अंतर निकालना है। मेरी क्लास हिंदी मीडियम के बच्चों को ध्यान में लेकर ही होती है। आ, जो मैं अगली यूनिट पढ़ाऊंगा रिसर्च कम्युनिकेशन, वो हिंदी और इंग्लिश में होगी, बट अभी ये मैं केवल हिंदी में ही पढ़ाऊंगा क्योंकि इंग्लिश मीडियम के तो बहुत सारे टीचर्स हैं मार्केट में, लेकिन हिंदी मीडियम के टीचर्स नहीं हैं। तो मेरी क्लास खासकर हिंदी मीडियम के बच्चों को ध्यान में रखकर ही होती है, इस बात का आप ख्याल रखें।
2006 2009 में अंतर, तो 2006 में स्नातक, 2006 में स्नातक कितने हैं? 30। 2009 में स्नातक कितने हैं? 15। इन दोनों का अंतर है तो यार वो 30 माइनस 15 कर दो ना यार, सही आंसर आ जाएगा 15। सही आंसर क्या आ जाएगा? 15 is the correct answer. दिया था पाई चार्ट वाला करवा दिया था ये क्वेश्चन मैंने आपको, राइट। ये पाई चार्ट वाला क्वेश्चन करा दिया था। कोई समस्या हो इस क्वेश्चन में मुझसे आप पूछ सकते हैं, नहीं तो मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूं। कोई समस्या हो किसी भी तरीके से तो पहले पूछ लो, देन हम अगले टाइप के क्वेश्चंस की तरफ बढ़ने वाले हैं। चलिए मैं आपके कमेंट देख लेता हूं। मैं डीआई का एक साथ ही पीडीएफ दे दूंगा, आप लोगों को चिंता ना करें। Thank you guys, thank you, thank you, thank you. आप बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं, thank you guys. Great hair style गुरुजी, मैं भी देख लेता हूँ हेयर स्टाइल ग्रेट। अरे हेयर स्टाइल मत रखो भाई, ध्यान मत दो, आप पढ़ाई पे ध्यान दो। जब पढ़ लिख कर सक्सेस हो जाओगे ना, आपकी हर चीज आप दो लोगों को अच्छी लगेगी। सर पे एक भी बाल नहीं रहेगा तब भी लगेगा कि भाई क्या स्टाइल है। तो हर चीज आज के जमाने में ऐसे ही है। तो आगे बढ़े। Thank you guys. Recorded class के बजाय लाइव देखा करो। और आपको पता है कि क्लास में डेली 9 बजे क्लास होती है हमारी, ये तो आपको मालूम ही है। डेली क्लास होती है 9 बजे, आप आ जाया करो। लिख दिया मैंने ऊपर डेली क्लास 9 बजे, डेली 9 बजे आ जाया करो। चलिए, तो कल हमने साथियों आपको पाई चार्ट वाले क्वेश्चन समझाए थे। आज हम अगले क्वेश्चन समझाने का यहां पर प्रयास करते हैं। क्वेश्चन नंबर ये आरेख वाले क्वेश्चन आपको मैं समझाऊंगा आज। एक बार इसको अपनी नजरों में बैठा लीजिए, नजरों में जगह दे दीजिए कि नैनों की ये बात नैना जाने रे। ये क्वेश्चन हमारे लिए महत्वपूर्ण क्यों है? जैसा कि आप सभी को पता है, 3-4 टाइप के क्वेश्चंस आते हैं नेट में। मैं बतला देता हूं कौन कौन से टाइप के क्वेश्चन आते हैं।
एक तो साथियों ये टाइप का क्वेश्चन आता है, इस प्रकार के टाइप के क्वेश्चन आते हैं जो अभी समझने जा रहे हैं। एक इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, एक इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, और एक साथियों इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में। तो हमने ये वाला क्वेश्चन इस टाइप का तो समझ लिया है और समझ लेंगे। अब हम थोड़ा डिफरेंट टाइप समझने का यहाँ पर प्रयास कर रहे हैं। अब साथियों ये क्वेश्चन यहाँ पर समझना चाह रहे हैं, क्या है क्वेश्चन में, पहले इसको समझने का प्रयास करते हैं। नीचे दी गई आरेख को सावधानी पूर्वक पढ़ना है। क्या लिख रखा है कि 2016 में तीन विद्यालयों की विभिन्न कक्षाओं में प्रवेश लिए विद्यार्थियों की संख्या। अब कक्षा कौन कौन सी है? 6, 7, 8, 9, 10 और 11। ये कक्षा है जिसमें विद्यालय ए कौन सी है, जिनमें जिनमें ये गोला लग रहा है, ये वाला गोला, जितना भी ये वाला गोला लग रहा है, ये है विद्यालय ए। और साथियों जिसमें चार कूट का सही हो रहा है, ये साथियों क्या है, ये है विद्यालय बी। ये सारे विद्यालय बी हैं। और ये फूल बन रहा है, ये साथियों क्या है, विद्यालय सी है। आइए इनको समझने का प्रयास करते हैं और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तैयार हो सबके सब? पेन कॉपी निकाल ली सबने? चलिए, सबने पेन कॉपी निकाल ली गाइस, करना शुरू करें। वेरी गुड। आपके सामने एक क्वेश्चन आ गया है कि विद्यालय में सभी कक्षाओं में प्रवेश लिए सभी विद्यार्थियों की औसत संख्या कितनी होगी। विद्यालय ए में मैंने आपसे पहले ही कहा था कि डीआई को समझने के लिए एक हमको औसत निकालना आना चाहिए, एक हमको परसेंटेज और एक हमको साथियों क्या अनुपात निकालना आना चाहिए। बस काम बन जाएगा। और तीनों चीजें मैं आपको सिखा दूंगा और सिखा चुका हूं। अगर आपने मैथ देखा होगा तो मैं तीनों चीजें आपको ऑलरेडी सिखा चुका हूं। करो, खुद करो, करने का प्रयास करो और फिर मैं आपको समझा दूंगा। एक बार आप करो, क्योंकि डीआई की आज तीसरी क्लास है, तो एक बार आप खुद भी तो करो। मैं साइड में हट जाता हूं, कमेंट्स में आप आंसर दे सकते हो, पर ध्यान रहे कोई किसी का टीपा टापी नहीं करेगा। क्या नहीं करेगा? कोई किसी का टीपा टापी बिल्कुल भी यहां पर नहीं करेगा कि हम किसी का टीप टाप लेंगे। टीपा टापी वाले लोगों की मुझे यहां पर जरूरत नहीं है। कर लिया?
औसत निकालना था हमको। वेरी गुड, कैसा लग रहा है आपको ये जानकर? आप में से अधिकांश लोगों ने 450 आंसर दे दिया है। अब क्वेश्चन को सॉल्व करके कैसा लग रहा है? जिस दिन पहले दिन जब मैंने आपको डीआई पढ़ाई थी तब आपसे कुछ नहीं आ रहा था और आज आपने औसत निकाल दिया है। सरल क्वेश्चन था, आइए समझने का प्रयास करते हैं। मैं फिर समझाऊंगा, जेआरएफ की एज के बारे में मैंने पढ़ लिया है, मैं उसका कमेंट जवाब दूंगा। विद्यालय ए में, यह है विद्यालय ए, विद्यालय ए में सभी कक्षाओं में प्रवेश लिए विद्यार्थियों की औसत संख्या कितनी है? तो सभी कक्षाओं में, तो सभी कक्षा साथियों, कक्षा छह में कितने लोगों ने लिया विद्यालय में? 150 लोगों ने, 150। यहां पर औसत निकालने के लिए सूत्र क्या होता है? औसत निकालने का सूत्र क्या होता है? संख्याओं का योग बटे संख्याओं की संख्या। संख्याओं का योग बटे संख्याओं की संख्या एक सूत्र होता है। वैसे इस सूत्र को याद करने की जरूरत नहीं है, औसत निकालना कैसे होता है ये हम आप और आप सब अच्छे से जानते हैं। तो छह में कितने हैं? 150 दिखाई दे रहा है आपको, प्लस सात में कितने हैं? 300, प्लस आठ में कितने हैं? 300, नौ में कितने हैं? 500, दस में कितने हैं? 650, हट रहा हूं आगे से हट रहा हूं, और ग्यारह में कितने हैं साथियों? 800, प्लस 800। अगर हम इन संख्याओं का योग करते हैं, अगर हम इन संख्याओं का क्या करते हैं, अगर हम साथियों इन संख्याओं का योग करते हैं तो कितना आया बताओ, कितना आया? इनका योग करेंगे तो कितना आया बोलो? 2700 आया। क्या आया? 2700। अब संख्या कितनी है? एक दो तीन चार पांच छह, तो छह का भाग अगर दे देंगे तो साथियों क्या आंसर आ जाएगा? काट कर देख लें, काट कर देख लें, क्या काट कर देख लें?
तीन से साथियों इसको हम यहां काट देंगे, काटना आप जानते हो, 450 आंसर आ जाएगा। काटने की आवश्यकता नहीं, आप काट कर जानते हो, 450 इसका आंसर आ जाएगा। बड़ा सरल है डीआई करना, डीआई से डरना आप लोगों को बंद करना होगा, बस। आ गया समझ? Very good. अगले क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें। वीडियो लाइक कर दिया, कर दिया गया, दिल से पूछो, कर किया कि नहीं किया? देखो मैं अपने इतने व्यस्ततम जीवन में से आपके लिए ये क्लास लेकर आता हूं रोज डेली। इतना तो रिगार्ड्स आप मुझे दे ही सकते हो कि कम से कम वीडियो को लाइक तो कर ही सकते हो। और मैं आपसे कुछ नहीं चाहिए मुझे आपसे और कुछ, एक वीडियो को लाइक कर दिया करो, थोड़ा सा पता लगता है कि आपको कंटेंट पसंद आ रहा है। और कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि मैं अपने बहुत ज्यादा व्यस्ततम जीवन में से समय निकाल रहा हूं आपके लिए, ताकि आप अपनी एग्जाम में सफल हो पाएं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों हमारा क्वेश्चन नंबर 29। क्या कह रहा है क्वेश्चन? सभी विद्यालय ए बी सी में कक्षा 8 में प्रवेश लिए विद्यार्थियों के बीच का अनुपात क्या है? और मुझे पता है आप अनुपात निकालना जानते हैं, तो आंसर दीजिए कमेंट्स में। और जो लोग बाद में देख रहे हैं इस वीडियो को, वो लोग भी आंसर दिया करो, ताकि मुझे पता लग जाए कि यार हां आप लोग काम कर पा रहे हो। दीजिए आंसर। ओनली कक्षा 8 की बात हो रही है यहां पर, ओनली कक्षा 8 की बात हो रही है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको आंसर देना है। सबसे पहले ए क्या है साथियों? विद्यालय ए, विद्यालय में कितना है? ये विद्यालय गोला है, विद्यालय कितना है? 300। विद्यालय ए में कितना है साथियों? यहां पर 300 है। फिर है विद्यालय बी, विद्यालय बी में कितने हैं? 200। और फिर है साथियों विद्यालय सी, कितने हैं? 350। अनवांटेड चीजों को काट दो, अनवांटेड चीजों को साथियों यहां पर आप काट दो, अनवांटेड चीजों को हटा दो।
एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो काट दिया। अब यहां पर कितने बच गए? यहां पर बच गए तीस, यहां पर बच गए बीस और यहां पर बच गए पैंतीस। अब पांच से काट दो इनको सबको, फिर से पांच का भाग दे दो। पांच छह की तीस, पांच चौका बीस और पांच सात पैंतीस। तो इनका अनुपात क्या आ गया? छह अनुपात चार अनुपात सात, जो आप लोगों ने सबने सही दिया, जो आप में से मैक्सिमम लोगों ने सही दिया है। बहुत बढ़िया। अब बताओ डीआई करके कैसा लग रहा है? अब ईमानदारी से बताओ, अपनी फीलिंग बताओ कि डीआई करके आप जब क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो तो कैसा फील होता है? जिस चीज से आप डरा करते थे अब कैसा लगता है उसको सॉल्व करने में? बोलो कैसा फील हो रहा है, बताइए। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और अगला क्वेश्चन आप आ जाइए क्वेश्चन नंबर 130 पर। सवाल को पढ़ो, देखो, समझो और फिर आंसर करो। वेरी गुड। क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे, विद्यालय सी में कक्षा 10, जो विद्यालय सी में कक्षा 10 में प्रवेश लिए विद्यार्थियों की संख्या विद्यालय ए में कक्षा 6 में प्रवेश लिए संख्या में कितना प्रतिशत है? प्रवेश लिए विद्यार्थियों का कितने प्रतिशत है? देखो सबसे पहले यह पता लगाओ कि विद्यालय सी में कक्षा 10 में कितने बच्चों ने प्रवेश लिया, फिर यह पता लगाओ कि विद्यालय ए में कक्षा 6 में कितने लोगों ने प्रवेश लिया। क्या है कि कक्षा विद्यालय सी में कक्षा 10 में प्रवेश लिए विद्यार्थियों की संख्या विद्यालय ए में कक्षा 6 में प्रवेश लिए विद्यार्थियों की कितना प्रतिशत है। यानी एक इस एक विद्यालय का दूसरे विद्यालय के हिसाब से हमको क्या निकालना है, प्रतिशत निकालना है। थोड़ा ट्रिकी लग रहा होगा, लेकिन अगर आप थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग रखोगे तो इस क्वेश्चन को आप आराम से कर पाओगे।
चलिए सोचो भाई, सबसे पहले तो कक्षा 10 में सी, सी एरी और ये कक्षा 10, कक्षा 10 सी एरी और ये कक्षा 10, सी एरी और ये है कक्षा 10। पांच सौ पचास, पांच सौ पचास विद्यार्थी हैं और ये कक्षा ए, विद्यालय ए और 6 क्लास के, और विद्यालय ए और 6 क्लास के हैं 150। अब ये पूछ रहा है 550 का 150 का अंतर आपसे यहां पर पूछा जा रहा है। थोड़ा ट्रिकी है, मैं समय दे रहा हूं आपको करने के लिए, फिर मैं आपको समझा दूंगा। सोचो, दिमाग लगाओ, फिर आंसर करो, हो जाएगा। इतनी ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है इस क्वेश्चन में। आप अगर एक बार थोड़ा सा आंसर तो लगाइए। कुछ हुआ? छियासठ बटे दो। कुछ लोगों ने आंसर देना शुरू किया है पर बाकी के लोगों ने नहीं दिया है। सब लोगों ने सही आंसर करने की कोशिश की है। दिखाई नहीं दे रहा, खूब दिखाई दे रहा है, बस करना नहीं आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा। चलिए कोई बात नहीं, समझा देते भाई। यहां पर हमको एक चीज का पता लगाना था, वो चीज क्या है? विद्यालय, विद्यालय 10 और विद्यालय सी। सी में क्या है, यहां पर क्या है साथियों, विद्यालय सी में 10 में कितने हैं? 550। विद्यालय सी कक्षा 10, छात्र कितने हैं इसमें? 550। ठीक है, अगला है साथियों विद्यालय कौन सी है? ए, और कक्षा कौन सी है? 6। कितने हैं? विद्यालय 1, कक्षा छात्र कितने? 150। अब यार सिंपल सी बात पूछी है, यहां पर कक्षा सी में 10वीं में प्रवेश लिए विद्यार्थियों की संख्या, यानी इसका ये कितना प्रतिशत है? तो यहां पर सवाल क्या बन गया, यहां पर यह सवाल बन गया कि 550 150 का कितने प्रतिशत है। अब पढ़िए, यही सवाल तो बना है ना कि 550 150 का कितने प्रतिशत है। तो हम क्या करेंगे, यहां पर सीधा जो अपना फॉर्मूला अपन ने जो अपना रखा है हमेशा वाला, वही करेंगे। क्या करेंगे, यहां पर लिखेंगे 550 बटे में लिखेंगे 150, इंटू कर देंगे 100, इंटू क्या कर देंगे, 100 कर देंगे। अब इसको काट कर बताओ मुझे एक बार, पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा, एक बार इसे आप काट कर मुझे बतलाइए। काटिए, देखो इस जीरो से हम इस जीरो को काट लेंगे। अब पांच से काटते हैं, पांच तिया पंद्रह, पांच तिया पंद्रह, पांच एकम पांच और पांच एकम पांच। संख्या क्या हो गई हमारे सामने, ग्यारह सौ बटे तीन। क्या हो गई, ग्यारह सौ बटे तीन। अब ग्यारह सौ में अगर तीन का भाग देंगे और संख्या कटेगी और उसके अनुसार अगर आंसर हम लेंगे तो यहां पर जो हमारा आंसर निकल कर आएगा वो आएगा छियासठ सही तीन सौ छियासठ सही दो बटे तीन। अब चाहो तो इसको आप देकर देख लो, पर हम इतना डीप नहीं जाएंगे, ये आंसर हमारा आ जाएगा। बस हमको यहां पर संख्या जमाना आ रहा होना चाहिए। एक बार अगर क्वेश्चन को समझ जाओगे, इस क्वेश्चन को आप पढ़ोगे बार बार, तो ये निकल कर आ रहा है, ये बनेगा कि 550 150 का कितने प्रतिशत है, that's it. कि 550 150 का कितने प्रतिशत है, और प्रतिशत निकालने के लिए मैंने आपको तरीका बतलाई रखा है। बात समझ लगी? लगी बात समझ आपको? भाई दिखाई नहीं दे रहा, दिखाई दे, नहीं दे रहा मत करो, मेरे पास भी मोबाइल है। एक तो अपनी क्वालिटी बढ़ाओ और दूसरा मोबाइल को इस तरीके से कर लो, मोबाइल को इस तरीके से कर लो तिरछा, तब दिखेगा साफ। ऐसे ऐसे करके देखोगे तो साफ नहीं दिखेगा, ऐसे करो मोबाइल को, ऑटोमेटिक साफ दिखेगा।
तो भाई साहब अगले क्वेश्चन की तरफ करते हैं जंप। तो इस टाइप के क्वेश्चन हमारे हो गए कंप्लीट। तो अब हमने कई टाइप के क्वेश्चन करवा दिए हैं। अब आप इन क्वेश्चनों को एक बार फिर से देखिएगा। अब ये क्वेश्चन करो आप, चलिए इसको पढ़ो ढंग से। मैं आपको थोड़ा जूम कर देता हूं ताकि पढ़ने में आपको सुविधा हो जाए। निम्न आरेख 2006 से 2009 के दौरान एक नगर की कुल जनसंख्या की तुलना में स्नातक, हाई स्कूल पास तथा निरक्षरों का प्रतिशत आपको यहां पर दिखा रहा है। एक बार देख लीजिए आप। और अब मैं जा रहा हूं दोबारा चीजों को सेटल्ड करके। राइट गाइज, चलिए अब इसमें क्या किया है, ये तो हमने कर लिया, ये क्वेश्चन कर लिया हमने, कर लिया, ये वाला क्वेश्चन हमने कर लिया, कल कर लिया था ये क्वेश्चन, कल कर लिया था, मुझे याद था, हमने दोनों क्वेश्चन कल कर लिए थे, ये वाला क्वेश्चन मैंने कर लिया था। हाँ, आज हम करेंगे साथियों ये सिनेमा घर वाला क्वेश्चन। चलिए इसको पढ़िए आप, आज हम ये वाला क्वेश्चन करेंगे। वैसे बता दूं ये 2019 के एग्जाम में आपसे पूछा गया है। एक बार पढ़ो आप ढंग से, पढ़िए। चलिए गाइस, निम्नलिखित तालिका पर विचार कीजिए जो एक विशेष दिन पर सिनेमा ए और सिनेमा बी में पांच फिल्में, एक फिल्म का नाम है पी, एक का नाम है क्यू, एक का नाम है आर, कोई एक एस और T, P Q R S T के टिकटों की कुल संख्या की बिक्री को दर्शाती है। इस तालिका के आधार पर पूछे गए प्रश्नों का आपको उत्तर देना है। अब ये तो है हमारी फिल्में P Q R S T, ये है सिनेमा घर, सिनेमा घर ए और सिनेमा घर बी, और ये है टिकटों की संख्या। एक बार इसको समझ लो, ये है टिकटों की संख्या। जैसे पी फिल्म की टिकट बिके 200, सिनेमा घर ए में, सिनेमा घर बी में बिके 300। इस आधार पर हमको क्वेश्चंस को सॉर्ट आउट करना है। सर लाइफ साइंस की क्लास कब चलती है? अनअकैडमी पर चलती है लाइफ साइंस की क्लास, इस यूट्यूब चैनल पर नहीं चलती। कल वाली पीडीएफ आज एक साथ दे दूंगा मैं आपको। मैं सोच रहा DI का एक साथ पीडीएफ दे देता।
सर पूरा तैयारी नहीं हो पा रहा है, एक मंथ में क्या करें? समा प्रवीण, इतने दिन से कहां सो रही थी देवी? मैं तो यही कहता हूं कि पढ़ लो भाई, पढ़ लो, एग्जाम जब होगी तब हो जाएगी। आप लोगों ने तैयारी सारी रखनी चाहिए थी। अब आपको तो क्या है कि जब एप्ली-, जब एप्लीकेशन फॉर्म आए तब जाकर आंख खुली है। इतने दिन से नहीं कह रहा था पढ़ लो, अभी भी समय है, अभी से तैयारी करो। या तो जून वाली एग्जाम पास हो जाएगी, अगर जून वाली नहीं तो कम से कम दिसंबर वाली तो हो जाएगी। अब तुम सोते रहोगे तो दिसंबर वाली एग्जाम भी निकल जाएगी। पीडीएफ मिलेगा Dr Lokesh Bali Telegram channel पर, Dr Lokesh Bali Telegram channel पर पीडीएफ मिलेगा। पीडीएफ के लिए इतने परेशान और उतावला होने की जरूरत नहीं है। क्लास तो देखो, क्लास देखोगे तभी तो पीडीएफ में समझोगे। अच्छा मैं सामने हूं क्वेश्चन के, अरे क्वेश्चन तो अभी दिया ही नहीं देवी जी। चलिए अब आ गया क्वेश्चन, ये है क्वेश्चन। सिनेमाघर ए पर, सिनेमाघर ए पर फिल्म टी, यह है सिनेमाघर ए, फिल्म है टी। सिनेमाघर ए पर फिल्म टी की बिक्री गई टिकटों की संख्या का प्रतिशत सिनेमाघर ए पर फिल्म पी की बिक्री की टिकटों की संख्या में कितना है, यानी टी और पी इन दोनों की संख्याओं के अब आधार पर आपसे आंसर पूछा है कि कितना प्रतिशत का यहां पर दोनों में अंतर है। आप एक बार इसको पढ़ो और ढंग से आंसर दो। तीन प्रश्नावली अगर आप सीख गए, टीचिंग एप्टीट्यूड मतलब प्रतिशत निकालना, औसत निकालना, तो आप DI का कोई भी क्वेश्चन सॉर्ट आउट कर सकते हो जो आपके सामने इस समय DI की क्लास चल रही है। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे नेट जेआरएफ, लेकिन तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेंगे। टन टन। आज मैंने वीडियो बना दिया कि कैसे हमको step by step form fill करना है, इसका भी मैंने वीडियो आप लोगों के लिए बना दिया है। अब आप देख लीजिए, इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं हमारी एग्जाम्स में।
चलिए समझ लेते हैं साथियों इस वाले क्वेश्चन को। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। ला, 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 ला। ठीक नहीं दिख रहा। अरे महाराज सब कुछ तो दिख रहा है, और कैसा देखोगे? थोड़ा सा मैंने कहा कि अपनी क्वालिटी बढ़ा लीजिए, मेरे पास भी मोबाइल है, वहां तो अच्छा चल रहा है क्लास। सब लोग आंसर दीजिए, और कैसा लग रहा है क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद, कैसा फील हो रहा है मुझे ये बतलाओ आप। तो आप मुझे बतलाओ कैसा लग रहा है, कैसा फील हो रहा है। भाई गुनगुन क्यों रो रही है यार, गुनगुन क्यों रो रही है? मैं सोच रहा हूं कुछ नए क्वेश्चन और देख लेता हूं। तीस चौंतीस, सब लोगों ने सही आंसर कर दिया है 200। वेरी गुड, अच्छा फील हो रहा है तो सीधी बात है। चलिए फिल्म टी की बिक्री, तो फिल्म टी में कितना है, टी के सामने हम लिख दिया 400। टी के कितने बिक्री, 400 टिकट। फिल्म पी की बिक्री 200। तो यार सीधा बात है, दोनों में अंतर कितना आ जाएगा, 200% का दोनों के बीच में अंतर है। बस ये सरल क्वेश्चन है, देखो कितना सरल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन करिए, क्वेश्चन नंबर 2। दोनों सिनेमा घर घरों जैसे सिनेमा घर ए और सिनेमा घर बी को मिलाकर फिल्म क्यू और फिल्म आर की बिक्री की गई टिकटों की कुल संख्या कितनी है? चलिए फिल्म क्यू और फिल्म आर की बिक्री की गई टिकटों की कुल संख्या कितनी है, सॉल्व कीजिए।
हट जाऊं आगे से, हट तो गया यार। जो डेली क्लास में आएगा उसको सब कुछ समझ आएगा, जो डेली क्लास में नहीं आएगा उसको कम कम समझ आएगा। बहुत सरल है। दोनों सिनेमाघर ए और बी को मिलाकर क्यू और आर की बिक्री की गई टिकटों की, या दोनों फिल्मों में हमको क्यू और आर की, एक तो क्यू इन इसको जोड़ लेना है दोनों को, और एक आर इनको जोड़ देना है सबको। बस टोटल संख्या हमको जोड़ लेनी है 350 प्लस 400 प्लस 250 प्लस 350। अगर इनको सबको जोड़ूंगा तो 1350 आंसर आ जाएंगे, क्योंकि हमसे कहा कि दोनों संख्याओं का हमको क्या साथ जोड़ना है। मैं गुनगुन को देख के आता हूं क्या बात है। धुआं हो रही है रूम में तो। अरे आ जाओ गुनगुन, अरे धुआं हो रही ना। अरे बच्चा, हाय गुनगुन, हेलो बोलो सबको, हाय। अरे नहीं नहीं नहीं, रोते नहीं है, सबको हेलो बोलो इधर को। ऐसे थोड़ी ना रोते हैं कि पापा अगर यहाँ पर क्लास में काम कर रहे हैं तो आप ऐसे रोओगे थोड़ी ना, हैं? आप तो बहुत समझदार हो, ऐसे थोड़ी ना रोते हो। और वैसे भी आप सिक्स मंथ की हो चुकी हैं, सबको हाय करो, चलो सामने देखो, सबको हाय करो, उधर देखो, उधर हाय करो, उधर करो हाय। इतनी प्यारी हो आप, रो क्यों रही हो? हाँ, बहुत जल्दी क्लास खत्म करेंगे, आपके पास आने वाले हैं। ये है, इसका नाम है ईवा, और ईवा का कल बर्थडे था, सिक्स मंथ की हो गई है ईवा, और बड़ी प्यारी है। हाय, नहीं नहीं नहीं, रोते नहीं, रोते नहीं, सबको हेलो करो, देखो हाय करो, हेलो करो सबको। देखो आप कितनी अच्छी लग रही हो, आप हंसती हुई। इधर देखो, इधर, इधर देखो, वहां पर देखो, हाय, ऐसे बोलो हाय, है ना। चले अब आपके पापा क्लास ले लेते हैं आपके साथ साथ ही।
तो हमको ये क्या है कि साथियों सारे के सारे प्लस कर देने हैं। हमको क्या करना है, इन सब के सब चीजों को यहां पर प्लस कर देना है और आंसर हमारा आ जाएगा। चलिए, मेरे पास जिम्मेदारी इतनी है कि जो ईवा की जो मॉम है वो है नहीं यहां पर, उनकी उसकी छुट्टी खत्म हो गई थी और वो राजस्थान गवर्नमेंट में जॉब है उनका, तो वो भी टीचर हैं, तो उनको क्या है कि दो चार दिन के लिए जाना पड़ा, तो यहाँ पर मैं उनको भेजा नहीं। हम लोग रहते हैं दिल्ली में, वो रहते हैं राजस्थान में, तो उनके यार परेशान हो जाएंगे वहाँ पर। तो अब इसको रखने की करने की वजह से तो मेरी पूरी फैमिली रहती है यहाँ पर, सब लोग रखते हैं, बट माँ अगर कुछ काम करने लग जाती है, जैसे खाना वाना बनाने लग जाती है, तो फिर मेरी जिम्मेदारी हो जाती है, इसलिए। चलिए इस क्वेश्चन को करिए। क्वेश्चन क्या है कि सिनेमाघर बी, सिनेमाघर बी पर फिल्म पी, ये सिनेमाघर हमारा कौन सा है, बी है, इस पर फिल्म पी, इसकी टिकट कितने हैं, तीन सौ बिकी है। सिनेमाघर पी की बिक्री की गई टिकटों की संख्या का अनुपात सिनेमाघर बी पर फिल्म क्यू की टिक, टिकटों के अनुपात हमको निकालना है। बड़ा सरल है, आपको ये अनुपात निकालना है, बड़ा सरल है, आपको ये अनुपात निकालना है। ईवा अनुपात निकालना है बेटा, अनुपात निकालना है ना। परी परी है एक परी, तो अनुपात निकालकर आप आंसर दीजिए। ईवा भी आपके सवालों का जवाब जानना चाहती है यहां पर। अब आप देखिए यार, मैं बहुत बिजी रहता हूं, मुझे कई सारे काम होते हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ाना, अलग अलग जगह चीज़ें, फिर घर परिवार भी संभालना, इस गुड़िया को भी संभालना। पर भी मैं एक, मैंने आपसे कमिट किया था कि मैं क्लास लूँगा नौ बजे, और मैं डेली आता हूँ क्लास करने के लिए। हाँ, तो उसी कमिटमेंट में ये चीज़ें हो रही हैं शामिल। तो आपने सबने आंसर दे दिया है, कितना आंसर आया है? ये वह कंफ्यूज है कि इसको देखना कहाँ है, कभी वो इधर देखती है, कभी वो इधर देखती है। सब लोगों ने भी आंसर दिया है तीन अनुपात चार। समझाने की आवश्यकता तो नहीं है ना भाई, समझाने की आवश्यकता तो नहीं है ना? मुझे कमेंट्स करके बताओ, समझाने की आवश्यकता तो नहीं है? कभी किधर देख रही है, कभी किधर को देख रही है। ईवा आपसे हर कोई हेलो कर रहा है, ईवा आपको हर कोई हेलो कर रहा है, <laughs> हर कोई ईवा से हेलो कर रहा है यहाँ पर। हाय, ओके, समझाने की आवश्यकता नहीं है? नहीं सर, समझाने की आवश्यकता नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो अब कैसा लग रहा है आपको DI पढ़कर? अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। अरे हाँ, ये थोड़ा छोटा दिखेगा आपको। क्वेश्चन नंबर 5 करो आप। सिनेमाघर बी पर फिल्म टी और फिल्म एस की कुल मिलाकर बिक्री गई टिकटों का औसत संख्या क्या होगी? चलिए बताइए, करिए आप। यार देखो, आप DI सीख चुके हो, आपको पता तक नहीं है यार, आप DI सीख चुके हो, आप DI सीख चुके हो आप। हाय वाह, हेलो, एक बार चलते हैं बेटा, आप चलते हैं ना, क्लास ले रहा हूं मैं। चलो यहीं रहना चाहोगी मेरे पास ही, तो यहीं रह लो मेरे पास, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अ, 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 अरे बच्चा, हाय, ओ ओ ओ ओ, इनको डांट रही है सबको। ये आपके जो अंकल हैं, दीदी हैं, इन सबको डांट रही हो आप। चलो अच्छा है। सब लोगों ने आंसर यहां पर सी दिया है। सब लोगों ने आंसर सी दिया है और बधाई हो कि आप लोग DI सीख चुके हो। बधाई हो आप लोगों को DI सीख चुके हैं आप। ओनली 3 क्लास के अंदर आप DI सीख चुके हो, केवल 3 क्लास के अंदर। ईवा, केवल 3 क्लास के अंदर DI सीख चुके हैं ये लोग, केवल 3 क्लास के अंदर। देख लो आप, आपको पता भी नहीं लगा कि जिन चीजों से आप डरते थे ओनली 3 क्लास के अंदर उन चीजों को आप सीख चुके हो। मजा आ गया ना? अब बताओ कैसा लग रहा है आपको? अब तक मैंने मैथ पढ़ा दी, रीजनिंग पढ़ा दी, लॉजिकल रीजनिंग पढ़ा दी, जिसमें इंडियन लॉजिक को भी पढ़ा दिया, और मैंने अब DI पढ़ा रहा हूं और ऑलमोस्ट DI हमारी अब खत्म हो जाएगी। हाय वाह, हेलो, इतनी मस्ती नहीं, इतनी मस्ती नहीं, इतना बाल और सही कर दूं। अब आप वीडियो को लाइक कर दो, और आज मुझे फिर अब क्लास स्टॉप करना है क्योंकि ईवा की, ईवा की ड्यूटी है, मेरी ड्यूटी ईवा के पास लग रही है आप लोगों से हटकर। तो अब हम लोग आपको जो जो चीजें हो वो आप class, thank you guys, thank you. मैं आपके कमेंट्स देख रहा हूं अभी इस समय, बड़ा अच्छा लग रहा है देख के। डेली आया करो। Thank you guys, कल मिलते हैं, तब तक स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जय हिंद जय भारत कहते रहो। हाय ईवा, एक बार बोल दो ईवा सबसे, सभी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को अच्छा लगे पढ़ना तो सब्सक्राइब कर दो, अच्छा ना लगे तो मत करो, पर ऐसे कह दो वीडियो को लाइक सबके सब कर दो, ठीक है बीबी, कर दो। सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे आपको अनअकैडमी पर। जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो नहीं किया, भाई साहब फॉलो कर लो यार, बड़ा मजा आ रहा है आप लोगों के डीएम देखकर आजकल इंस्टाग्राम वगैरह पर। जब से मैंने ये बताया है कि यार आप मुझे सोशल मीडिया पर फॉलो कर लो, झटके में हजारों लोगों ने मुझे फॉलो कर लिया और अब मैं आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करता रहता हूं। तो ये काम कर लो, Dr Lokesh Bali के नाम से सब जगह सर्च कर लो। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसको आप जरूर से देख लो। आइए अब हम डीआई की तरफ बढ़ते हैं। हमने काफी सारे क्वेश्चंस को करा दिया था। मैंने जैसा कि हर क्लास में बोलता हूं, कई टाइप के क्वेश्चन आते हैं। एक टाइप का क्वेश्चन ये है, एक टाइप के क्वेश्चन ये हैं, एक टाइप के क्वेश्चन ये हैं, एक टाइप के क्वेश्चन ये हैं, है ना। तो हमने साथियों ये इस टाइप के क्वेश्चन कल किए थे, ये पीक्यू वाले कल कर लिए थे, और साथियों हमने ये वाले क्वेश्चन भी कर लिए, निरक्षर वाले भी क्वेश्चन कर लिए। अब तक हमने, मैंने आपको पाई चार्ट वाला क्वेश्चन भी करवा दिया और मैंने कल आपको विद्यालय वाला क्वेश्चन भी करा दिया। यानी कि एक एक बार मैंने इस प्रकार के सारे क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करवा दी है। अब भाई साहब इस वाले क्वेश्चन को कंप्लीट करने जा रहे हैं, तो चलिए पढ़ते हैं और कॉपी पेन सबके सब लोग निकाल लीजिए। डरना नहीं है, इन आंकड़ों को देखकर, इन लट्ठों को देखकर, इन डंडों को देखकर आपको बिल्कुल भी डरना और घबराना नहीं है। आप यकीन मानो, मैं खुद कई बार नेट जेआरएफ क्वालिफाई हूं, देश की बेहतरीन विश्वविद्यालय में पढ़ा हूं, पढ़ाया है और पीएचडी वीएचडी किया है, बहुत अनुभव है इस फील्ड का। आप चिंता ना करो, बहुत ही आसान शब्दों में सारी चीजें समझा दूंगा। पांच विभिन्न संगठनों में पुरुषों और महिलाओं की संख्या को दर्शाने वाले निम्न बार आरेख को ध्यान से पढ़िए। ये जो खाली जगह है ना, ये वाली, ये पुरुषों की संख्या को दर्शा रही है और ये जो भरी हुई जगह है ये साथियों महिलाओं की संख्या को जगा रही है। संगठन का नाम है संगठन ए, संगठन बी, संगठन सी, डी और ई, जबकि लोगों की संख्या साथियों इधर को ये दे रखी है। एक बार अपने दिमाग में छाप लो इसको और फिर हम इसके आधार पर क्वेश्चंस करना शुरू करेंगे। देख लीजिए एक बार इसको, मैं साइड में हट जाता हूं। सब लोग वीडियो को लाइक कर दो यार, बड़ी संख्या में आप लोग देख रहे हो। डेली नौ बजे आया करो, डेली नौ बजे आया करो, मैं लिख देता हूं इस टाइम ऊपर यहां पर, डेली नौ बजे आया करो। डेली नौ बजे आओगे तभी पार पड़ेगी, अन्यथा पार नहीं पड़ेगी।
डेली 9 बजे आना है आपको। देख लिया? चलिए क्वेश्चन की तरफ हम लोग जंप करते हैं। वीडियो लाइक कर दिया साथियों आपने अपने दोस्त के लिए? मैंने आज ही ज्वाइन किया है। अरे डेली आया करो भाई। तो बताइए सभी संगठनों में पुरुषों की कुल संख्या तथा महिलाओं की कुल संख्या का अंतर क्या है? सबसे पहला सवाल 134वें नंबर का सवाल। तो बताइए सभी संगठनों में पुरुषों की कुल संख्या तथा महिलाओं की कुल संख्या का अंतर क्या है? ये आपका 2020 में क्वेश्चन आया था, ये वाला 2020 में आया था। चलो आप आंसर दीजिए, पुराने मैंने इतने सारे क्वेश्चन करा दिए उसके आधार पर। तो बताइए संगठन में कुल पुरुषों की संख्या और कुल महिलाओं की संख्या का अंतर क्या है? आपको इसका आंसर देना है कि कुल संख्या क्या है पुरुषों की और महिलाओं की। तो सबसे पहले साथियों हम पुरुषों की संख्या को यहां पर जोड़ देंगे। तो पुरुषों की संख्या कितनी है? संगठन ए में पुरुषों की संख्या है 3500। संगठन ए में क्या है? संगठन ए पुरुषों की संख्या देगा, यहां लिख दो पुरुषों की संख्या, आप लिखते जाओ पुरुषों की संख्या क्या है 3500। 3500 के अलावा 4500 प्लस, ध्यान से देने की जरूरत, ये देखो 4500 और इसके बीच में है, ये 4500 और 5000 के बीच में है, यानी कि यह साढ़े सैंतालीस सौ। और यहां पर साथियों जो पुरुषों की संख्या है वो कितनी है? यहां पर भी साथियों पुरुषों की संख्या है वो कितनी है? साढ़े बाईस सौ। तो मैं यहां पर और कर देता हूं प्लस 2250। और यहां पर जो पुरुषों की संख्या है साथियों वो है 3500। ये तो हो गई पुरुषों की संख्या। एक बार इनका योग करिए आप, एक बार आप इन सब पुरुषों की संख्या का आप साथियों योग करिए।
ये हो गया साथियों, योग हो गया इसका 1850। क्या हो गया? टोटल पुरुषों की संख्या है 1850। इसी तरीके से हम फीमेल महिलाओं की महिलाओं की संख्याओं को यहां पर साथियों एक बार हम जोड़ देंगे। बड़ा आसान है महिलाओं की संख्या को जोड़ना। चलिए एक बार मैं इसको मिटा देता हूं ताकि हमको आसानी से पता लग जाए महिलाओं की संख्या। महिलाओं की संख्या संगठन ए में है 3000 प्लस संगठन बी में है 3500 प्लस संगठन सी में है ये 4250 और साथियों संगठन इसमें है डी में है 4000, 4000। अगर साथियों अब हम इन, माफ करना एक और छूट गया बीच में मुझसे, एक महिलाएं ये और रह गई हमारी 1500। अगर यहां पर महिलाओं की संख्याओं का योग करते हैं तो कितना आएगा? महिलाओं की संख्याओं का योग आएगा 16,250। क्या आएगा? 16,250। तो हमसे क्या कहा है, दोनों का अंतर हमसे पूछा गया है। तो हम 18,000 में से क्या है साथियों, हम यहां पर साथियों अट्ठा, माफ करना 18,500 है, मैंने 50 लिख दिया क्या, 18,500 में से, तो अब इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा साथियों 18,500 माइनस 16,250। तो आंसर क्या आ जाएगा साथियों, 2250 आपका सही आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा यहाँ पर, सही आंसर आ जाएगा आपका 2250। आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है ढंग से गाइस, सब कुछ आपको ढंग से दिखाई दे रहा है। सही आंसर 2250 आ जाएगा। अब ये 2020 में आया ये क्वेश्चन, अब बता दीजिए कितना सरल क्वेश्चन है ये। आज यार एसी का रिमोट नहीं मिल रहा है मुझे, और इसकी वजह से मैं पंखा चला नहीं सकता क्योंकि आवाज आएगी, और एसी महाराज हमारी पता नहीं इसका रिमोट कहाँ गिरा पड़ा है रूम के अंदर यार। हे महाराज, इधर उधर तो नहीं गिर गया कहीं। एसी का रिमोट ढूंढा और मिल गया पंखे का। चलो पंखे से भी काम चला लेंगे हम। घूम जा सिम सिम मेरी तरफ घूम जा, घूम जा, घूम जा, घूम जा, शाबाश शाबाश, घूम जा, ओए बेड़े शाबाश। स्पीड कर ले तू थोड़ी सी स्लो।
हाँ, अब ठीक है। तो ये है साथियों पूरा क्लास का लेखा जोखा। अब बताइए कैसा लगा आपको ये सवाल? ये सवाल बहुत ही आसान है, इसी तरीके के सवाल हमसे पूछा जाता है। अब बताओ आपको मैथ रीजनिंग DI पढ़ने में कोई समस्या आ रही है? आप बताइए मैथ रीजनिंग DI पढ़ने में कोई समस्या आ रही है क्या आपको? अपनी क्वालिटी बढ़ा लीजिए जिनको साफ नहीं दिख रहा, और मोबाइल को ऐसे तिरछा कर लीजिए, मोबाइल को तिरछा कर लीजिए, बड़ा बड़ा दिखेगा, साफ दिखने लग जाएगा। अगला क्वेश्चन 2020 में पूछा गया है, इसको सॉल्व करने की यहां पर कोशिश करते हैं। मैं इस संख्या को मिटा देता हूं यहां पर, और अब आप साथियों निचला वाला क्वेश्चन एक बार कीजिए। क्वेश्चन नंबर इसमें यह आंसर है 135 करने की यहां पर कोशिश कीजिए। पहले आप करो, ट्राई करो, फिर मैं तो करवाऊंगा ही करवाऊंगा। एक बार आप ट्राई तो कर लो, लेकिन एक बार आप ट्राई कर लो और फिर मैं आपको इस सवाल को करवा देता हूं। सवाल को क्वेश्चन समझा देता हूं। तो बताइए संगठन बी में, तो बताइए संगठन बी में, तो बताइए संगठन बी में महिलाओं की संख्या संगठन बी में पुरुषों की संख्या से कितना अधिक है? यानी पुरुषों की संख्या से महिलाओं की संख्या कितनी अधिक है, किसमें? संगठन बी। संगठन बी की तो महिला फीमेल और संगठन डी का मेल। निकालो आंसर दो सबके सब। 2020 में क्वेश्चन आया ये, ये 2020 का क्वेश्चन है ये, जो कंबाइंड एग्जाम लगी थी। रूम में तो एसी चलती है तो ब्लेजर पहन लो या कुछ भी पहन लो, क्या फर्क पड़ता है, थोड़ा डिसेंट लुक आता है और क्या है, और इसका पीछे कोई रीजन नहीं है। सब जिसे कहते हैं ना, सब प्रतीत होते हैं। मतलब टी शर्ट पहनकर पढ़ाऊंगा तो थोड़ा अच्छा नहीं लगता ना, टी शर्ट पहनना तो थोड़ा मैंने क्या ऐसे पहन लेता हूँ। और फिर मैंने क्या शुरू के दिन से यही पहना, तो मैं इसको इसी को पहन रहा हूँ डेली हर क्लास में, मैंने चेंज नहीं किया। आपने लोगों ने नोटिस किया होगा कि 20 क्लास हो गई है, मैंने 20 क्लास में से इस ब्लेजर को चेंज नहीं किया, हर मैं यही पहनता हूँ, ताकि ड्रेस कोड हो गया एक तरीके से अपना, ये black T shirt black coat, तो ब्लैक ब्लैक एक वो हो गया। और उससे इंपैक्ट ये है ना कि जो व्हाइट लाइट होती है ना, वो हमारे चेहरे से हमारे कपड़ों से रिफ्लेक्ट नहीं करती। एक ये भी फायदा है ब्लैक कपड़े पहनने का, तो डिस्प्ले अच्छा दिखता है, और कोई रीजन नहीं है।
Thank you memory. सब लोग आंसर दीजिए, जोड़ लो ना भाई पहले महिलाओं को और फिर पुरुषों को, प्रतिशत निकालना है ना, समय लेकर कर लो, मैं करवा दूंगा। अब आप लोगों के आंसर आने लगे हैं। सृष्टि तोमर कह रही है कि सर ये आपके लकी ब्लेजर है, आपकी क्लास धमाल मत कर रही है। <laughs> अरे भाई बिल्कुल अच्छा, हाँ बिल्कुल, अपनी क्लासेज को विशेष प्रेम मिल रहा है बच्चों का, बहुत ज्यादा बड़ी संख्या में अपनी क्लासेज देखी जाती हैं, अच्छा लगता है, समझ लगता होगा शायद, इसलिए आप लोग देखते हो। चलिए बेसिक से समझने का प्रयास करते हैं, क्या है माजरा। सबसे पहले आइए बी संगठन बी में महिलाओं की संख्या, संगठन इधर को लिख देते हैं हम यहां पर, संगठन बी में फीमेलों की संख्या, संगठन बी में फीमेल की संख्या कितनी है, संगठन बी है और ये फीमेल की संख्या कितनी है, पैंतीस सौ, ठीक है। संगठन डी में मेल की संख्या कितनी है, ये संगठन डी है और इसमें जो मेल की संख्या है साथियों वो कितनी है, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ है नहीं, नहीं पच्चीस सौ नहीं है, बाईस सौ पचास, क्या है, बाईस सौ पचास। संगठन डी में कितनी है संख्या साथियों यहां पर, बाईस सौ पचास यहां पर संख्या है। अब सबसे पहले इन दोनों का अंतर निकाल लेते हैं हम लोग। इन दोनों का अंतर क्या है, पैंतीस सौ माइनस बाईस सौ पचास, कितने का अंतर है मुझे बताओ। पैंतीस सौ माइनस बाईस सौ पचास में अंतर बताओ, सबके सब अंतर बताओ एक बार कमेंट्स करके, कमेंट करके अंतर बताओ। पहले तो सबसे पहले हमको अंतर निकाल लेना है कि इन दोनों संख्याओं का अंतर क्या है। सब लोगों ने कहा है कि बारह सौ पचास इनके बीच का अंतर है। अब सवाल हमारा क्या बन गया, सवाल हमारा क्या बन गया, यहां से आगे ये चीज हम उसको समझने की आवश्यकता है। क्या है, संगठन बी में महिलाओं की संख्या संगठन डी में पुरुषों की संख्या से कितना प्रतिशत अधिक है। तो यहां पर साथियों संगठन डी से कितना प्रतिशत अधिक है, तो यहां पर हमको क्या करना है साथियों, ये जो 3500 है ये 2200 से कितना प्रतिशत कम है ये निकाल लो कि 2200 से 3500 कितना प्रतिशत कम है, इससे निकल जाएगा। या फिर ये जो 22 ये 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 1250 है, ये कितने का 2250 का कितने प्रतिशत है। तो मैं यहां पर लिख दूंगा 1250 2200 2250 का कितने प्रतिशत है। क्या ये सवाल बन रहा है कि नहीं बन रहा, सोचकर बताओ, क्योंकि मैंने आपको प्रतिशत निकालना सिखाया था। 1250 2250 का कितने प्रतिशत है, क्या ये सवाल बन रहा है या ये सवाल नहीं बन रहा, मुझे ये बताइए आप। बन रहा है ना भाई? एक बात सुनो, एक संख्या है 3500 और एक संख्या 2250, तो हमको ये करना है कि हमारा जो 2250 है ना, ये 3550 से कितने प्रतिशत कम है, ये 3500 से 2250 कितने प्रतिशत कम है। तो हमने बना लिख दिया कि 1250 2250 का कितने प्रतिशत है, ये चीज निकाल लेंगे, ठीक है। तो अब मैंने क्या कहा कि सबसे पहली संख्या, सबसे पहली संख्या को ऊपर लिखो। सबसे पहले मैं आपसे हमेशा आपको क्या समझाता हूं, मैं समझाता हूं शुरू वाली संख्या को शुरू में लिखो 1250। अब बारह सौ बाईस सौ पचास है, उसको हमको नीचे लिखना है। जिन लोगों को समझ नहीं लग रहा, अगर ये ऐसे लिखना जमाना, तो मेरी मैथ वाली क्लास देखना जो मैंने पीछे पढ़ाई है। प्रतिशत का मतलब होता है 100। तो क्या करेंगे, इस जीरो से इस जीरो को काट लो। आइए पांच का भाग दे लेते हैं, पचम पच्चीस, पांच चौका बीस, दो बच गए और पचम पच्चीस पैंतालीस बार गया, पांच दूनी दस, पचम पच्चीस पच्चीस बार गया। आगे क्या हो गया, फिर पांच से कट जाएगा क्या, फिर पांच से कट जाएगा, पनम पैंतालीस नौ बार गया, पच्चीस पांच चौक पचम पच्चीस पांच बार गया। तो आगे हो जाएगा साथियों पांच सौ बटे नौ, पांच सौ क्यों हुआ है, सौ गुणा पांच कर दिए मैंने, तो पांच सौ बटे नौ हो गए हैं। तो पांच सौ बटे नौ में हम भाग देंगे तो आंसर आ जाएगा पचपन बटे पचपन पॉइंट कुछ, ये आंसर आ जाएगा।
सर बोर्ड के ऊपर क्या है ग्रीन ग्रीन? अरे भाई वो आप देखना चाहते हो, वो सर्प जैसा निकल रहा है, आपको लग रहा है वो सांप तो नहीं है, ऐसा ऐसा क्या आ रहा है, बिल्कुल सर्प तो नहीं है। अरे मैं दिखाता हूं भाई, कल ईवा का छठा बर्थडे था। ईवा का क्या था, 6 नंबर का बर्थडे था कल, तो उसके लिए हैप्पी बर्थडे का वो लगवा रखा है मैंने, तो हैप्पी बर्थडे का वो लगा हुआ है, इस इसलिए ये आपको ऐसा दिख रहा है। हैप्पी बर्थडे का वो लग रखा है, ईवा का हैप्पी बर्थडे का वो लग रहा है यहाँ पर। आप समझ गए आप? अरे जूम कर दो, जूम आउट, ये लो, ये है पूरा लुक, ये है पूरा लुक। तो हैप्पी बर्थडे का वो लग रहा है, तो वो छूट गए थे, वो खराब हो गए, हैप्पी बर्थडे का मैंने हटाया नहीं, तो वो फिर वो नीचे आ गए। और क्या है, ये है और कुछ नहीं है। आप लोगों का ध्यान भी यार ऐसी ऐसी जगह जाता है कि पूछो मत। कमाल आदमी हो आप लोग, हल्के नहीं हो बिल्कुल भी। कमाल चीजों पर आप लोगों का ध्यान चला जाता है। सर पीएचडी में हम सब्जेक्ट से ही कर सकते हैं कि अदर सब्जेक्ट से भी? हाँ यार एक बात और, मेरी क्लास में आप मुझसे इस प्रकार के सवाल भी पूछ सकते हो, like PhD, assistant professor, JRF। तो क्या है कि मैंने खुद इन सब चीज़ों में इन्वॉल्व रहा हूँ, मैं पीएचडी वगैरह किया है, तो मैं आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझा सकता हूँ। ओके सर, हम पीएचडी जिस सब्जेक्ट से हमने एमए किया है, हम भी उसी सब्जेक्ट से पीएचडी कर सकते हैं और किसी सब्जेक्ट से पीएचडी नहीं कर सकते। हाँ बिल्कुल राधिका, हाँ बिल्कुल आप सही कह रहे हो, ऊपर नीचे आ रहा था। युवा छह साल की हो गई, ईवा है उसका नाम, युवा नहीं है, उसका नाम है ईवा, ई वी ए। मैं दिखा देता हूं आज उसकी फोटो, क्योंकि आपने कई बार मुझसे कहा था कि फोटो दिखा दो, मैं आज उसको ईवा की आपको फोटो दिखा ही देता हूं। ईवा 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 मेरी ईवा ईवा, ये रहा ईवा का छाया चित्र, ये रहा। ये कल की एक फोटो है ईवा की, जो मैंने बनाई थी खुद ने उसके बर्थडे के लिए। ये कल की ड्रेस है ऐसी, बहुत सारे फोटोग्राफ्स हैं, बट कल मैंने इस पर लगाने के लिए किसकी फोटो बनाई थी ऐसी।
देख लिया? तो इसका लिखते हैं happy birthday E V A, Eva नाम है इसका, हैप्पी बर्थडे ईवा। ये सिक्स मंथ की हो गई है। चलिए आ जाते हैं क्लास की तरफ। ओके भाई साहब, अगला क्वेश्चन हम लोग करेंगे। अब हमने इस प्रकार के क्वेश्चन साथियों यहां पर कर लिए हैं। आइए अब और क्वेश्चन यहां पर हम साथियों करने का प्रयास करते हैं। क्या लिख रखा है तो बताइए, संगठन बी और संगठन सी में महिलाओं की संख्या का संगठन डी और संगठन ई के पुरुषों की संख्या से अनुपात क्या है। तो इस सवाल में आपसे अनुपात पूछा जा रहा है, तो एक बार डिटेल से ध्यान से अनुपात निकाल लीजिए। आप लोग वीडियो को लाइक करते हो नहीं करते हो, मैं एक बार देख लेता हूं, ईमानदारी से देख लेता हूं कि सच में, या तो मैं देखने से पहले लाइक कर दो ताकि मुझे अच्छा लगे। मैं देख लेता हूं कितने लोगों ने लाइक किया। खोल लिया, खोल लिया, खोल लिया, खोल लिया, खोल लिया। एक और कितने इतने सारे लोग लाइव देख रहे हैं, लाइक करते नहीं हो। मेरी क्लास इतना कम पसंद है क्या आप लोगों को? अरे भाई इतना कम पसंद है क्या? पहले सबसे पहले संगठन बी और सी की महिलाओं की संख्या जोड़ लो, संगठन बी और सी की महिलाओं की संख्या का योग कर लो, फिर डी और ई के पुरुषों की संख्याओं का योग कर लो, और फिर इन दोनों का अनुपात निकाल लो। मैं हर विद्यार्थी का आंसर चाहता हूं, मैं समझाऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि हर विद्यार्थी इसका आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे दे, और मुझे पता है इसका आंसर आप जरूर से दे दोगे, और मैं डीआई को कंप्लीट कर दूंगा, अगले यूनिट पर जंप कर जाऊंगा एक दो दिन में। अब मैं डीआई को कंप्लीट करने वाला हूं, क्योंकि मुझे पता है आप लोग सारे क्वेश्चनों का जवाब देने लग गए हो। लक्ष्मी शर्मा ने पहली बार देखा। लक्ष्मी पुरानी क्लासेस जरूर देख लेना बेटा, ओल्ड क्लास जरूर देख लेना। आज ये बीसवें नंबर की क्लास है, ओल्ड क्लास भी देखनी है आपको। मैं हट रहा हूं, सामने से आंसर करो। हाँ हट गया बाबा, हट गया, अरे हट गया प्रभु, उसका आंसर तो करो।
करते जाइए, मैं आंसर देख रहा हूं बहुत लोगों के, पर मैं अभी आऊंगा कैमरे के सामने। सब लोगों ने, किसी ने तेईस पर पॉइंट ग्यारह दिया है, तेईस कुछ, कुछ लोगों ने दिया है तेईस पॉइंट इकतीस, तेईस अनुपात इकतीस, एक तो ये दिया है आप लोगों ने, और कुछ लोगों ने इकतीस अनुपात तेईस दिया है। भाई उल्टा सुल्टा मत करो यार, सही किया है, मेथड सही है, पर सबसे पहले संगठन बी में महिलाओं की संख्या का संगठन और संगठन पुरुषों की संख्या का संगठन, थोड़ा ध्यान से उसको ऊपर नीचे मत करो, आराम से करो, सब करिए ध्यान से। इकतीस तेईस, तो बताइए संगठन बी और डी में महिलाओं की संख्या का संगठन डी और ई के पुरुषों की संख्या से अनुपात क्या है? पुरुषों की संख्या से है, यानी पुरुषों की संख्या से तुलना की जा रही है, तो सबसे पहले हम पुरुषों की संख्या लिखेंगे। देखो एग्जामिनर ने क्या बड़ी चालाकी की है, देखो एक तो लिख रखा है इकतीस अनुपात तैतीस और एक लिख रखा है इकतीस अनुपात तेईस और एक लिख रखा है तेईस अनुपात इकतीस। अब आप में से जो लोग ज्यादा शाणे बनने की कोशिश करेंगे वो गलत आंसर दे देंगे और ये आंसर गलत हो जाएगा और खुश हो जाएंगे मन में कि हमारा तो यहां पर मिल गया, जबकि रियल में आंसर ये सही है। एग्जामिनर ने कितनी जानदार कला खेली है, एग्जामिनर ने कितनी कला खेली है। देखो एक ऑप्शन में लिख दिया इकतीस अनुपात तेईस और दूसरे ऑप्शन में लिख दिया तेईस अनुपात इकतीस। खेल गया ना कला। अब कुछ लोग जल्दीबाजी में क्वेश्चन करेंगे और तेईस अनुपात इकतीस लिख देंगे, लेकिन ये गलत है। समझदार व्यक्ति सी आंसर करेगा। लैंग्वेज के स्तर पर आपको मारने का प्रयास किया है। आइए समझते हैं क्या है, इसको ध्यान से समझने का प्रयास करते हैं। आंसर क्या है इस चीज को समझो। मुझे पता है आंसर करना आपसे आ गया, पर आपने मात खा गई। मुझे पता है सब लोगों ने आंसर ठीक कर दिया है, मात खा गई। पूछा है तो बताइए संगठन बी और ई की महिलाओं की संख्या का संगठन डी और ई के पुरुषों के अनुपात क्या है, यानी पुरुषों से तुलना की जा रही है। तो भाई जिस व्यक्ति से तुलना की जाती है उसको पहले लिखते हैं, इसलिए हमको सबसे पहले पुरुषों का योग लिखना है। क्या लिखना है? सबसे पहले पुरुषों का योग लिखना है।
ना कि महिलाओं का योग। तो पुरुषों का योग क्या है हमारा, डी और ई का। आइए पुरुषों का योग हम यहां पर साथियों निकाल लेते हैं डी और ई के पुरुषों की संख्या से, डी और ई। ओके, ये आंसर है और सही आंसर साथियों इकतीस है। अब आपने कर लिया था क्वेश्चन तो कर लिया है, कोई दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं है। तो साथियों सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पर हम करेंगे पैंतीस सौ प्लस बयालीस सौ पचास और दूसरा है साथियों डी और ई के पुरुषों के लिए, डी और ई के पुरुष, ये डी का डी का पुरुष कितना है बाईस सौ पचास, तो हम कर देंगे साथियों बाईस सौ पचास। अरे हमसे यहां पर क्या पूछा गया है, इस बार इसको फिर से हम देख लेते हैं। बी और सी की महिलाओं की संख्या, बी और सी पैंतीस, अच्छा बी और सी हो गया ना, तो सबसे पहले हम लिखेंगे महिला, फीमेल लिखेंगे। बिल्कुल मैं क्षमा चाहता हूं उसके लिए, क्योंकि थोड़ा सा मैंने एक ही संगठन देख लिया था, जबकि दो दो संगठन हमसे पूछा गया है। बी और ई, मैं केवल बी और डी देख लिया था, हमसे पहले ये दोनों संगठन पूछे गए हैं और ये और दोनों संगठन पूछे गए हैं। तो सबसे पहले यहां पर महिलाओं की संख्या कितनी है, पैंतीस सौ है। माफ करना मुझे, मैंने थोड़ा सा गलत उच्चारण कर दिया। उसके बाद में एक महिलाओं की संख्या कितनी है, पैंतीस सौ के बाद में ये है पैंतीस सौ प्लस बयालीस सौ पचास, इसको जोड़ेंगे फीमेल की संख्या, माफ करना ये फीमेल की संख्या है, इसको अगर हम जोड़ेंगे पैंतीस सौ प्लस बयालीस सौ पचास अगर हम करेंगे, पैंतीस सौ प्लस बयालीस सौ पचास करेंगे तो यहां पर हमारा आएगा साथियों कितना आ जाएगा, सतहत्तर सौ पचास। एक संख्या सतहत्तर सौ पचास आ गई है। मेल की अगर हम देखेंगे, क्योंकि दो ले लिया था तो मैं उसमें थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। मेल को अगर हम देखेंगे तो मेल क्या है साथियों, एक है बाईस सौ पचास प्लस दूसरा ये है मेल, ये है पैंतीस सौ प्लस है साथियों पैंतीस सौ। अगर आप इन दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे यहां पर तो क्या आ जाएगा, सत्तावन सौ पचास आ जाएगा। तो अब सीधी बात है, सतहत्तर सौ पचास अनुपात सत्तावन सौ पचास। अगर इन संख्याओं को हम काट लेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा ये आएगा, ये आएगा। मतलब आप लोगों ने ठीक किया, मैंने इस सवाल को गलत रीड कर लिया था, क्योंकि मुझे या, मुझे सोच मैं सोच रहा था बी और डी का ही हमसे पूछा है केवल। आप लोगों ने बिल्कुल सही किया है, एग्रेड, लेकिन सही आंसर इसका ये है इस तरीके से।
ओके, तो DI अब कैसा लग रहा है DI को पढ़कर? जो आप लोग DI को पढ़कर डर रहे थे, जिस दिन मुझे याद है कि जिस दिन मैंने पहली क्लास ली थी उस दिन आप डरे पड़े थे पूरी तरीके से DI से कि क्या करेंगे सर DI से, तो मतलब हालत खराब हो रही DI से। अब बताओ कैसा लग रहा है DI पढ़ के? ईमानदारी से बोलो, मन में लड्डू फूट रहे हैं DI पढ़कर? देखो कुछ लोग नए जुड़े होंगे, आज पहली बार आए होंगे तो शायद उनके मन में लड्डू ना फूटें, लेकिन जिन लोगों ने लगातार तीन चार दिन से क्लास देख रहे हैं, लगातार अर्जुन बैच को फॉलो किया है, उनके बैच उनके मन में बहुत सारे लड्डू फूट रहे होंगे। नए लोगों को लगभग समझ ना भी आए, पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी आपको। सर हमें स्कूल टीचर और प्रोफेसर दोनों के लिए अवेलेबल होना है तो क्या करें? जानवी, स्कूल टीचर बनने के लिए बेटा आपको बीएड करनी पड़ेगी और कॉलेज प्रोफेसर बनने के लिए आपको नेट पास करना पड़ेगा। DI इजी लग रहा है। मेरा वादा है आप लोगों से, Paper-1 में आप 50 में से 45 से लेकर 48 क्वेश्चन करके आओगे, मेरा वादा है। 45 से लेकर 48 क्वेश्चन आप करके आओगे। मैं तो 50 के 50 भी कह दूं, लेकिन मैं एक औसत बता रहा हूं, आप 48 क्वेश्चन तक करके आओगे। औसत बता रहा हूं। कुछ लोग ऐसे हैं जो 49 क्वेश्चन करेंगे, कुछ लोग ऐसे हैं जो 50 के 50 क्वेश्चन सही करेंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो कम करेंगे। तो औसतन बता रहा हूं, मेरा अर्जुन बैच देखने वाला हर विद्यार्थी 45 क्वेश्चन तो सही करेगा ही करेगा, मेरा वादा है। यानी 90 नंबर उसके आ जाएंगे Paper-1 से। आगे बढ़ते हैं साथियों, और अब है साथियों और कई प्रकार के सवाल हमसे पूछे गए हैं। कुछ सवालों के जवाब आपके मैं एक बार दे देता हूं। क्या है कि सर आ, मुझे ये क्वेश्चन भी बनाते थे लेकिन अब आपकी वीडियो देखकर बन रहा है, नहीं बनते थे बट अब बन रहा है। सर कॉमर्स के लिए फ्री क्लास नहीं है क्या? सर आप पेपर 2 इसमें पढ़ाए या उसके बारे में कुछ बताए सर प्लीज। Paper-2 क्या है आप लोगों का, कमेंट्स करके बताओ। जो लोग अभी वीडियो देख रहे हैं वो भी, और जो बाद में वीडियो देखेंगे उन सबसे कहना चाहूंगा कि Paper-2 आप लोगों का क्या है। यार बाल बहुत उड़ते हैं पंखे की हवा से, टोपी लगा लूं तुम कहो तो।
अब यार थोड़ा अलग लगूंगा मैं, थोड़ा ये सूट बूट पर टोपी जमेगी नहीं। ये मैंने मेरे यहाँ पर एक मिरर लगा रखा है, मैं तुमको थोड़ा सेटअप दिखाता हूँ, कैमरा जूम आउट करके, कैमरा थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ तब आपको बेहतर दिखेगा। ये मैंने मैंने क्या कर रखा है, ये साथियों एक मिरर लगा रखा है यहाँ पर। ये क्या लगा रखा है, मैंने एक मिरर लगा रखा है, दिख रहा है आपको? ये मैंने एक मिरर लगा रखा है। तो मैं यहाँ पर देखा अभी तो टोपी और चश्मे का कुछ बैठा नहीं सौदा, इसलिए इसको हम कर देते हैं दोबारा जूम। मैं दे रहा हूं आपके सभी सवालों के जवाब, आ रहा हूं, चिंता ना करें। ये के पंखे की हवा हवा से उड़ते हैं बाल। उड़े जब जब जुल्फे तेरी, आय हाय, उड़े जब जब जुल्फे तेरी। सब किसी का विजुअल आर्ट है, किसी का ज्योग्राफी है। जो लोग बाद में वीडियो देख रहे हैं ना वो भी देखना। Hindi, history, okay, geography, computer, सारे सब्जेक्ट लिखो ताकि मुझे आइडिया आ जाए कौन सब्जेक्ट के लोग ज्यादा हैं। Political science, life science, economics, history, geography. एक बार संख्या कम कर दो, and Urdu, Hindi, history, economics. Okay guys, एक काम करो, मैंने आपको व्हाट्सएप पर टेल, अच्छा सम कर, अच्छे काट काट के संख्या कम, काटना नहीं आता है क्या आपको? कोई बात नहीं, काटना मैं सिखा देता हूं। मैंने आपको पहले ऐसा सिखा रखा है सारा, तो इसलिए मैंने बीच में छोड़ दिया था इधर उधर, मैंने सिखा रखा है पूरा, ये मैंने पूरा पहले सिखा रखा है, इसलिए मैंने बीच में अधूरा छोड़ दिया, मैं बता देता हूं। ठीक है, आपके इतने सारे सब्जेक्ट हैं, सतहत्तर सौ पचास, सत्तावन सौ पचास, सतहत्तर सौ पचास और सत्तावन सौ पचास। आइए इनको हम काटना सीखते हैं। अब जब भी हम साथियों अनुपात निकालते हैं तो क्या करते हैं, सबसे पहले खरपतवार को हटा देते हैं, इस जीरो से इस जीरो को हटा दो। फिर हमको साथियों यहां पर एक संख्या का भाग देना है जो दोनों को काट देता हो। आइए वो संख्या क्या है, पांच, क्योंकि पांच इसके लास्ट में, इसके भी लास्ट में पांच, यानी पांच का भाग दे देंगे। तो सबसे पहले काटना सीखो। आओ इधर को आओ, मेरी तरफ थोड़ा देखो, मेरी तरफ देखो, थोड़ा जूम कर दूं थोड़ा और आपको बेहतर दिखेगा।
आ जाओ। देखो क्या है, काटना सीखो। सबसे पहले हमको यह पता लगाना है कि इसमें एक कॉमन संख्या ढूंढनी है जिसका भाग जाता हो। तो मैंने कॉमन संख्या ढूंढ ली पांच। तो पांच का भाग मान लो मैं इस संख्या में पहले देता हूं, तो पांच का भाग मुझे सबसे पहले इस वाली संख्या में देना है। क्या दिख रहा है? सामने वाली, इधर से भाग नहीं देना, इधर की साइड से भाग देना, इधर की साइड से। तो मैं सात में पांच का भाग दूंगा, क्या हो गया? पांच एकम पांच, कितना गया? पांच एकम पांच, एक बार गया भाग, एक बार गया ना, पांच एकम पांच भाग एक बार गया, लेकिन दो बच गए। लेकिन बच कितने गए? दो। भाई ये संख्या सात है, मैंने भाग दिया पांच का, एक बार पूरा पूरा गया, बच गया दो। तो हम क्या करेंगे, दिमाग में ये सोचेंगे, दिमाग में सोचने की जो सात है ना दूसरा, इसके आगे हम दो लगा देंगे, दिमाग में लगा देंगे, दिमाग में। यानी कि ये संख्या अब होगी सत्ताईस। कितनी होगी ये संख्या? अब होगी सत्ताईस हो गई। अब ये संख्या दिमाग में हमने लगा दिया, ये संख्या कितनी होगी? सत्ताईस हो गई, क्योंकि हमने इस संख्या में आगे जो बचे हुए दो थे, अभी पांच का भाग दिया, पांच एक पांच, सात में भाग दिया, दो बच गए, वो दो मैंने यहां लगा दिया, सत्ताईस हो गई ये संख्या दिमाग में। अब हम इसमें सत्ताईस में भाग देंगे, पांच एक पांच, पांच दो दस, पचम पच्चीस, पांच बार गया। लेकिन पच्चीस और सत्ताईस में दो का अंतर फिर हो गया। फिर हम क्या करेंगे, इस पांच के आगे भी दो लगा देंगे। अब ये संख्या कितनी होगी? पच्चीस हो गई, तो पचम पच्चीस, एक सौ पचपन बार कट गया पूरा पूरा। मजा आ गया काट कर, मजा आ गया काट कर। इस तरीके से हम इसको काट देते हैं। आइए फिर अगली संख्या को काटना सीखते हैं। सबसे पहले पहली संख्या में भाग देंगे, पांच एकम पांच, एक बार गया, ये कट गया। फिर अगली संख्या में भाग देंगे, पांच एकम पांच, एक बार गया, दो बच गया, इस दो को मैंने यहां लगा दिया, पचम पच्चीस, यानी एक सौ पंद्रह बार ये साथियों कट गया। लेकिन अब भाई हमारा सवाल पूरा नहीं हुआ है, हमको यहां पर साथियों एक सौ इन संख्याओं को भी आगे काटना है। अब हमको इन संख्याओं को भी आगे काटना है। चलिए पांच से फिर से काट देते हैं। तो क्या करेंगे, पांच से काटेंगे तो पचम पच्चीस, पांच एक पांच, पांच दो दस, पांच तीन पंद्रह और पांच एक पांच, इकतीस आ गया। मैंने सबसे पहले पांच का भाग दिया पंद्रह में, क्योंकि एक संख्या छोटी है तो मैंने पूरी संख्या में भाग दिया पांच में, इसमें दिया पांच तीन पंद्रह, तीन आ गया, बच गया एक, पांच एक पांच अनुपात। इन दोनों संख्या में भाग देना है क्योंकि एक संख्या छोटी है। पांच का पांच, पांच दूनी दस, दो बार गया। अब जो एक बच गया ना, इसको हम इसके आगे लगा देंगे और पांच दिए पंद्रह, तेईस, तो हो गया ग्यारह, इकतीस अनुपात तैतीस, तेईस। इस तरीके इस तरीके से संख्या काटी जाती है। अब सीख गए आप लोग। इस तरीके से बड़े प्रेम से, प्यार से संख्याओं को काटना होता है। देखो यार, मैंने एक आप लोगों से एक वादा किया था कि मेरी क्लास में कोई विद्यार्थी अगर मैथ कुछ नहीं, मैथ में कुछ भी नहीं जानता है, उसको केवल एक से लेकर सौ तक गिनती आनी चाहिए और ए से लेकर जेड तक ए बी सी डी आनी चाहिए। मैं उसको हर चीज को सिखा सकता हूं, ईच एंड एवरी हर चीज को मैं उसको सिखा सकता हूं। सर आप मेरा रिप्लाई नहीं दे रहे हो रंजना, बताइए कि सर पीजी किस सब्जेक्ट से था? मेरा तो सोशलॉजी से। पीजी किस सब्जेक्ट से था? मेरा तो सोशलॉजी से था, मेरा पीजी में इकहत्तर परसेंट से। आप रिप्लाई नहीं दे रहे प्लीज बताइए सर, आपका पीजी किस सब्जेक्ट से था? अच्छा मुझसे परसेंटेज पूछ रही हैं, अरे बाप रे बेटा, ऐसा है कि मैं पीजी भी कर चुका हूं, मैं नेट जेआरएफ भी पास कर चुका हूं। बता देता हूं, ले अंक तालिका ही बता देता हूं तुमको अब निकाल के क्या करें तो, क्योंकि नए नए बच्चे आते हैं, नई नई डिमांड होती है कि सर आप तो हमारी चीजों का जवाब ही नहीं देते मालिक। चल भाई साहब दे देते हैं आप लोगों की चीजों का जवाब। लो महाराज, ये तो मेरा है नेट जेआरएफ के सर्टिफिकेट्स। मैं थ्री टाइम जेआरएफ क्वालिफाइड हूं। ये नेट का सर्टिफिकेट ऐसा होता है, जेआरएफ का सर्टिफिकेट ऐसा होता है। ये मैंने हमारे देश के एक बहुत ही प्रसिद्ध विश्वविद्यालय है उससे मैंने पीएचडी किया। अब एमए दसवीं बारहवीं की परसेंटेज मत पूछो, बहुत पुरानी चीज़ है मेरे लिए। अगर आप ये पूछते हो पीएचडी कैसे करी, किस टॉपिक पर करी, जनरल क्या लिखे, तो मानता भी। अब एमए एमए मत पूछो, एमए की चीज़ें मेरे लिए बहुत पुरानी हो गई हैं। और सब चीज़ें छोड़ो आप। वो कहते ना, जाति ना पूछो साध की, पूछ लीजिए ज्ञान, और मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो म्यान। सर नेट के लिए कितना परसेंटेज चाहिए? नेट के लिए आपको पचपन परसेंटेज होना जरूरी है अगर आप जनरल कैटेगरी में से हैं तो। सबकी पचपन परसेंट लगा लीजिए। हिंदी वाले हिंदी के किसी टॉपिक से पीएचडी कर सकते हैं। सर पेपर टू में कितने क्वेश्चन कर, करने होते हैं? मैं आपको बतला देता हूं पेपर टू में कितने क्वेश्चन करने होते हैं। देखो भाई साहब ऐसा है, Paper 1 और पेपर टू दोनों जो होते हैं साथियों तीन सौ नंबर के आते हैं। मैं आपको समझा देता हूं, थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूं। Paper 1 इसमें पचास क्वेश्चन आते हैं, Paper 1 में। पेपर 2 जो आपका सब्जेक्ट का होगा, इसमें 100 क्वेश्चन आते हैं। ये 50 क्वेश्चन होते हैं 100 नंबर के, ये 100 क्वेश्चन होते हैं 200 नंबर के, ये टोटल होता है 300 नंबर के। अब आप मानकर चलिए ऐसा कुछ नहीं है कि जो विद्यार्थी 300 में से 210 के आसपास नंबर ले आते हैं वो पास हो जाते हैं। ये मानकर चलिए जिनका साथियों 70% के नियर बाई परसेंटेज आते हैं दोनों को मिलाकर, वो पास होते हैं, बाकी फेल होते हैं। तो इसलिए इसमें थोड़ा अच्छे से तैयारी करने की आवश्यकता रहती है। ओके चलिए गाइस, तो आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं। कल डीआई के साथ फिर से आएंगे, नए नए क्वेश्चंस का एक्सपेरिमेंट करेंगे। कल डीआई में इन क्वेश्चंस को करने जाएंगे, रॉक ऑन बोलेंगे, इन क्वेश्चन को करेंगे। डीआई में कल इन क्वेश्चंस को करेंगे, कई अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस को कल हम करने वाले हैं। डीआई की लगभग 2-3 क्लास और करूंगा, डीआई को मैं समाप्त कर दूंगा। अब मैं आपको 2022 के क्वेश्चन करवाऊंगा, 2021 के क्वेश्चन करवाऊंगा, ये सब पीवाईक्यूज भी करवाऊंगा डीआई के, और उसके बाद में हम डीआई को समाप्त कर देंगे। और अगला यूनिट जो होगा रिसर्च का होने वाला है, क्योंकि आपको पता है पीएचडी के दौरान मैंने 4 साल तक रिसर्च पढ़ा है, तो रिसर्च की आप चिंता छोड़ दो, ऐसा बेसिक से रिसर्च पढ़ाऊंगा ना आप तो खुद एकदम रिसर्चर हो जाओगे। तो आप चिंता ना करें साथियों, 1-2 दिन में हम इसको कंप्लीट कर देंगे। यार देखो, मुझसे बहुत से लोग कमेंट बार बार करते हैं, सर Paper-1 की किताब बता दो। किताब मेरे पास दुनिया भर की है Paper-1 की, कुछ भी नहीं उखाड़ पाओगे, कुछ भी नहीं सीख पाओगे। कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो समझने पड़ते हैं, नहीं सीख पाओगे किताब से। और मैं आपको ये भी बतला दूं, मार्केट में बहुत सारी किताबों में त्रुटियां बहुत ज्यादा है। अगर आप लेना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूं, एक अरिहंत पब्लिकेशन की किताब भी आती है, उपकार पब्लिकेशन की किताब भी आते हैं, दृष्टि पब्लिकेशन की किताब भी आती है, और भी कोई मदान की किताब भी आती है। ऐसे बहुत सारे पब्लिकेशंस हैं, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन मत मानना इनको, क्योंकि मैंने व्यक्तिगत रूप से इन किताब को पढ़ा है और इन किताबों में बहुत ज्यादा उल्टा सुल्टा गलत है। मेरी एक बात मान लो, मैं जो नोट्स प्रोवाइड आपको करवाता हूं वो नोट्सों को निकाल लो, उनको ढंग से पढ़ लो और मेरी हर क्लास में आ जाओ। आपका कोई क्वेश्चन Paper-1 का बाहर नहीं जाएगा। ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं, इस चीज इसको रिकॉर्ड करके रख लेना। अगर सारे क्वेश्चन मेरी क्लास में ना मिलें तो मेरे मुंह पर मारना तुम। मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि मेरी क्लास अर्जुन बैच को जिसने आर पार पढ़ लिया ना, वो Paper-1 में लगभग 45 से लेकर 48 क्वेश्चन करके आएगा, मेरा वादा है। इस रिकॉर्ड, ये जो छोटी सी क्लिप को रिकॉर्ड करके रख लेना, और अगर ना मिले तो मुझसे कहना कि गुरुजी आपने ऐसा बोला था। मैं वादा करता हूं, क्योंकि इस एग्जाम को मैंने ऐसे थोड़ा ना पास किया कई कई बार। किताबों के चक्कर में मत पढ़ना, किताबें बहुत अच्छी चीज है, पर बहुत सारी किताबें हैं मार्केट में। तुम जाओ, तुमको जो समझ लगे, पढ़ने में अच्छी लगे, वो लेकर आओ। मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि इन गाइडों को रिकमेंड करूंगा मैं, मेरे रिकमेंड करने से एक गाइड की सेल बढ़ जाएगी। अगर मैंने बोल दिया कि तुम एक्स वाई जेड की किताब खरीद लो, अगर मान लो मैंने इस वीडियो में ये बोल दिया कि जाओ आप लोग ना ऐसा करो एक्स वाई जेड पब्लिकेशन की किताब खरीद लो। अब मान लो इस वीडियो को 1 लाख लोगों ने देखा, अब 1 लाख लोगों ने नहीं खरीदा तो कम से कम 10,000 लोग तो खरीद लेंगे। अरे 10,000 नहीं खरीदेंगे, 5,000 लोग तो मेरे कहने से खरीद लेंगे ना। तो क्यों मैं किसी को सजेस्ट करूं जबकि उनमें त्रुटियां बहुत ज्यादा हैं। मान लो मैंने किसी किताब का नाम ले दिया और वो किताब मेरे कहने से बिक गई, 1 लाख लोगों ने वीडियो देखा, 1 लाख में से 10,000 ने खरीदी, 5,000 ने, अरे 3,000 ने, 2,000 ने तो खरीद ली ना, तो 2,000 किताब बिक गई किसी की। तो अगर मान लो दो, अगर मान लो 5,000 बच्चों ने किताब खरीद ली और एक किताब की कीमत 500 है, तो तुम यार 5,000 गुणा 500 कर लो, पचम पच्चीस, तीन जीरो, एक दो तीन, दो जीरो, दो जीरो के इकाई ढाई सैकड़ों हजार दस हजार लाख दस लाख, 25 लाख की किताब बेच देगा मेरे कहने से कोई आदमी। अगर मैंने किसी पब्लिकेशन हाउस का नाम ले दिया और 5,000 किताब बिक गई मेरे कहने से, तो 25 लाख की किताब बेच देगा ना सामने वाला। तो, तो मैं क्यों रिकमेंड करूं आपको? हां मैं ये कह सकता हूं मेरी फ्री क्लास होती है, डेली देखो और मेरे नोट्स पढ़ो, खत्म बात, किताब खरीदने की जरूरत ही नहीं है। मेरे कहने से कोई पब्लिकेशन 25 लाख रुपए कमा लेगा एक झटके में, और जबकि उस किताब में त्रुटियां बहुत ज्यादा हैं। आप ये कह दोगे गुरुजी फलानी किताब खरीदी, सारी किताब में बहुत ज्यादा त्रुटियां ना, आपके कहने से खरीद ली, मैं नहीं बताता। रीजन ये है, निःशुल्क पढ़ो ना यार, कौन तुमसे कह रहा है तुम फीस पे करो कहीं पर किताब खरीदो, मैं देता रहा हूं नोट्स आपको।
अरे ब्राइट फ्यूचर में देख लेता हूं क्या है ब्राइट फ्यूचर। नोट्स कहां से मिलेंगे सर एजुकेशन के? Paper 1 के नोट्स तो मैं आपको बतला दूंगा। Paper 1 के नोट्स तो टेलीग्राम चैनल है मेरा, उसका फर्स्ट कमेंट में लग रहा है, वहां पर मिल जाएगा। मेरे नोट्स पिछले 5-6 क्लास से नहीं मिले हैं। मैं यार वन मैन आर्मी हूं, अभी अकेला ही काम कर रहा हूं। मैं पूरी टीम इकट्ठी करने की सोच रहा हूं, जो मतलब टीम मतलब पढ़ाने वाले नहीं, पढ़ाऊंगा तो मैं ही, मतलब ऐसा जो मेरा नोट्स तैयार कर दे, जो बच्चों को नोट्स सेंड कर दे, भेज दे, वैसा कोई बंदा ढूंढ रहा हूं मैं अपने लिए, ताकि समय पर, क्योंकि मुझे ना बहुत सारे काम होते हैं यार, तो इसलिए मैं कई बार समय पर नोट्स वगैरह नहीं सेंड कर सकता। लेकिन आज रात को मैं बैठूंगा स्पेशली, क्योंकि अब एग्जाम के फॉर्म आ गए हैं, एग्जाम होने वाला है, तो आज रात में बैठूंगा। जिन जिन क्लास के नोट्स नहीं आ, मिले हैं उन सारे क्लासेज के नोट्स आपको Dr Lokesh Bali Telegram notes के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। ये देख रखा, फ्री टेलीग्राम चैनल के लिए ज्वाइन करें। समा प्रवीण, वो मैंने 3 साल पहले वीडियो बनाया था, वो 3 साल पहले वीडियो बनाया था मैंने, अब उसके बाद मैं ऐसे कोई वीडियो नहीं बनाता हूं। मेरे पास हर दिन, आपको क्या लगता है, आपको क्या लगता है, मेरे पास हर दिन मेल आते हैं पब्लिकेशन हाउस के लोगों के, क्योंकि मेरी ब्रांड वैल्यू अच्छी है, लोग मुझे जानते हैं, मेरा कहना मानते हैं। मुझे हर दिन मेल आते हैं कि सर हमारा पब्लिकेशन हाउस ये है, आप हमारी किताब का प्रमोशन कर दो, केवल इतना बोल दो फलाने पब्लिकेशन हाउस की किताब खरीद लो, हम आपको इतने रुपए देंगे एक वीडियो के। कितने रुपए देंगे? एक वीडियो के हम आपको 10,000 रुपए देंगे, एक वीडियो के हम आपको 20,000 रुपए देंगे, यानी एक एक वीडियो के बीस बीस हजार रुपए देते हैं। और एक बुक रिकमेंड करवाने के लिए, जैसे मैंने आपसे क्या कहा थोड़ी देर पहले, अगर मैंने ये कह दिया कि दिस कोई एक्स वाई जेड नाम का पब्लिकेशन है, उसकी किताब तुम खरीद लो, उसकी मान लो मेरे कहने से 5,000 किताब बिक गई और 500 रुपए कीमत है, 25 लाख की किताब बेच दी उस बंदे ने एक झटके में। बट मैं ऐसा कोई ऑफर एक्सेप्ट नहीं करता हूं। लाइव क्लास में आपको बतला रहा हूं मेरे पास कितने सारे ऑफर आते हैं, रुक जाइए, क्योंकि मुझे जरूरत ही नहीं है, अपना अंबानी अपन को बनना नहीं है, खुदा ने इतना दे रखा है, बढ़िया हर चीज अपना काम चल रहा है। मैं आपको बतला देता हूं कितने सारे लोग मुझे, हमको, मैं पब्लिकेशन हाउस वालों की बता रहा हूं, चलो और तो मैं छोड़ ही देता हूं, मैं तुमको बता रहा हूं आज लाइव वीडियो में।
कैसे बताऊं, कहीं ऐसा तो ना हो कि ऑफेंड हो जाएं जो लोग। आ, थोड़ा सा मेल दिखाऊंगा क्योंकि मैं पूरा दिखा नहीं सकता, पब्लिकेशन हाउस का नाम आ जाएगा। रिक्वेस्ट फॉर कोलैबोरेशन, आप देखो request for collaboration with publication का नाम UGC NET, और पूरा मेल है। मैं मेल दिखा नहीं सकता क्योंकि ये पर्सनल हो जाएगा किसी का। क्या अगर मैं पब्लिकेशन हाउसों के नाम दिखा दूंगा तो ये लगेगा कि ये पब्लिकेशन हाउस वाला बिकवा रहा है किताबों को ऐसे। मेरे पास कितने सारे मेल आते हैं मेरे पास, मैंने है ना बुक नाम से सर्च किया और देखो जितने भी पीले पीले दिख रहे हैं ना आपको यहाँ पर, पीला पीला, ये सब पीला पीला जितना दिख रहा है ना वो अलग अलग पब्लिकेशन हाउस मुझसे कहते हैं कि तुम एक वीडियो के बीस हजार रुपए ले लो, हमारी किताबों को सजेस्ट कर दो, हम आपको ऐसे कितने देंगे। लेकिन नहीं चाहिए भाई, अपनी जिंदगी मौजा ही मौजा चल रही है, बढ़िया ऊपर वाले की मेहर है, कोई समस्या नहीं है, क्या जरूरत है मुझे ऐसी गलत चीजों की। नहीं करता मैं ऐसा कोई भी ऐड, तो इसलिए मैं नहीं रिकमेंड करता आपको किताब। मैं अपने नोट्स दे देता हूं जिसका निःशुल्क है, कोई पैसे नहीं लगते, बस खत्म बात। मैं किताबें मैं किताब इसलिए रिकमेंड नहीं करता हूं पब्लिकेशन हाउस की, क्योंकि किताबों में अनर्गल कुछ भी लिख देते हैं, सारा टीपा टापी की किताबें एक दूसरे से। हर किताब देखो, मैं किताब रिकमेंड क्यों नहीं करता, एक कारण यह भी है कि मान लो कि कोई किताब 2021 में छपी, मान लो कि कोई किताब 2021 में किसी किताब का एडिशन आया, आज 2023 चल रहा है या 2024 चल रहा है, भाई पिछले 3-4 साल में इतना बदलाव आ गया है ना एग्जाम के पैटर्न में, ये किताब कचरा हो गई है पूरी तरीके से। और ये लोग क्या करते हैं पब्लिकेशन हाउस वाले, इसी किताब को न्यू एडिशन में छाप देंगे, बस पुराने साल के क्वेश्चन ऐड कर देंगे, और ये किताब बिल्कुल कचरा है। क्योंकि कचरा क्यों है? क्योंकि हर छह महीने में एग्जाम का लेवल बदल रहा है। जो आज 2018 में क्वेश्चन आते थे अब नहीं आते हैं, जो 2021 में क्वेश्चन आए थे जो 2023 में नहीं आएंगे। एग्जाम का स्टैंडर्ड हर दिन बदल रहा है। अगर मैं ये कह दूं कि तुम किसी भी पब्लिकेशन हाउस की ये किताब खरीद लो जो आज के लिए महत्व ही नहीं है इसका, और तुमने मान लो 500 रुपए खर्च कर दिए, तो यार अपने आप में बड़ी बात है। इसलिए मैं रिकमेंड ही नहीं करता किताब ही, मैं अपने नोट्स बनाता हूं।
अपनी पढ़ाई हुई बातों पर मैं ज्यादा विश्वास करता हूं, इसलिए मैं ये कहता हूं कि जिन जो लोग किताब खरीदना चाहते हैं, जिन लोगों के पास पैसा है, अफोर्ड कर सकते हैं, वो जाकर अनअकैडमी पर क्लास ज्वाइन कर लो। वहां पर मैं खुद पढ़ाऊंगा तो मुझे भरोसा है मैं क्या मटेरियल दे रहा हूं आपको। जब मैं खुद पढ़ाऊंगा तो मुझे भरोसा है कि मैं क्या मटेरियल दे रहा हूं। जो लोग निःशुल्क पढ़ना चाहते हैं इस चैनल पर पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिनके पास पैसे उमड़ रहे हैं, घुमड़ रहे हैं, ज्यादा किताब खरीदने के लिए बेताब हो रहे हैं, तो अनअकैडमी पर मेरी क्लास ज्वाइन कर लो, <coughs> वहां पर आपको सब मिल जाएगा। बाकी की चीजों को भी पता करते हैं। अर्पित, अर्पित धवन किस सब्जेक्ट से हो बेटा वहां पर? आप किस सब्जेक्ट से हो वहां पर? चले गाइज, आप काफी ज्यादा बात होगी आप लोगों से। अब हम कल मिलेंगे सुबह शाम को नौ बजे, है ना। एक काम, एक काम और कर लो आप, है ना, एक काम कर लो मेरे कहने से, एक नया बैच शुरू करने जा रहा हूं। एक और चैनल है हमारा, वो बहुत दिन से बंद पड़ा हुआ है। अरे ईवा देवी, अरे ईवड़ा, हाँ ये हट गया है, रुको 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 रुको, आपको देखो क्या करना है। अभी आप गए यूट्यूब चैनल पर, और यूट्यूब चैनल पर हमने अभी राइट now हमारी ये क्लास चल रही है। अभी राइट now class कौन सी चल रही है? ये वाली क्लास अभी राइट now चल रही है आपके लिए। आप ऐसा करना, इसके डिस्क्रिप्शन में जाना, <coughs> इसके डिस्क्रिप्शन में जाना, यहां पर अर्जुन बैच की Playlist दिख रही होगी आपको, यहां पर टेलीग्राम चैनल में आपको दिख रहा होगा, ये कर लेना ना। अगर आप इसकी डिस्क्रिप्शन पर इस Playlist पर क्लिक करोगे ना तो ये पूरी क्लासेज आपको देखने को मिल जाएंगी। अब पर काम करना क्या है आपको, एक चैनल है हमारा, आ, मैडम का चैनल है एक्चुअली, वो पुलकी W O R L D. Madam यहाँ पर हिंदी साहित्य पढ़ाना शुरू करेंगे। यहाँ पर हिंदी साहित्य पढ़, हिंदी साहित्य के जितने विद्यार्थी हैं ना वो यहाँ पर पढ़ सकते हो। यहाँ पर बहुत दिन से ये चैनल बंद पड़ा है क्योंकि ईवा के चक्कर में उन्होंने पढ़ाया नहीं। तकरीबन अट्ठाईस हजार के आसपास फॉलोअर्स हैं। आप इस चैनल को जाकर ज्वाइन कर लो, सब्सक्राइब कर लो पुलकी वर्ल्ड नाम से। और यहाँ पर जो हिंदी साहित्य, हिंदी साहित्य पुकारे हो ना आप लोग, बहुत सारे विद्यार्थी, उनकी हिंदी साहित्य की क्लास यहाँ पर अब से रेगुलर रहेगी। वैसे यहाँ पर बहुत सारा उन्होंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है, बहुत ज्यादा क्लासेज पढ़ा रखी है हिंदी साहित्य की, बट अब से यहाँ पर क्लासेज हिंदी साहित्य की रेगुलर रहेगी। ध्यान रहे, कोई शुल्क नहीं है यहाँ पर। फिर से बता दूं, कोई शुल्क नहीं लगेगा क्लासेज का। आप तो देखना शुरू कर दो, पुलकी वर्ल्ड पर हिंदी साहित्य की क्लास होने वाली है, ठीक है।
ये काम कर लो, मजा आ जाएगा आप लोगों को। ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, बहुत ही आसान शब्दों में सारी चीजें समझा दूंगा। पांच विभिन्न संगठनों में पुरुषों और महिलाओं की संख्या को दर्शाने वाले निम्न बार आरेख को ध्यान से पढ़िए। ये जो खाली जगह है ना, ये वाली, ये पुरुषों की संख्या को दर्शा रही है, और ये जो भरी हुई जगह है ये साथियों महिलाओं की संख्या को जगा रही है। संगठन का नाम है संगठन ए, संगठन बी, संगठन सी, डी और ई, जबकि लोगों की संख्या साथियों इधर को ये दे रखी है। एक बार अपने दिमाग में छाप लो इसको और फिर हम इसके आधार पर क्वेश्चंस करना शुरू करेंगे। देख लीजिए एक बार इसको, मैं साइड में हट जाता हूं। सब लोग वीडियो को लाइक कर दो यार, बड़ी संख्या में आप लोग देख रहे हो। डेली नौ बजे आया करो, डेली नौ बजे आया करो, मैं लिख देता हूं इस टाइम ऊपर यहां पर, डेली नौ बजे आया करो। डेली नौ बजे आओगे तभी पार पड़ेगी, अन्यथा पार नहीं पड़ेगी। डेली नौ बजे आना है आपको। देख लिया? चलिए क्वेश्चन की तरफ हम लोग जंप करते हैं। वीडियो लाइक कर दिया साथियों आपने अपने दोस्त के लिए? मैंने आज ही ज्वाइन किया है, अरे डेली आया करो भाई। तो बताइए सभी संगठनों में पुरुषों की कुल संख्या तथा महिलाओं की कुल संख्या का अंतर क्या है? सबसे पहला सवाल 134वें नंबर का सवाल। तो बताइए सभी संगठनों में पुरुषों की कुल संख्या तथा महिलाओं की कुल संख्या का अंतर क्या है? ये आपका 2020 में क्वेश्चन आया था, ये वाला 2020 में आया था। चलो आप आंसर दीजिए, पुराने मैंने इतने सारे क्वेश्चन करा दिए उसके आधार पर। तो बताइए संगठन में कुल पुरुषों की संख्या और कुल महिलाओं की संख्या का अंतर क्या है? आपको इसका आंसर देना है कि कुल संख्या क्या है पुरुषों की और महिलाओं की। तो सबसे पहले साथियों हम पुरुषों की संख्या को यहां पर जोड़ देंगे। तो पुरुषों की संख्या कितनी है? संगठन ए में पुरुषों की संख्या है 3500। संगठन ए में क्या है? संगठन ए पुरुषों की संख्या दे रहा है, यहां लिख दो पुरुषों की संख्या, आप लिखते जाओ पुरुषों की संख्या क्या है 3500।
पैंतीस सौ के अलावा पैंतालीस सौ प्लस, ध्यान से देने की जरूरत, ये देखो पैंतालीस सौ और इसके बीच में है ये पैंतालीस सौ और पांच हजार के बीच में है, यानी कि यह साढ़े सैंतालीस सौ। और यहां पर साथियों जो पुरुषों की संख्या है वो कितनी है, यहां पर भी साथियों पुरुषों की संख्या है वो कितनी है, साढ़े बाईस सौ। तो मैं यहां पर और कर देता हूं प्लस बाईस सौ पचास। और यहां पर जो पुरुषों की संख्या है साथियों वो है पैंतीस सौ। ये तो हो गई पुरुषों की संख्या। एक बार इनका योग करिए आप, एक बार आप इन सब पुरुषों की संख्या का आप साथियों योग करिए। ये हो गया साथियों, योग हो गया इसका अट्ठारह सौ पचास। क्या हो गया, टोटल पुरुषों की संख्या है अट्ठारह सौ पचास। इसी तरीके से हम फीमेल महिलाओं की महिलाओं की संख्याओं को यहां पर साथियों एक बार हम जोड़ देंगे। बड़ा आसान है महिलाओं की संख्या को जोड़ना। चलिए एक बार मैं इसको मिटा देता हूं ताकि हमको आसानी से पता लग जाए महिलाओं की संख्या। महिलाओं की संख्या संगठन ए में है तीन हजार प्लस संगठन बी में है पैंतीस सौ प्लस संगठन सी में है ये बयालीस सौ पचास और साथियों संगठन इसमें है डी में है चार हजार, चार हजार। अगर साथियों अब हम इन, माफ करना एक और छूट गया बीच में मुझसे, एक महिलाएं ये और रह गई हमारी पंद्रह सौ। अगर यहां पर महिलाओं की संख्याओं का योग करते हैं तो कितना आएगा, महिलाओं की संख्याओं का योग आएगा सोलह हजार दो सौ पचास। क्या आएगा, सोलह हजार दो सौ पचास। तो हमसे क्या कहा है, दोनों का अंतर हमसे पूछा गया है। तो हम अट्ठारह हजार में से क्या है साथियों, हम यहां पर साथियों अट्ठारह, माफ करना अट्ठारह हजार पांच सौ है, मैंने पचास लिख दिया क्या, अट्ठारह हजार पांच सौ में से तो अब इसका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा साथियों अट्ठारह हजार पांच सौ माइनस सोलह हजार दो सौ पचास, तो आंसर क्या आ जाएगा साथियों? बाईस सौ पचास आपका सही आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा यहां पर? सही आंसर आ जाएगा आपका बाईस सौ पचास। आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है ढंग से गाइस? सब कुछ आपको ढंग से दिखाई दे रहा है। सही आंसर बाईस सौ पचास आ जाएगा। अब ये दो हज़ार बीस में आया ये क्वेश्चन। अब बता दीजिए कितना सरल क्वेश्चन है ये। आज यार एसी का रिमोट नहीं मिल रहा है मुझे, और इसकी वजह से मैं पंखा चला नहीं सकता क्योंकि आवाज आएगी, और एसी महाराज हमारी पता नहीं इसका रिमोट कहाँ गिरा पड़ा है रूम के अंदर यार। हे महाराज, इधर उधर तो नहीं गिर गया कहीं। एसी का रिमोट ढूंढा और मिल गया पंखे का। चलो पंखे से भी काम चला लेंगे हम। घूम जा सिम सिम मेरी तरफ घूम जा, घूम जा, घूम जा, घूम जा, शाबाश शाबाश, घूम जा। ओए बेड़े शाबाश, स्पीड कर ले तू थोड़ी सी स्लो। हाँ अब ठीक है। तो ये है साथियों पूरा क्लास का लेखा जोखा। अब बताइए कैसा लगा आपको ये सवाल? ये सवाल बहुत ही आसान है, इसी तरीके के सवाल हमसे पूछा जाता है। अब बताओ आपको मैथ रीजनिंग DI पढ़ने में कोई समस्या आ रही है? आप बताइए मैथ रीजनिंग DI पढ़ने में कोई समस्या आ रही है क्या आपको? अपनी क्वालिटी बढ़ा लीजिए जिनको साफ नहीं दिख रहा, और मोबाइल को ऐसे तिरछा कर लीजिए, मोबाइल को तिरछा कर लीजिए, बड़ा बड़ा दिखेगा, साफ दिखने लग जाएगा। अगला क्वेश्चन दो हज़ार बीस में पूछा गया है, इसको सॉल्व करने की यहां पर कोशिश करते हैं। मैं इस संख्या को मिटा देता हूं यहां पर, और अब आप साथियों निचला वाला क्वेश्चन एक बार कीजिए। क्वेश्चन नंबर इसमें यह आंसर है एक सौ पैंतीस करने की यहां पर कोशिश कीजिए। पहले आप करो, ट्राई करो, फिर मैं तो करवाऊंगा ही करवाऊंगा। एक बार आप ट्राई तो कर लो, लेकिन एक बार आप ट्राई कर लो और फिर मैं आपको इस सवाल को करवा देता हूं। सवाल को क्वेश्चन समझा देता हूं। तो बताइए संगठन बी में तो बताइए संगठन बी में, तो बताइए संगठन बी में महिलाओं की संख्या संगठन बी में पुरुषों की संख्या से कितना अधिक है? यानी पुरुषों की संख्या से महिलाओं की संख्या कितनी अधिक है, किसमें? संगठन बी। संगठन बी की तो महिला फीमेल और संगठन डी का मेल। निकालो आंसर दो सबके सब। 2020 में क्वेश्चन आया ये, ये 2020 का क्वेश्चन है ये, जो कंबाइंड एग्जाम लगी थी। रूम में तो एसी चलती है तो ब्लेजर पहन लो या कुछ भी पहन लो, क्या फर्क पड़ता है, थोड़ा डिसेंट लुक आता है और क्या है, और इसका पीछे कोई रीजन नहीं है। सब जिसे कहते हैं ना, सब प्रतीत होते हैं। मतलब टी शर्ट पहनकर पढ़ाऊंगा तो थोड़ा अच्छा नहीं लगता ना, टी शर्ट पहनना तो थोड़ा मैंने क्या ऐसे पहन लेता हूँ। और फिर मैंने क्या शुरू के दिन से यही पहना, तो मैं इसको इसी को पहन रहा हूँ डेली हर क्लास में, मैंने चेंज नहीं किया। आपने लोगों ने नोटिस किया होगा कि 20 क्लास हो गई है, मैंने 20 क्लास में से इस ब्लेजर को चेंज नहीं किया, हर मैं यही पहनता हूँ, ताकि ड्रेस कोड हो गया एक तरीके से अपना ये black T shirt black coat, तो ब्लैक ब्लैक एक वो हो गया। और उससे इंपैक्ट ये है ना कि जो व्हाइट लाइट होती है ना, वो हमारे चेहरे से हमारे कपड़ों से रिफ्लेक्ट नहीं करती। एक ये भी फायदा है ब्लैक कपड़े पहनने का, तो डिस्प्ले अच्छा दिखता है, और कोई रीजन नहीं है। Thank you memory. सब लोग आंसर दीजिए, जोड़ लो ना भाई पहले महिलाओं को और फिर पुरुषों को, प्रतिशत निकालना है ना, समय लेकर कर लो, मैं करवा दूंगा। अब आप लोगों के आंसर आने लगे हैं। सृष्टि तोमर कह रही है कि सर ये आपके लकी ब्लेजर है, आपकी क्लास धमाल मत कर रही है। <laughs> अरे भाई बिल्कुल अच्छा, हाँ बिल्कुल, अपनी क्लासेज को विशेष प्रेम मिल रहा है बच्चों का, बहुत ज्यादा बड़ी संख्या में अपनी क्लासेज देखी जाती हैं, अच्छा लगता है, समझ लगता होगा शायद, इसलिए आप लोग देखते हो। चलिए बेसिक से समझने का प्रयास करते हैं, क्या है माजरा। सबसे पहले आइए बी, संगठन बी में महिलाओं की संख्या, संगठन इधर को लिख देते हैं हम यहां पर, संगठन बी में फीमेलों की संख्या, संगठन बी में फीमेल की संख्या कितनी है, संगठन बी है और ये फीमेल की संख्या कितनी है 3500, ठीक है। संगठन डी में मेल की संख्या कितनी है, ये संगठन डी है और इसमें जो मेल की संख्या है साथियों वो कितनी है 2500, 2500 है नहीं, नहीं 2500 नहीं है, 2250, क्या है 2250। संगठन डी में कितनी है संख्या साथियों यहां पर 2250 यहां पर संख्या है। अब सबसे पहले इन दोनों का अंतर निकाल लेते हैं हम लोग। इन दोनों का अंतर क्या है, 3500 माइनस 2250, कितने का अंतर है मुझे बताओ। 3500 माइनस 2250 में अंतर बताओ, सबके सब अंतर बताओ एक बार कमेंट्स करके, कमेंट करके अंतर बताओ। पहले तो सबसे पहले हमको अंतर निकाल लेना है कि इन दोनों संख्याओं का अंतर क्या है। सब लोगों ने कहा है कि 1250 इनके बीच का अंतर है। अब सवाल हमारा क्या बन गया, सवाल हमारा क्या बन गया, यहां से आगे ये चीज हम उसको समझने की आवश्यकता है। क्या है, संगठन बी में महिलाओं की संख्या संगठन डी में पुरुषों की संख्या से कितना प्रतिशत अधिक है। तो यहां पर साथियों संगठन डी से कितना प्रतिशत अधिक है, तो यहां पर हमको क्या करना है साथियों, ये जो 3500 है ये 2200 से कितना प्रतिशत कम है ये निकाल लो कि 2200 से 3500 कितना प्रतिशत कम है, इससे निकल जाएगा। या फिर ये जो 22 ये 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 1250 है ये कितने का 2250 का कितने प्रतिशत है। तो मैं यहां पर लिख दूंगा 1250 2200 2250 का कितने प्रतिशत है। क्या ये सवाल बन रहा है कि नहीं बन रहा, सोचकर बताओ, क्योंकि मैंने आपको प्रतिशत निकालना सिखाया था। 1250 2250 का कितने प्रतिशत है, क्या ये सवाल बन रहा है या ये सवाल नहीं बन रहा, मुझे ये बताइए आप। बन रहा है ना भाई? एक बात सुनो, एक संख्या है 3500 और एक संख्या 2250, तो हमको ये करना है कि हमारा जो 2250 है ना, ये 3550 से कितने प्रतिशत कम है, ये 3500 से 2250 कितने प्रतिशत कम है। तो हमने बना लिख दिया कि 1250 2250 का कितने प्रतिशत है, ये चीज निकाल लेंगे, ठीक है। तो अब मैंने क्या कहा कि सबसे पहली संख्या, सबसे पहली संख्या को ऊपर लिखो। सबसे पहले मैं आपसे हमेशा आपको क्या समझाता हूं, मैं समझाता हूं शुरू वाली संख्या को शुरू में लिखो 1250, अब बारह सौ, बाईस सौ पचास है, उसको हमको नीचे लिखना है। जिन लोगों को समझ नहीं लग रहा, अगर ये ऐसे लिखना जमाना, तो मेरी मैथ वाली क्लास देखना जो मैंने पीछे पढ़ाई है। प्रतिशत का मतलब होता है सौ। तो क्या करेंगे, इस जीरो से इस जीरो को काट लो। आइए पांच का भाग दे लेते हैं। पचम पच्चीस, पांच चौका बीस, दो बच गए और पचम पच्चीस पैंतालीस बार गया। पांच दूनी दस, पचम पच्चीस, पच्चीस बार गया। आगे क्या हो गया, फिर पांच से कट जाएगा क्या, फिर पांच से कट जाएगा। पनम पैंतालीस, नौ बार गया। पच्चीस पांच चौक पचम पच्चीस, पांच बार गया। तो आगे हो जाएगा साथियों पांच सौ बटे नौ। पांच सौ क्यों हुआ है, सौ गुणा पांच कर दिए मैंने, तो पांच सौ बटे नौ हो गए हैं। तो पांच सौ बटे नौ में हम भाग देंगे तो आंसर आ जाएगा पचपन बटे पचपन पॉइंट कुछ, ये आंसर आ जाएगा। सर बोर्ड के ऊपर क्या है ग्रीन ग्रीन? अरे भाई वो आप देखना चाहते हो, वो सर्प जैसा निकल रहा है, आपको लग रहा है वो सांप तो नहीं है, ऐसा ऐसा क्या आ रहा है, बिल्कुल सर्प तो नहीं है। अरे मैं दिखाता हूं भाई, कल ईवा का छठा बर्थडे था। ईवा का क्या था, सिक्स नंबर का बर्थडे था कल, तो उसके लिए हैप्पी बर्थडे का वो लगवा रखा है मैंने, तो हैप्पी बर्थडे का वो लगा हुआ है, इस इसलिए ये आपको ऐसा दिख रहा है। हैप्पी बर्थडे का वो लग रखा है, ईवा का हैप्पी बर्थडे का वो लग रहा है यहाँ पर। आप समझ गए आप? अरे जूम कर दो, जूम आउट, ये लो, ये है पूरा लुक, ये है पूरा लुक। तो हैप्पी बर्थडे का वो लग रहा है, तो वो आ, छूट गए थे, वो खराब हो गए, हैप्पी बर्थडे का मैंने हटाया नहीं, तो वो फिर वो नीचे आ गए। और क्या है, ये है और कुछ नहीं है। आप लोगों का ध्यान भी यार ऐसी ऐसी जगह जाता है कि पूछो मत। कमाल आदमी हो आप लोग, हल्के नहीं हो बिल्कुल भी। कमाल चीजों पर आप लोगों का ध्यान चला जाता है। सर पीएचडी में हम सब्जेक्ट से ही कर सकते हैं कि अदर सब्जेक्ट से भी? हाँ यार एक बात और, मेरी क्लास में आप मुझसे इस प्रकार के सवाल भी पूछ सकते हो, like PhD, assistant professor, JRF। तो क्या है कि मैंने खुद इन सब चीज़ों में इन्वॉल्व रहा हूँ, मैं पीएचडी वगैरह किया है, तो मैं आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझा सकता हूँ। ओके सर, हम पीएचडी जिस सब्जेक्ट से हमने एमए किया है, हम भी उसी सब्जेक्ट से पीएचडी कर सकते हैं और किसी सब्जेक्ट से पीएचडी नहीं कर सकते।
हाँ बिल्कुल राधिका, हाँ बिल्कुल आप सही कह रहे हो, ऊपर नीचे आ रहा था। युवा छह साल की हो गई, ईवा है उसका नाम, युवा नहीं है, उसका नाम है ईवा, ई वी ए। मैं दिखा देता हूं आज उसकी फोटो, क्योंकि आपने कई बार मुझसे कहा था कि फोटो दिखा दो, मैं आज उसको ईवा की आपको फोटो दिखा ही देता हूं। ईवा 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 मेरी ईवा ईवा, ये रहा ईवा का छाया चित्र, ये रहा। ये कल की एक फोटो है ईवा की, जो मैंने बनाई थी खुद ने उसके बर्थडे के लिए। ये कल की ड्रेस है ऐसी, बहुत सारे फोटोग्राफ्स हैं, बट कल मैंने इस पर लगाने के लिए किसकी फोटो बनाई थी ऐसी, देख लिया। तो इसका लिखते हैं happy birthday E V A, Eva नाम है इसका, हैप्पी बर्थडे ईवा। ये सिक्स मंथ की हो गई है। चलिए आ जाते हैं क्लास की तरफ। ओके भाई साहब, अगला क्वेश्चन हम लोग करेंगे। अब हमने इस प्रकार के क्वेश्चन साथियों यहां पर कर लिए हैं। आइए अब और क्वेश्चन यहां पर हम साथियों करने का प्रयास करते हैं। क्या लिख रखा है तो बताइए, संगठन बी और संगठन सी में महिलाओं की संख्या का संगठन डी और संगठन ई के पुरुषों की संख्या से अनुपात क्या है। तो इस सवाल में आपसे अनुपात पूछा जा रहा है, तो एक बार डिटेल से ध्यान से अनुपात निकाल लीजिए। आप लोग वीडियो को लाइक करते हो नहीं करते हो, मैं एक बार देख लेता हूं, ईमानदारी से देख लेता हूं कि सच में, या तो मैं देखने से पहले लाइक कर दो ताकि मुझे अच्छा लगे। मैं देख लेता हूं कितने लोगों ने लाइक किया। खोल लिया, खोल लिया, खोल लिया, खोल लिया, खोल लिया। एक और कितने इतने सारे लोग लाइव देख रहे हैं, लाइक करते नहीं हो। मेरी क्लास इतना कम पसंद है क्या आप लोगों को? अरे भाई इतना कम पसंद है क्या? पहले सबसे पहले संगठन बी और सी की महिलाओं की संख्या जोड़ लो, संगठन बी और सी की महिलाओं की संख्या का योग कर लो, फिर डी और ई के पुरुषों की संख्याओं का योग कर लो, और फिर इन दोनों का अनुपात निकाल लो। मैं हर विद्यार्थी का आंसर चाहता हूं, मैं समझाऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि हर विद्यार्थी इसका आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे दे, और मुझे पता है इसका आंसर आप जरूर से दे दोगे, और मैं DI को कंप्लीट कर दूंगा, अगले यूनिट पर जंप कर जाऊंगा एक दो दिन में। अब मैं DI को कंप्लीट करने वाला हूं।
क्योंकि मुझे पता है आप लोग सारे क्वेश्चनों का जवाब देने लग गए हो। लक्ष्मी शर्मा ने पहली बार देखा। लक्ष्मी पुरानी क्लासेस जरूर देख लेना बेटा, ओल्ड क्लास जरूर देख लेना। आज ये बीसवें नंबर की क्लास है, ओल्ड क्लास भी देखनी है आपको। मैं हट रहा हूं सामने से, आंसर करो। हाँ हट गया बाबा, हट गया, अरे हट गया प्रभु, उसका आंसर तो करो। करते जाइए, मैं आंसर देख रहा हूं बहुत लोगों के, पर मैं अभी आऊंगा कैमरे के सामने। सब लोगों ने, किसी ने तेईस पर पॉइंट ग्यारह दिया है, तेईस कुछ, कुछ लोगों ने दिया है तेईस पॉइंट इकतीस, तेईस अनुपात इकतीस, एक तो ये दिया है आप लोगों ने, और कुछ लोगों ने इकतीस अनुपात तेईस दिया है। भाई उल्टा सुल्टा मत करो यार, सही किया है, मेथड सही है, पर सबसे पहले संगठन बी में महिलाओं की संख्या का संगठन और संगठन पुरुषों की संख्या का संगठन, थोड़ा ध्यान से उसको ऊपर नीचे मत करो, आराम से करो, सब करिए ध्यान से। इकतीस तेईस, तो बताइए संगठन बी और डी में महिलाओं की संख्या का संगठन डी और ई के पुरुषों की संख्या से अनुपात क्या है? पुरुषों की संख्या से है, यानी पुरुषों की संख्या से तुलना की जा रही है, तो सबसे पहले हम पुरुषों की संख्या लिखेंगे। देखो एग्जामिनर ने क्या बड़ी चालाकी की है, देखो एक तो लिख रखा है इकतीस अनुपात तैतीस और एक लिख रखा है इकतीस अनुपात तेईस और एक लिख रखा है तेईस अनुपात इकतीस। अब आप में से जो लोग ज्यादा शाणे बनने की कोशिश करेंगे वो गलत आंसर दे देंगे और ये आंसर गलत हो जाएगा और खुश हो जाएंगे मन में कि हमारा तो यहां पर मिल गया, जबकि रियल में आंसर ये सही है। एग्जामिनर ने कितनी जानदार कला खेली है, एग्जामिनर ने कितनी कला खेली है। देखो एक ऑप्शन में लिख दिया इकतीस अनुपात तेईस और दूसरे ऑप्शन में लिख दिया तेईस अनुपात इकतीस। खेल गया ना कला। अब कुछ लोग जल्दीबाजी में क्वेश्चन करेंगे और तेईस अनुपात इकतीस लिख देंगे, लेकिन ये गलत है।
समझदार व्यक्ति सी आंसर करेगा। लैंग्वेज के स्तर पर आपको मारने का प्रयास किया है। आइए समझते हैं क्या है, इसको ध्यान से समझने का प्रयास करते हैं। आंसर क्या है इस चीज को समझो। मुझे पता है आंसर करना आपसे आ गया, पर आपने मात खा गई। मुझे पता है सब लोगों ने आंसर ठीक कर दिया है, मात खा गई। पूछा है तो बताइए संगठन बी और ई की महिलाओं की संख्या का संगठन डी और ई के पुरुषों के अनुपात क्या है, यानी पुरुषों से तुलना की जा रही है। तो भाई जिस व्यक्ति से तुलना की जाती है उसको पहले लिखते हैं, इसलिए हमको सबसे पहले पुरुषों का योग लिखना है। क्या लिखना है? सबसे पहले पुरुषों का योग लिखना है, ना कि महिलाओं का योग। तो पुरुषों का योग क्या है हमारा, डी और ई का। आइए पुरुषों का योग हम यहां पर साथियों निकाल लेते हैं, डी और ई के पुरुषों की संख्या से, डी और ई। ओके, ये आंसर है और सही आंसर साथियों इकतीस है। अब आपने कर लिया था क्वेश्चन तो कर लिया है, कोई दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं है। तो साथियों सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पर हम करेंगे पैंतीस सौ प्लस बयालीस सौ पचास और दूसरा है साथियों डी और ई के पुरुषों के लिए, डी और ई के पुरुष, ये डी का डी का पुरुष कितना है बाईस सौ पचास, तो हम कर देंगे साथियों बाईस सौ पचास। अरे हमसे यहां पर क्या पूछा गया है, इस बार इसको फिर से हम देख लेते हैं। बी और सी की महिलाओं की संख्या, बी और सी पैंतीस, अच्छा बी और सी हो गया ना, तो सबसे पहले हम लिखेंगे महिला, फीमेल लिखेंगे। बिल्कुल मैं क्षमा चाहता हूं उसके लिए, क्योंकि थोड़ा सा मैंने एक ही संगठन देख लिया था, जबकि दो दो संगठन हमसे पूछा गया है, बी और ई। मैं केवल बी और डी देख लिया था, हमसे पहले ये दोनों संगठन पूछे गए हैं और ये और दोनों संगठन पूछे गए हैं। तो सबसे पहले यहां पर महिलाओं की संख्या कितनी है, पैंतीस सौ है। माफ करना मुझे, मैंने थोड़ा सा गलत उच्चारण कर दिया। उसके बाद में एक महिलाओं की संख्या कितनी है, पैंतीस सौ के बाद में ये है पैंतीस सौ प्लस बयालीस सौ पचास। इसको जोड़ेंगे फीमेल की संख्या, माफ करना ये फीमेल की संख्या है, इसको अगर हम जोड़ेंगे पैंतीस सौ प्लस बयालीस सौ पचास अगर हम करेंगे, पैंतीस सौ प्लस बयालीस सौ पचास करेंगे तो यहां पर हमारा आएगा साथियों कितना आ जाएगा, सतहत्तर सौ पचास।
एक संख्या सतहत्तर सौ पचास आ गई है। मेल की अगर हम देखेंगे, क्योंकि दो ले लिया था तो मैं उसमें थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। मेल को अगर हम देखेंगे तो मेल क्या है साथियों, एक है बाईस सौ पचास प्लस दूसरा ये है मेल, ये है पैंतीस सौ प्लस है साथियों पैंतीस सौ। अगर आप इन दोनों संख्याओं को जोड़ देंगे यहां पर तो क्या आ जाएगा, सत्तावन सौ पचास आ जाएगा। तो अब सीधी बात है, सतहत्तर सौ पचास अनुपात सत्तावन सौ पचास। अगर इन संख्याओं को हम काट लेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा ये आएगा, ये आएगा। मतलब आप लोगों ने ठीक किया, मैंने इस सवाल को गलत रीड कर लिया था क्योंकि मुझे या, मुझे सोच मैं सोच रहा था बी और डी का ही हमसे पूछा है केवल। आप लोगों ने बिल्कुल सही किया है, एग्रेड, लेकिन सही आंसर इसका ये है इस तरीके से। ओके, तो DI अब कैसा लग रहा है DI को पढ़कर? जो आप लोग DI को पढ़कर डर रहे थे, जिस दिन मुझे याद है कि जिस दिन मैंने पहली क्लास ली थी उस दिन आप डरे पड़े थे पूरी तरीके से DI से कि क्या करेंगे सर DI से, तो मतलब हालत खराब हो रही DI से। अब बताओ कैसा लग रहा है DI पढ़ के? ईमानदारी से बोलो, मन में लड्डू फूट रहे हैं DI पढ़कर? देखो कुछ लोग नए जुड़े होंगे, आज पहली बार आए होंगे तो शायद उनके मन में लड्डू ना फूटें, लेकिन जिन लोगों ने लगातार तीन चार दिन से क्लास देख रहे हैं, लगातार अर्जुन बैच को फॉलो किया है, उनके बैच उनके मन में बहुत सारे लड्डू फूट रहे होंगे। नए लोगों को लगभग समझ ना भी आए, पुरानी क्लास देखनी पड़ेगी आपको। सर हमें स्कूल टीचर और प्रोफेसर दोनों के लिए अवेलेबल होना है तो क्या करें? जानवी, स्कूल टीचर बनने के लिए बेटा आपको बीएड करनी पड़ेगी और कॉलेज प्रोफेसर बनने के लिए आपको नेट पास करना पड़ेगा। DI इजी लग रहा है। मेरा वादा है आप लोगों से, Paper-1 में आप 50 में से 45 से लेकर 48 क्वेश्चन करके आओगे, मेरा वादा है। 45 से लेकर 48 क्वेश्चन आप करके आओगे। मैं तो 50 के 50 भी कह दूं, लेकिन मैं एक औसत बता रहा हूं, आप 48 क्वेश्चन तक करके आओगे। औसत बता रहा हूं, कुछ लोग ऐसे हैं जो उनचास क्वेश्चन करेंगे, कुछ लोग ऐसे हैं जो 50 के 50 क्वेश्चन सही करेंगे, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो कम करेंगे। तो औसतन बता रहा हूं, मेरा अर्जुन बैच देखने वाला हर विद्यार्थी 45 क्वेश्चन तो सही करेगा ही करेगा, मेरा वादा है। यानी 90 नंबर उसके आ जाएंगे Paper-1 से।
आगे बढ़ते हैं साथियों, और अब है साथियों और कई प्रकार के सवाल हमसे पूछे गए हैं। कुछ सवालों के जवाब आपके मैं एक बार दे देता हूं। क्या है कि सर आ, मुझे ये क्वेश्चन भी बनाते थे लेकिन अब आपकी वीडियो देखकर बन रहा है, नहीं बनते थे बट अब बन रहा है। सर कॉमर्स के लिए फ्री क्लास नहीं है क्या? सर आप पेपर टू इसमें पढ़ाए या उसके बारे में कुछ बताए सर प्लीज। पेपर टू क्या है आप लोगों का, कमेंट्स करके बताओ। जो लोग अभी वीडियो देख रहे हैं वो भी, और जो बाद में वीडियो देखेंगे उन सबसे कहना चाहूंगा कि पेपर टू आप लोगों का क्या है। यार बाल बहुत उड़ते हैं पंखे की हवा से, टोपी लगा लूं तुम कहो तो? अब यार थोड़ा अलग लगूंगा मैं, थोड़ा ये सूट बूट पर टोपी जमेगी नहीं। ये मैंने मेरे यहाँ पर एक मिरर लगा रखा है, मैं तुमको थोड़ा सेटअप दिखाता हूँ, कैमरा जूम आउट करके, कैमरा थोड़ा जूम आउट कर देता हूँ तब आपको बेहतर दिखेगा। ये मैंने मैंने क्या कर रखा है, ये साथियों एक मिरर लगा रखा है यहाँ पर। ये क्या लगा रखा है, मैंने एक मिरर लगा रखा है, दिख रहा है आपको? ये मैंने एक मिरर लगा रखा है। तो मैं यहाँ पर देखा अभी तो टोपी और चश्मे का कुछ बैठा नहीं सौदा, इसलिए इसको हम कर देते हैं दोबारा जूम। मैं दे रहा हूं आपके सभी सवालों के जवाब, आ रहा हूं, चिंता ना करें। ये के पंखे की हवा हवा से उड़ते हैं बाल। उड़े जब जब जुल्फे तेरी, आय हाय, उड़े जब जब जुल्फे तेरी। सब किसी का विजुअल आर्ट है, किसी का ज्योग्राफी है। जो लोग बाद में वीडियो देख रहे हैं ना वो भी देखना, Hindi, history, okay, geography, computer, सारे सब्जेक्ट लिखो ताकि मुझे आइडिया आ जाए कौन सब्जेक्ट के लोग ज्यादा हैं। Political science, life science, economics, history, geography. एक बार संख्या कम कर दो, and Urdu, Hindi, history, economics. Okay guys, एक काम करो, मैंने आपको व्हाट्सएप पर टेल, अच्छा सम कर, अच्छे काट काट के संख्या कम, काटना नहीं आता है क्या आपको? कोई बात नहीं, काटना मैं सिखा देता हूं। मैंने आपको पहले ऐसा सिखा रखा है सारा, तो इसलिए मैंने बीच में छोड़ दिया था इधर उधर, मैंने सिखा रखा है पूरा, ये मैंने पूरा पहले सिखा रखा है, इसलिए मैंने बीच में जरूर छोड़ दिया, मैं बता देता हूं। ठीक है, आपके इतने सारे सब्जेक्ट हैं, सतहत्तर सौ पचास, सत्तावन सौ पचास, सतहत्तर सौ पचास और सत्तावन सौ पचास। आइए इनको हम काटना सीखते हैं। अब जब भी हम साथियों अनुपात निकालते हैं तो क्या करते हैं, सबसे पहले खरपतवार को हटा देते हैं, इस जीरो से इस जीरो को हटा दो। फिर हमको साथियों यहां पर एक संख्या का भाग देना है जो दोनों को काट देता हो। आइए वो संख्या क्या है, पांच, क्योंकि पांच इसके लास्ट में, इसके भी लास्ट में पांच, यानी पांच का भाग दे देंगे। तो सबसे पहले काटना सीखो। आओ इधर को आओ, मेरी तरफ थोड़ा देखो, मेरी तरफ देखो, थोड़ा जूम कर दूं थोड़ा और आपको बेहतर दिखेगा। आ जाओ, देखो क्या है, काटना सीखो। सबसे पहले हमको ये पता लगाना है कि इसमें एक कॉमन संख्या ढूंढनी है जिसका भाग जाता हो। तो मैंने कॉमन संख्या ढूंढ ली पांच। तो पांच का भाग मान लो मैं इस संख्या में पहले देता हूं, तो पांच का भाग मुझे सबसे पहले इस वाली संख्या में देना है। क्या दिख रहा है, सामने वाली, इधर से भाग नहीं देना, इधर की साइड से भाग देना, इधर की साइड से। तो मैं सात में पांच का भाग दूंगा, क्या हो गया, पांच एकम पांच, कितना गया, पांच एकम पांच, एक बार गया, भाग एक बार गया ना, पांच एकम पांच, भाग एक बार गया, लेकिन दो बच गए, लेकिन बच कितने गए, दो। भाई ये संख्या सात है, मैंने भाग दिया पांच का, एक बार पूरा पूरा गया, बच गया दो। तो हम क्या करेंगे, दिमाग में ये सोचेंगे, दिमाग में सोचने की जो सात है ना दूसरा, इसके आगे हम दो लगा देंगे, दिमाग में लगा देंगे, दिमाग में, यानी कि ये संख्या अब होगी सत्ताईस। कितनी होगी ये संख्या, अब होगी सत्ताईस हो गई। अब ये संख्या दिमाग में हमने लगा दिया, ये संख्या कितनी होगी, सत्ताईस हो गई, क्योंकि हमने इस संख्या में आगे जो बचे हुए दो थे, अभी पांच का भाग दिया, पांच एकम पांच, सात में भाग दिया, दो बच गए, वो दो मैंने यहां लगा दिया, सत्ताईस हो गई ये संख्या दिमाग में। अब हम इसमें सत्ताईस में भाग देंगे, पांच एक पांच, पांच दो दस, पचम पच्चीस, पांच बार गया। लेकिन पच्चीस और सत्ताईस में दो का अंतर फिर हो गया। फिर हम क्या करेंगे, इस पांच के आगे भी दो लगा देंगे। अब ये संख्या कितनी होगी, पच्चीस हो गई, तो पचम पच्चीस, एक सौ पचपन बार कट गया पूरा पूरा। मजा आ गया काट कर, मजा आ गया काट कर। इस तरीके से हम इसको काट देते हैं। आइए फिर अगली संख्या को काटना सीखते हैं। सबसे पहले पहली संख्या में भाग देंगे, पांच एकम पांच, एक बार गया, ये कट गया। फिर अगली संख्या में भाग देंगे, पांच एकम पांच, एक बार गया, दो बच गया, इस दो को मैंने यहां लगा दिया, पचम पच्चीस, यानी एक सौ पंद्रह बार ये साथियों कट गया। लेकिन अब भाई हमारा सवाल पूरा नहीं हुआ है, हमको यहां पर साथियों एक सौ इन संख्याओं को भी आगे काटना है। अब हमको इन संख्याओं को भी आगे काटना है। चलिए पांच से फिर से काट देते हैं। तो क्या करेंगे, पांच से काटेंगे तो पचम पच्चीस, पांच एक पांच, पांच दो दस, पांच तीन पंद्रह और पांच एक पांच, इकतीस आ गया।
मैंने सबसे पहले पांच का भाग दिया पंद्रह में, क्योंकि एक संख्या छोटी है तो मैंने पूरी संख्या में भाग दिया पांच में, इसमें दिया पांच तीन पंद्रह, तीन आ गया, बच गया एक पांच एक पांच अनुपात। इन दोनों संख्या में भाग देना है क्योंकि एक संख्या छोटी है। पांच का पांच, पांच दूनी दस, दो बार गया। अब जो एक बच गया ना, इसको हम इसके आगे लगा देंगे और पांच दिए पंद्रह, तेईस, तो हो गया ग्यारह इकतीस अनुपात तैतीस, तेईस। इस तरीके इस तरीके से संख्या काटी जाती है। आप सीख गए आप लोग। इस तरीके से बड़े प्रेम से, प्यार से संख्याओं को काटना होता है। देखो यार, मैंने एक आप लोगों से एक वादा किया था कि मेरी क्लास में कोई विद्यार्थी अगर मैथ कुछ नहीं, मैथ में कुछ भी नहीं जानता है, उसको केवल एक से लेकर सौ तक गिनती आनी चाहिए और ए से लेकर जेड तक ए बी सी डी आनी चाहिए। मैं उसको हर चीज को सिखा सकता हूं, ईच एंड एवरी हर चीज को मैं उसको सिखा सकता हूं। सर आप मेरा रिप्लाई नहीं दे रहे हो रंजना, बताइए कि सर पीजी किस सब्जेक्ट से था मेरा, तो सोशलॉजी से। पीजी किस सब्जेक्ट से था मेरा, तो सोशलॉजी से था मेरा पीजी में इकहत्तर परसेंट से। आप रिप्लाई नहीं दे रहे प्लीज बताइए ना सर, आपका पीजी किस सब्जेक्ट से था? अच्छा मुझसे परसेंटेज पूछ रही हैं, अरे बाप रे बेटा, ऐसा है कि मैं पीजी भी कर चुका हूं, मैं नेट जेआरएफ भी पास कर चुका हूं। बता देता हूं, ले अंक तालिका ही बता देता हूं तुमको अब निकाल के क्या करें तो, क्योंकि नए नए बच्चे आते हैं, नई नई डिमांड होती है कि सर आप तो हमारी चीजों का जवाब ही नहीं देते मालिक। चल भाई साहब दे देते हैं आप लोगों की चीजों का जवाब। लो महाराज, ये तो मेरा है नेट जेआरएफ के सर्टिफिकेट्स। मैं थ्री टाइम जेआरएफ क्वालिफाइड हूं। ये नेट का सर्टिफिकेट ऐसा होता है, जेआरएफ का सर्टिफिकेट ऐसा होता है। ये मैंने हमारे देश के एक बहुत ही प्रसिद्ध विश्वविद्यालय है उससे मैंने पीएचडी किया है। अब एमए दसवीं बारहवीं की परसेंटेज मत पूछो, बहुत पुरानी चीज़ है मेरे लिए। अगर आप ये पूछते हो पीएचडी कैसे करी, किस टॉपिक पर करी, जनरल क्या लिखे, तो मानता भी। अब एमए एमए मत पूछो, एमए की चीज़ें मेरे लिए बहुत पुरानी हो गई हैं। और सब चीज़ें छोड़ो आप। वो कहते ना, जाति ना पूछो साध की, पूछ लीजिए ज्ञान, और मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो म्यान।
सर नेट के लिए कितना परसेंटेज चाहिए? नेट के लिए आपको 55 परसेंटेज होना जरूरी है अगर आप जनरल कैटेगरी में से हैं तो। सबकी 55 परसेंट लगा लीजिए। हिंदी वाले हिंदी के किसी टॉपिक से पीएचडी कर सकते हैं। सर पेपर टू में कितने क्वेश्चन कर, करने होते हैं? मैं आपको बतला देता हूं पेपर टू में कितने क्वेश्चन करने होते हैं। देखो भाई साहब ऐसा है, पेपर वन और पेपर टू दोनों जो होते हैं साथियों 300 नंबर के आते हैं। मैं आपको समझा देता हूं, थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूं। पेपर वन इसमें 50 क्वेश्चन आते हैं पेपर वन में। पेपर टू जो आपका सब्जेक्ट का होगा इसमें 100 क्वेश्चन आते हैं। ये 50 क्वेश्चन होते हैं 100 नंबर के, ये 100 क्वेश्चन होते हैं 200 नंबर के, ये टोटल होता है 300 नंबर के। अब आप मानकर चलिए ऐसा कुछ नहीं है कि जो विद्यार्थी 300 में से 210 के आसपास नंबर ले आते हैं वो पास हो जाते हैं। ये मानकर चलिए जिनका साथियों 70 परसेंट के नियर बाई परसेंटेज आती हैं दोनों को मिलाकर, वो पास होते हैं, बाकी फेल होते हैं। तो इसलिए इसमें थोड़ा अच्छे से तैयारी करने की आवश्यकता रहती है। ओके चलिए गाइस, तो आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करते हैं। कल डीआई के साथ फिर से आएंगे, नए नए क्वेश्चंस का एक्सपेरिमेंट करेंगे। कल डीआई में इन क्वेश्चंस को करने जाएंगे, रॉक ऑन बोलेंगे, इन क्वेश्चन को करेंगे। डीआई में कल इन क्वेश्चंस को करेंगे, कई अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस को कल हम करने वाले हैं। डीआई की लगभग दो तीन क्लास और करूंगा, डीआई को मैं समाप्त कर दूंगा। अब मैं आपको 2022 के क्वेश्चन करवाऊंगा, 2021 के क्वेश्चन करवाऊंगा, ये सब पीवाईक्यूज भी करवाऊंगा डीआई के, और उसके बाद में हम डीआई को समाप्त कर देंगे। और अगला यूनिट जो होगा रिसर्च का होने वाला है, क्योंकि आपको पता है पीएचडी के दौरान मैंने चार साल तक रिसर्च पढ़ा है, तो रिसर्च की आप चिंता छोड़ दो, ऐसा बेसिक से रिसर्च पढ़ाऊंगा ना आप तो खुद एकदम रिसर्चर हो जाओगे। तो आप चिंता ना करें साथियों, एक दो दिन में हम इसको कंप्लीट कर देंगे। यार देखो, मुझसे बहुत से लोग कमेंट बार बार करते हैं, सर पेपर वन की किताब बता दो। किताब मेरे पास दुनिया भर की है पेपर वन की, कुछ भी नहीं उखाड़ पाओगे, कुछ भी नहीं सीख पाओगे।
कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो समझने पड़ते हैं, नहीं सीख पाओगे किताब से। और मैं आपको ये भी बतला दूं, मार्केट में बहुत सारी किताबों में त्रुटियां बहुत ज्यादा है। अगर आप लेना चाहते हो तो मैं आपको बता देता हूं, एक अरिहंत पब्लिकेशन की किताब भी आती है, उपकार पब्लिकेशन की किताब भी आते हैं, दृष्टि पब्लिकेशन की किताब भी आती है, और भी कोई मदान की किताब भी आती है। ऐसे बहुत सारे पब्लिकेशंस हैं, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन मत मानना इनको, क्योंकि मैंने व्यक्तिगत रूप से इन किताब को पढ़ा है और इन किताबों में बहुत ज्यादा उल्टा सुल्टा गलत है। मेरी एक बात मान लो, मैं जो नोट्स प्रोवाइड आपको करवाता हूं वो नोट्सों को निकाल लो, उनको ढंग से पढ़ लो और मेरी हर क्लास में आ जाओ। आपका कोई क्वेश्चन Paper-1 का बाहर नहीं जाएगा। ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूं, इस चीज इसको रिकॉर्ड करके रख लेना। अगर सारे क्वेश्चन मेरी क्लास में ना मिलें तो मेरे मुंह पर मारना तुम। मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि मेरी क्लास अर्जुन बैच को जिसने आर पार पढ़ लिया ना, वो Paper-1 में लगभग 45 से लेकर 48 क्वेश्चन करके आएगा, मेरा वादा है। इस रिकॉर्ड, ये जो छोटी सी क्लिप को रिकॉर्ड करके रख लेना, और अगर ना मिले तो मुझसे कहना कि गुरुजी आपने ऐसा बोला था। मैं वादा करता हूं, क्योंकि इस एग्जाम को मैंने ऐसे थोड़ा ना पास किया कई कई बार। किताबों के चक्कर में मत पड़ना, किताबें बहुत अच्छी चीज है, पर बहुत सारी किताबें मार्केट में। तुम जाओ, तुमको जो समझ लगे, पढ़ने में अच्छी लगे, वो लेकर आओ। मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि इन गाइडों को रिकमेंड करूंगा मैं, मेरे रिकमेंड करने से एक गाइड की सेल बढ़ जाएगी। अगर मैंने बोल दिया कि तुम एक्स वाई जेड की किताब खरीद लो, अगर मान लो मैंने इस वीडियो में ये बोल दिया कि जाओ आप लोग ना ऐसा करो एक्स वाई जेड पब्लिकेशन की किताब खरीद लो। अब मान लो इस वीडियो को 1 लाख लोगों ने देखा, अब 1 लाख लोगों ने नहीं खरीदा तो कम से कम 10,000 लोग तो खरीद लेंगे। अरे 10,000 नहीं खरीदेंगे, 5,000 लोग तो मेरे कहने से खरीद लेंगे ना। तो क्यों मैं किसी को सजेस्ट करूं जबकि उनमें त्रुटियां बहुत ज्यादा हैं। मान लो मैंने किसी किताब का नाम ले दिया और वो किताब मेरे कहने से बिक गई, 1 लाख लोगों ने वीडियो देखा, 1 लाख में से 10,000 ने खरीदी, 5,000 ने, अरे 3,000 ने, 2,000 ने तो खरीद ली ना, तो 2,000 किताब बिक गई किसी की। तो अगर मान लो दो, अगर मान लो 5,000 बच्चों ने किताब खरीद ली और एक किताब की कीमत 500 है, तो तुम यार 5,000 गुणा 500 कर लो, पचम पच्चीस, तीन जीरो, एक दो तीन, दो जीरो, दो जीरो की इकाई, ढाई, सैकड़ों, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, 25 लाख की किताब बेच देगा मेरे कहने से कोई आदमी। अगर मैंने किसी पब्लिकेशन हाउस का नाम ले दिया और 5,000 किताब बिक गई मेरे कहने से, तो 25 लाख की किताब बेच देगा ना सामने वाला। तो, तो मैं क्यों रिकमेंड करूं आपको? हां मैं ये कह सकता हूं मेरी फ्री क्लास होती है, डेली देखो और मेरे नोट्स पढ़ो, खत्म बात, किताब खरीदने की जरूरत ही नहीं है। मेरे कहने से कोई पब्लिकेशन 25 लाख रुपए कमा लेगा एक झटके में, और जबकि उस किताब में त्रुटियां बहुत ज्यादा हैं।
आप ये कह दोगे गुरुजी फलानी किताब खरीदी, सारी किताब में बहुत ज्यादा त्रुटि है ना, आपके कहने से खरीद ली, मैं नहीं बताता। रीजन ये है, निःशुल्क पढ़ो ना यार, कौन तुमसे कह रहा है तुम फीस पे करो कहीं पर किताब खरीदो, मैं देता रहा हूं नोट्स आपको। अरे ब्राइट फ्यूचर में देख लेता हूं क्या है ब्राइट फ्यूचर। नोट्स कहां से मिलेंगे सर एजुकेशन के? Paper 1 के नोट्स तो मैं आपको बतला दूंगा। Paper 1 के नोट्स तो टेलीग्राम चैनल है मेरा, उसका फर्स्ट कमेंट में लग रहा है, वहां पर मिल जाएगा। मेरे नोट्स पिछले 5-6 क्लास से नहीं मिले हैं। मैं यार वन मैन आर्मी हूं, अभी अकेला ही काम कर रहा हूं। मैं पूरी टीम इकट्ठी करने की सोच रहा हूं, जो मतलब टीम मतलब पढ़ाने वाले नहीं, पढ़ाऊंगा तो मैं ही, मतलब ऐसा जो मेरा नोट्स तैयार कर दे, जो बच्चों को नोट्स सेंड कर दे, भेज दे, वैसा कोई बंदा ढूंढ रहा हूं मैं अपने लिए, ताकि समय पर, क्योंकि मुझे ना बहुत सारे काम होते हैं यार, तो इसलिए मैं कई बार समय पर नोट्स वगैरह नहीं सेंड कर सकता। लेकिन आज रात को मैं बैठूंगा स्पेशली, क्योंकि अब एग्जाम के फॉर्म आ गए हैं, एग्जाम होने वाला है, तो आज रात में बैठूंगा। जिन जिन क्लास के नोट्स नहीं आ, मिले हैं उन सारे क्लासेज के नोट्स आपको Dr Lokesh Bali Telegram channel पर। लेकिन जो पुरानी क्लास हमारी हो गई है वो क्लास देखने की जिम्मेदारी भी आप लोगों की है। अगर आप उन क्लासेज को नहीं देखोगे तो आप सीख ही नहीं पाओगे, समझ ही नहीं पाओगे। इसलिए जो नई क्लासेज है साथियों, उनको आप जरूर से अपने लिए सॉल्व कीजिएगा। ओके, उनको सॉल्व कीजिएगा आप अपनी। जो पुरानी क्लास हो गई, इससे पहले 23 क्लास हो गई हैं, उन 23 क्लासों को आपको पढ़ना है। ये कोर्स पूरा कब कंप्लीट होगा? एग्जाम से पहले। देखो अब तक मैं क्या क्या करा चुका हूं, बैच अर्जुना में क्या क्या हो गया है, बैच अर्जुना में क्या क्या हो गया है अब तक ये बता दूं मैं आपको। अब तक साथियों यूनिट नंबर 5 हम मैथ एंड रीजनिंग करवा चुके हैं। यूनिट नंबर 6 लॉजिकल रीजनिंग करवा चुका हूं। इस समय मैं आपको यूनिट नंबर 7 पढ़ा रहा हूं, वो है साथियों DI। यानी 3 यूनिट तो मैं कंप्लीट करवा चुका हूं। अब हमारी बची 7 यूनिट, टोटल 10 यूनिट होती है नेट में, 3 यूनिट मैंने कंप्लीट करवा दी, बस DI का 1-2 क्लास में खत्म हो जाएगा DI, DI की चिंता ना करो। अब 7 क्लास है वो एग्जाम से पहले कोर्स हो जाएगा आपका।
एग्जाम से पहले पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, आप चिंता ना करें। जब मैंने आपको 20-22 दिन में 3 यूनिट करवा दिए हैं, तब की इतनी कठिन है मैथ रीजनिंग, तो और चीजें तो बहुत आसान है, आप चिंता ना करो, वो हम कर लेंगे। अगर जरूरत पड़ी तो हम दिन में 2 क्लास भी कर लेंगे, ठीक है। अगर जरूरत पड़ी तो हम दिन में 2 क्लास भी कर लेंगे, एक दिन में रख लेंगे, एक शाम को इस समय रख लेंगे, बट कोर्स आपका एग्जाम से पहले कंप्लीट हो जाएगा, ये प्रॉमिस है मेरा आपसे। ओके, तो इसी बहाने आप एक बार वीडियो को लाइक कर दो, जो अभी देख रहे हैं वो भी, और जो इस क्लास को रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहे हैं वो भी, क्योंकि वीडियो लाइक करते हो तो मैं हमेशा वीडियो देखता हूँ कितने लोगों ने लाइक किया है, मुझे अच्छा लगता है कि यार अपनी जो चीज समझा रहे हैं वो आप लोगों को पसंद आ रही है। नीलंजन भाई दास नमस्कार आपको। चलिए शुरुआत कर दें। सबको नमस्कार, सबको प्रणाम। अब हम पढ़ाई पर ध्यान दे देते हैं, नहीं तो फिर हमारी क्लास हमसे मिस हो जाएंगी। देखो मैंने 2021 के क्वेश्चन करवा रहा हूं, मैंने बेसिक आपको सारे समझा दिए, अभी जो नए हैं उनको थोड़ा आइडिया दे देता हूं मैं, आ जाओ एक बार नए बच्चों को थोड़ा आइडिया दे देता हूं। देखो यार मैं अब तक इस प्रकार के क्वेश्चन समझा चुका हूं, एक टाइप तो ये समझा चुका हूं, एक टाइप ये समझा चुका हूं, दो टाइप, एक टाइप मैं आपको ये समझा चुका हूं, तीन टाइप, एक टाइप मैं आपको ये समझा चुका हूं, चार टाइप। चार टाइप के क्वेश्चन हमसे एग्जाम में पूछे जाते हैं और चारों टाइप के क्वेश्चंस को मैं आपको अच्छी तरीके से समझा चुका हूं। अब हमारा काम क्या है, जो एग्जाम में जो किस प्रकार की एग्जाम आ रही है, 2021, 2022, 2000 किस तरीके का पेपर आ रहा है, उनको हम सॉल्व करेंगे। तो वैसे मैंने 2021 का जो एक पेपर एक दिन एक क्वेश्चन करवा दिया जाता, तो जो हमारी पहली क्लास में ये वाला क्वेश्चन मैंने करवा दिया था, ये 2021 में आया है। लेकिन अब हम साथियों अगला क्वेश्चन करेंगे ये वाला। थोड़ा सा आप समझने का प्रयास करो, जल्दी जल्दी आ जाइए। एक बार कॉपी पेन निकाल लो, कुछ बेसिक चीज मैं आपको लिखवाऊंगा, इसलिए आपको कॉपी पेन निकालना बहुत जरूरी है। कुछ बेसिक चीज मैं आपको यहाँ पर समझाने का प्रयास करूंगा, तो फटाफट से कॉपी पेन निकाल कर क्लास में आया करो, ऐसे मत आया करो कि हाथ उठाते ही आगे यार, कॉपी पेन निकाल कर ही आया करो क्लास में। अगर ऐसे आ जाओगे तो मजे वाली बात नहीं रहेगी।
चलिए गाइस, मैं एक बार कमेंट्स और देख लेता हूं, फिर शुरुआत करते हैं क्लासेस की। चलिए, जिन लोगों को वीडियो लाइक कर दिया, जिन लोगों को फर्स्ट क्लास है वो पुरानी क्लास सारी देख लें। जिन लोगों का खुशी चौहान का स्वागत है, सब लोगों का स्वागत है। चलिए, ये 2021 में क्वेश्चन आया है, अगर आप यहां पर देख पाओगे तो यहाँ ये क्वेश्चन लिख रखा है, ये नवंबर 2021 के एग्जाम में आया है। क्या लिख रखा है ध्यान समझो। निम्नलिखित सारणी 2020 से, एक सेकंड इसको मैं यहां से हटाकर यहां रख देता हूं। निम्नलिखित सारणी 2020 से जून 2020 तक की, ये जनवरी 2020 से लेकर जून 2020 तक की 6 माह की अवधि के 6 यूरोपीय देशों जेड जेड ट्रिपल नाइन मोटरसाइकिल की एकल बिक्री यूनिट सेल को दर्शाती है। यह मोटरसाइकिल किसी मुख्य विक्रेता डीलर के द्वारा प्रत्येक देश से आयातित की जाती है। सारणी में प्रस्तुत आंकड़ों के आधार पर प्रश्न पत्र का आंसर हमको यहां पर देना है। अगर मैं आपको स्पष्ट कर दूं, देशों के नाम कौन-कौन है? Germany, UK, France, Belgium, Spain, Italy आदि। दे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, यह मोटरसाइकिलों की बिक्री दिख रही है। यानी कि यहां पर देखो क्या है, जर्मनी ने जनवरी में 34 बेची, फरवरी में 47 बेची, मार्च में 45 बेची, अप्रैल में 54 बेची, मई में 56 बेची और जून में 60 बेची। राइट। इस, इस तरीके से अगर देखो जिन लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है, एक तो क्वालिटी बढ़ा लो और अपने मोबाइल को ऐसे कर लो, थोड़ी देर कमेंट वगैरह करना बंद कर दो और अपने मोबाइल को ऐसे तिरछा कर लो। बहुत अच्छे से स्पष्ट दिख रहा है, मेरे पास भी मोबाइल है, इसमें बहुत अच्छे से स्पष्ट दिखाई दे रहा है सब कुछ। तो ये मत कहना कि दिखाई नहीं दे रहा है। इंटरनेट की क्वालिटी बढ़ा लो और मोबाइल को ऐसे तिरछा कर लो। आइए एक एक चीज को समझा लेते हैं। मोबाइल की क्वालिटी बढ़ा लीजिए। चलिए पहला क्वेश्चन से ही हम चीजों की शुरुआत करते हैं कि पहला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है। पहले क्वेश्चन से चीजों की शुरुआत करते हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, यहां पर हमको थोड़ा सा कैलकुलेशन की आवश्यकता पड़ेगी जो इस क्वेश्चन में कर लेंगे। देखो कैलकुलेशन हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन करने का तरीका वही है जो पिछली 5 क्लासेज में मैंने आपको समझाया है। आइए उस तरीके को समझने का प्रयास करते हैं। क्या है, जर्मन आयातकर्ता को बेची गई मोटरसाइकिल का कुल प्रतिशत क्या है। अब एक बात बताओ, यह है जर्मनी, ये है जर्मनी। जर्मनी आयातकर्ता को बेची गई मोटरसाइकिल का कुल प्रतिशत साथियों हमसे यहां पर पूछा गया है। अब हमारे सामने हमको एक तो दिक्कत क्या कर आ गई है कि हम तो एक तो टोटल मोटरसाइकिल की संख्या हमको निकालनी पड़ेगी। एग्जामिनर ने क्या किया है कि हमसे कैलकुलेशन ज्यादा करवा दी। तो सबसे पहले हमको जर्मनी की, जर्मनी के कुल कितनी मोटरसाइकिल हैं, जर्मनी ने कुल कितनी मोटरसाइकिल बेची और टोटल योग कितना है मोटरसाइकिलों का। तो थोड़ा आप कैलकुलेशन करो। सबसे पहले कुल मोटरसाइकिलों की संख्या निकालो आप, एक दो तीन चीजें निकालो आप, निकालो कुल मोटरसाइकिल की संख्या। अब आपको कुल मोटरसाइकिल की संख्या क्या निकालनी है, ये सारी संख्या आप जोड़नी है। एक बार जोड़ो, ये ये जोड़ोगे जब पूरी मोटरसाइकिल निकलेगी, क्योंकि हमसे एग्जामिनर प्रतिशत पूछ रहा है सारी मोटरसाइकिल में से जर्मनी का। तो सबसे पहले कुल मोटरसाइकिलों की संख्या हमको ज्ञात करनी है। तो आप एक बार इसको जोड़ लीजिए सारी, यहां पर टोटल मोटरसाइकिलों की संख्या को जोड़ दो। ऐसा करो, यहां पर जनवरी की जोड़ लो, यहां पर फरवरी की जोड़ लो, मार्च, अप्रैल, मई और ऐसे ऐसे जोड़ लो। मैं आपको पूरी बता देता हूं, मैं कैलकुलेटर से जोड़कर बता देता हूं कि कितना हो गया है पूरी संख्या, ठीक है। और ये जोड़ भी दिया आप लोगों ने, थे आप लोगों ने कहा है कि सर ग्यारह सौ छियासठ, वेरी गुड, अरे क्या बात है। कुल मोटरसाइकिलों की संख्या कितनी है, आप लोगों ने जोड़ दिया ग्यारह सौ छियासठ, वेरी गुड। कुल मोटरसाइकिल कितनी है हमारी, ग्यारह सौ छियासठ। अब हमसे क्या पूछा गया है कि जर्मनी ने कितनी मोटरसाइकिल बेची, तो जर्मनी की मोटरसाइकिल कितनी है, एक और ये और जोड़ दो आप, जर्मनी की कुल मोटरसाइकिल कितनी है, सी आएगा, मोटरसाइकिल कितनी है जर्मनी की। अब आप एक काम करो, इन संख्या को और जोड़ दो, इन संख्या को, ये टोटल जर्मनी की निकल जाएगी। जोड़ के बताओ मुझे, थोड़ा कैलकुलेशन, एग्जामिनर ने कैलकुलेशन बढ़वा दिया है, क्वेश्चन सरल है, प्रतिशत निकलवा रहा है केवल, पर एग्जामिनर ने आपका कैलकुलेशन बढ़वा दिया है। बट ध्यान रहे, ये कैलकुलेशन अगर आपने एक बार कर लिया ना तो पांच क्वेश्चन तक आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप सब लोगों ने बड़ी ईमानदारी के साथ कहा है कि सरकार दो सौ छत्तीस, जर्मनी की कितनी मोटरसाइकिल है, दो सौ छत्तीस हैं जर्मनी की मोटरसाइकिल, माफ करना दो सौ छियानवे, आपने दो सौ छत्तीस नहीं दो सौ छियानवे लिखा, दो सौ छियानवे। अब हमारे सामने सीधा एक प्रश्न, अब देख लीजिए, दिखना है ना आपको सबको, अब हमारे सामने ये सीधा प्रश्न बन गया कि भाई टोटल संख्या में से जर्मनी की मोटरसाइकिलों का प्रतिशत क्या है। सिर्फ यही चीज तो पूछी है ना कि बेची गई मोटरसाइकिलों की कुल प्रतिशत में से, या प्रतिशत लिख रखा है देखो, कुल प्रतिशत क्या है, इनमें से आपको जर्मनी का निकालना है। तो जर्मनी की हो गई हमारी दो सौ छियानवे। अब हमारे पास सवाल क्या बन गया, कल का फॉर्मूला बनाओ, सवाल हमारे पास बन गया कि दो सौ छियानवे, इधर देखिए ध्यान से सुनते जाइए कि दो सौ छियानवे ग्यारह सौ छियासठ का कितने प्रतिशत है। भाई यही तो बन रहा है ना, यही तो बन रहा है ना, ये बताओ यही बन रहा है, यही तो बन रहा है ना भाई। कुल मोटरसाइकिल है ग्यारह सौ छियासठ, जर्मनी की है दो सौ छियानवे, तो दो सौ छियानवे ग्यारह सौ छियासठ का आपको प्रतिशत निकालना है कि दो सौ छियानवे का ग्यारह सौ छियासठ कितना प्रतिशत है। सिंपल सा सवाल है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक एक चीज मैं देखूंगा आपको अभी। हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहां पर ऊपर वाली संख्या को सबसे ऊपर लिखेंगे, वो है दो सौ छियानवे, बटे में लिख देंगे हम ग्यारह सौ छियासठ, इंटू कर देंगे सौ। ये संख्या जिसने जमा दी वो आंसर काट पीट कर ले आएगा। बताओ आंसर बताइए कितने आगे हैं। 25.4 आप लोगों ने आंसर दिया है, बिल्कुल जिन्होंने इनका सही आंसर है साथियों 25.4 ये आंसर है। अब बताओ मजा आया कि नहीं आया। आज से पांच क्लास पहले जब मैंने डीआई की पहली बार ये कहा कि मैं आपको डीआई पढ़ाऊंगा, आप उस क्लास के कमेंट उठाकर देख लो, सब लोग डर गए थे कि गुरुजी डीआई में हमसे कुछ नहीं आता। आप लोगों ने ये कहा कि डीआई में हमसे कुछ नहीं आता, और आज देख लो आप एक चुटकियों में डीआई के क्वेश्चंस कर रहे हैं। कैसा लग रहा है अंदर से फील बताओ, पेन कलर में चेंज कर लूंगा, अंदर से फील बताओ कैसा लग रहा है, कैसा फील लग रहा है अंदर से, कैसा हो रहा है बताओ, फीलिंग बताओ अपनी, फील बताओ अपनी अंदर से कैसा, अब कैसा लग रहा है आपको? अरे भाई साहब बहुत अच्छा लग रहा है। जेआरएफ करवा दूंगा, चिंता ना करें। मैंने खुद ने इस एग्जाम को कई कई बार पास कर रखा है। देश की सबसे बड़ी और प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय से पीएचडी है मेरा। दुनिया भर के आर्टिकल नेशनल इंटरनेशनल जर्नल से प्रकाशित होते रहते हैं। इस क्षेत्र से मैं काफी समय से जुड़ा हूं, तो मुझे एक एक चीज का पता है।
क्वालिटी बढ़ाओ सर। अरे सर को क्वालिटी नहीं बढ़ानी, आपको बढ़ानी है क्वालिटी। अपने मोबाइल फोन की सेटिंग में जाओ, यार दिखाता हूं भाई क्या करें, इतना साफ दिख रहा है मुझे तो। देखो मेरा मोबाइल ऐसे है, उसी में साफ दिख रहा है। देखो यार, ये देखो कितना साफ दिख रहा है। आपको क्या करना है, इस मोबाइल फोन के यहाँ पर सेटिंग वाले बटन पर जाना है। सेटिंग पर क्लिक कर दिया हमको। सबसे पहले सेटिंग के बटन पर क्लिक करना है। सेटिंग पर बटन पर क्लिक करोगे तो नीचे लिख रखी है क्वालिटी, क्वालिटी पर क्लिक करना है और फिर जाकर लिखना है एडवांस सेटिंग, एडवांस पर क्लिक करना है। फिर जाके यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये वाली चीज़ें, ये देखो ये वाली चीज़ रखें 750, 448 में से कुछ, 480, 750 में से कुछ भी कर लो। एक काम तो ये कर लो, जैसे मैंने 700 कुछ कर लिया, और अपने मोबाइल को ऐसे कर लो, ऐसे मोबाइल को ऐसे कर लो, तिरछा ऐसे कर लो, ऐसे अपने मोबाइल को ऐसा कर लो, ऐसे आपको हर चीज़ दिखने लग जाएगी। तुम यार बच्चों जैसी बात करते हो कि दिख नहीं रहा है फलाना ढिकाना अमकाना, ऐसा थोड़ा ना चलता है। बार बार कमेंट्स करते हो ना पागलों की तरह कि सर क्वालिटी बढ़ाओ, दिख नहीं रहा है, तो अच्छा नहीं लगता ऐसे। ओके, बचपना झलकता है उससे आपका, आप लोगों का, कि यार आप लोगों को तो मोबाइल के बारे में कुछ आता ही नहीं है, बिल्कुल लुल्ली हो आप तो। शुरू करें अगले क्वेश्चन के लिए, बारहवां क्वेश्चन करें। 2021 का जो पेपर आया था ना, वो इतना तगड़ा आया था। 2021 के पेपर जिन बच्चों ने दिया था ना, उनको आतंक फैल गया था, ओ भाई बहुत तगड़ा कठिन पेपर आया है। जबकि पेपर इतना सरल है, बस लैंग्वेज में अंतर कर दिया एग्जामिनर ने, बस। काटना सिखाने के लिए देखो मेरी बात सुनो, मैंने ऑलरेडी मैथ पढ़ा दी है, तुम एक नंबर से लेकर आज तक की क्लास देख डालो, काटना पीटना मारना झगड़ना ब्याज लेना घटाना बढ़ाना हर चीज सिखा दिया है। वैसे मैं काटना यहां पर सिखा देता हूं, इस इस संख्या को ही काट कर बतला देते हैं, दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो इसी संख्या को मैं काट के बता देता हूं, चलिए आपको। अब देखो यहां पर क्या है, छियासठ है और यहां पर है छियानवे, समान संख्या का हमको भाग देना है। जैसे मैं यहां पर क्या तीन का भाग दे दूंगा। आगे बढ़े सर, चलिए कोई बात नहीं, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन मैं काटना सिखाऊंगा ध्यान से। अभी आप बारहवें नंबर का क्वेश्चन करो, इसको मैं काट कर बता दूंगा, क्योंकि मैंने ये काटना पीटना के लिए बहुत डिटेल्ड में समझाया है। अगर मैं ये काटना पीटना यहां सिखाऊंगा ना तो फिर वो क्लास की गति धीरे हो जाएगी और फिर सिलेबस पूरा नहीं होगा। चलो चलो मैं सिखा दूंगा, प्रॉमिस। अब आपको मैं काटना ही सिखाऊंगा, इस क्वेश्चन के बाद में मैं काटना सिखाऊंगा। अब होता क्या है कि आज मैंने आपको काटना सिखा दिया, अब कल दो बच्चे फिर नए आ जाएंगे, परसों फिर चार नए आ जाएंगे, फिर वो कहेंगे फिर हमको काटना सिखाओ। तो ये होता है ना, नए बच्चे आते हैं फिर वो काटना सीखते हैं। मैं ऑलरेडी जैसे मान लो आज मैंने काटना सिखा दिया, कल फिर बच्चे नए आ जाएंगे, वो कहे सर काटना सिखाओ। अगर मैं काटना काटना ही सिखाता रहूंगा तो फिर क्लास आगे नहीं बढ़ेगी, बट मैं सिखा रहा हूं। बारहवें क्वेश्चन करिए। स्माइल प्लीज। टूरिज्म, टूरिज्म का बेटा मुझे आइडिया नहीं है कहां से करोगे। खुशी आज पहली बार क्लास में आई है और आज पहली बार ही खुशी ने गर्दा उड़ा दिया भाई, शाबाश खुशी। मई माह में बेची गई कुल योग का प्रतिशत क्या है? हमको ये पता लगाना है कि मई माह में कितनी गाड़ी बिकी, कितनी बिकी मई माह के अंदर। तो देखो हमको ये तो पता है कुल योग कितना है इनका, ये तो पता है कुल योग ग्यारह सौ छियासठ है, है ना। अब आप कहें मई माह को जोड़ लो सबको, मई माह में कितनी मोटरसाइकिल बिकी इनको सबको जोड़ो एक बार। मई माह में आपको कितनी मोटरसाइकिल बिकी है इसको यहां पर जोड़ना है। सब लोगों ने कहा है कि सर दो सौ आठ मोटरसाइकिल मई माह में बिकी है, ले आओ दो सौ आठ मई माह में बिकी है। तो वो जाहिर सी बात है यार, हमको तो वही करना है। दो सौ आठ ग्यारह सौ छियासठ का कितने प्रतिशत है? बस मैं आपको बार बार प्रतिशत निकालना सिखा चुका हूं। पहली संख्या को सबसे पहले लिख देंगे, दो, इसको काटना भी सिखाना है तो थोड़ा छोटा छोटा लिखता हूं। सबसे पहले दो सौ आठ लिख दिया हमने, बटा में ग्यारह सौ छियासठ लिख दिया हमने, इंटू कर दिया हमने सौ। क्या कर दिया हमने यहाँ पर? इंटू कर दिया साथियों यहाँ पर सौ। ये संख्या जमा दी, उसको आंसर करना है। अब मैं आपको जैसा मैंने प्रॉमिस किया मैं आपको काटना सिखाता हूं। ध्यान से देखो इधर की साइड, इधर की साइड आप लोग ध्यान से देखिए काटना कैसे सीखना है हमको।
आइए अब मैं आपको काटना सिखाऊंगा, थोड़ा ध्यान से देखना, सबके सब, सबके सब ध्यान से देखना भाई, है ना। इधर देखिए, आ जाओ। जब भी हम कोई भी संख्या को काटते हैं, या तो हम इस संख्या में इस संख्या से काट देंगे, यानी ऊपर नीचे की, या फिर इसको इससे काट देंगे, यानी नीचा की संख्या को ऊपर की संख्या से काटना है। काटने के लिए हमको क्या होता है, एक समान संख्या की आवश्यकता पड़ती है। जैसे यहां पर है साथियों लास्ट में छह और यहां पर है आठ, तो छह में भी दो का भाग चला जाता है, आठ में भी दो का भाग चला जाता है। तो सबसे छोटी संख्या दो है, तो आइए दो का भाग देते हैं। अब दो का भाग हमको ग्यारह सौ छियासठ में देना है, लेकिन ग्यारह सौ छियासठ में दो का भाग नहीं देना हमको, दो का भाग हमको इधर की साइड से देना है, इधर की साइड से इधर को। सबसे पहले ग्यारह है ना, इसमें दो का भाग देना है, तो कितनी बार गया, दो पंजो दस, पांच बार गया। तो ये कितनी बार कट गया, ये कट गया पांच बार, ठीक ठीक है। लेकिन ये तो है ग्यारह और दो पंजो दस, दस बार गया, लेकिन ये ग्यारह है, अब क्या बच गया, एक बच गया। इसमें दस और ग्यारह में कितना, एक का अंतर हो गया। तो हमने क्या किया, जो एक बच गया ना इसका दिमाग के अंदर ही हमने ये मान लिया कि वो एक है ना, वो यहां लिख रखा है यहां पे। अब एक को इस छह के आगे हम लगा देंगे। अब ये छह कितने बन गए, अब ये सिक्स हमारा सोलह बन गया। अब सोलह में दो का भाग देंगे तो कितनी बार गया, आठ बार गया। और ये छह का दो में भाग देंगे, दो का भाग देंगे तो कितनी बार गया, तीन बार गया। यानी कि ग्यारह सौ छियासठ में अगर दो का भाग देंगे तो पांच सौ तिरासी बार आ गया। अगर अभी भी समझ नहीं लगा तो आइए ऊपर वाली संख्या से समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहली वाली संख्या में भाग देंगे, यहां पर दो है तो पूरा पूरा भाग चल जाएगा, दो एकम दो गया। इस जीरो को यहां पर जीरो को लिख दो, फिर दो का भाग आठ में देंगे तो कितना गया, चार बार गया। यानी ये संख्या कितनी होगी, एक सौ चार हो गई। कितनी होगी यहां पर, एक सौ चार। अब ये देखो कि क्या एक सौ चार में कोई भाग दे रहा है, यहाँ तीन है तो तीन का भाग यहां पर नहीं जाएगा। तो अब यहां से आगे ये कटेगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहां से आगे कटेगा नहीं तो इनको इससे गुणा कर देंगे। तो यहां पर गुणा करेंगे तो एक सौ चार इसकी दो जीरो लिख देंगे तो क्या हो गया, दस हजार चार सौ में भाग दे दिया हमने पांच सौ तिरासी का। अब आप इसमें मैनुअली भाग देकर देख लोगे तो आंसर आ जाएगा, क्योंकि यहां से आगे ये संख्या कट नहीं रही है, पूरे पूरे तरीके से संख्या आगे नहीं कट रही है। तो पांच सौ तिरासी का आप इस तरीके से भाग देकर देख लोगे इस तरीके से, तो आंसर क्या आ जाएगा, सत्रह पॉइंट आठ आंसर आएगा। कितना आएगा, सत्रह पॉइंट आठ आंसर आएगा।
बात समझ लगी काटना। अब देखो ऐसा नहीं है कि ये संख्या को हम इसी से काटेंगे, इस संख्या से हम इसको भी काट सकते थे, इस संख्या से हम इसको भी काट सकते थे, किसी भी एक चीज को हम काट सकते थे। अब बताओ ये 2021 के क्वेश्चन करने में आपको कोई समस्या आ रही है क्या? अगर आप मुझसे पढ़कर जाते और 2021 में एग्जाम दी होती तो फोड़ नहीं देते पेपर को, फोड़ देते ना। देखो कितना सरल पेपर आया है, और आपको लग रहा था कि सब लोग डर रहे थे। वो कप में दो ना, उस जो दिखाई ना दे उसको, कोई सा दो कप है ना, तो ये रहा ये इधर को। अब बताओ कोई दिक्कत है आपको DI करने में? सर जी फिर से समझा दिए एक बार, क्या आपको फिर से समझने की आवश्यकता है? सारे लोग कमेंट करो, अगर आपको फिर से समझने की आवश्यकता है तो मैं फिर से समझा देता हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बोलो। हर हर ने किसी ने नो किया है, तीन बच्चों ने यस किया है। कोई बात नहीं, फिर से समझ लेंगे इसको, आप चिंता क्या करते हो। सब लोगों ने वीडियो लाइक कर दिया क्या? अगर इस समय दो सौ चौवन बच्चे लाइव देख रहे हैं, अगर 200 मेरे मोबाइल उठाकर लाइक देखने से पहले दो सौ चौवन लाइक हो गए वीडियो में तो मैं दोबारा समझा दूंगा। मैं देख लेता हूं कितने लाइक हुए इस वीडियो में, चलाकर एक सौ नब्बे ही लाइक हुए, नहीं समझाऊंगा। आप लोग लाइक नहीं करते तो मैं क्यों समझाऊं। आगे बढ़ेंगे फिर। दो सौ बहत्तर लोग लाइव देख रहे हैं इस समय। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये 2021 का क्वेश्चन है। अब हम 2021 के अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 11 और 12वें नंबर का क्वेश्चन मैंने यहां पर कंप्लीट आप लोगों को करवा दिया। अब मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कि आप 14वें नंबर का क्वेश्चन को एक बार करिए, खुद करो, समझ ना लगेगा तो मैं आपको समझाऊंगा। 14 नंबर के क्वेश्चन को आप करिए।
अभी भी घट रहे हैं लाइक, अगर जितने लोग देख रहे हैं उतने लाइक हो गए तो मैं अभी समझा दूंगा दोबारा। यार मतलब हद हो गई, मतलब तुम्हारे अंदर मतलब वो भाव नहीं है क्या, फील नहीं है कि यार कि कोई आदमी सारा काम धंधा छोड़कर आप लोगों के लिए लगा पड़ा है और मतलब आप मतलब राने हो रहे हो, राने एकदम। हाय लाडी, उसे नई वाली से पिला के देखना इस बार ना, उसमें लगा दी मैंने, अटैच कर दी ना ये। हाँ ये ये बोतल और उसका ढक्कन नहीं है ऊपर ये, हाँ हाँ हाँ,
ये नहीं यहाँ पे बोतल पाउडर को सब
ध्यान से ध्यान से ध्यान से। फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन करिए, मैं सामने से हट रहा हूं और फिर मैं आपको करवा दूंगा। अरे समझा देंगे यार, आप तो थोड़ा तसल्ली तो ले लो भाई, समझा देंगे, घर की राह आगे, मजाक कर रहा था, समझा दूंगा अभी। कैसा है, गर्म तो नहीं है? ला मुझे दे। कितना करना, नब्बे करना है? हो गया फिक्स, जा। अरे फिक्स हो गया भाई नब्बे। <laughs> दूध इसी में अच्छा लगता है। चौदहवें नंबर को करो फिर मैं समझा दूंगा, आप चिंता ना करें भाई, समझा देंगे यार। क्या करिए, आगे से हट गया हूं मैं, अब पढ़िए पढ़िए आराम से। फरवरी माह में क्या लिख रखा है, फरवरी माह में सबसे बड़े आयातकर्ता को कुल मोटरसाइकिलों का कितने प्रतिशत बेचा गया? फरवरी माह है ये, इसमें सबसे बड़ा आयात कर, ध्यान से सुनो, लैंग्वेज लैंग्वेज आपको अटकाने वाली है भाई। फरवरी माह में सबसे ज्यादा आयात करता कौन है? जर्मनी है, क्योंकि सैंतालीस मोटरसाइकिल उन्होंने बेची है, जर्मनी सबसे ज्यादा है। तो सबसे पहले कुल योग जोड़ लो इनका, इनका योग क्या है? फरवरी माह में मोटरसाइकिलों का योग जोड़ लो एक बार। फरवरी माह में मोटरसाइकिलों का योग क्या है? वेरी गुड प्रियंका, 190 है ये योग इनका। अब 190 47 का प्रतिशत निकाल लो यार, एक ही क्वेश्चन आया है सारा प्रतिशत प्रतिशत से।
इतना आसान पेपर है यार 2021 का, और सारे लोग मरे पड़े थे 2021 में, टफ आया है, टफ आया, कितना आसान है। आप लोगों ने आंसर देना शुरू कर दिया है 24.7। अब कैसे आया? मैं वही तरीका, वही तरीका, फरवरी माह में बेची गई कुल मोटरसाइकिल कितनी है? 190। सबसे ज्यादा आयात कर करता कौन है? 47। तो वही क्वेश्चन बन रहा है ना यार, 47 190 का कितने प्रतिशत है? पहला 47 लिखेंगे, फिर 190 लिखेंगे, गुणा 100 कर देंगे। That's it, आ गया आंसर। इसको काट लेते हैं, चलो मैं आपको काटना सिखा देता हूँ, बार बार काटना काटना कह रहे हो आप, तो चलिए इसको हम काट लेते हैं। अरे महाराज, चलो इसको हम काट लेते हैं। आइए, सैतालीस बटे एक सौ नब्बे इंटू सौ। दिल दीवाना कहता है कि प्रेम कर। चलिए इस जीरो से इस जीरो को काट लेंगे, इस जीरो को इस जीरो को तो काट लेंगे। अब बताइए कहीं और भी साथियों भाग जा रहा है क्या? क्या सैंतालीस में तीन का भाग चल जाएगा? उन्नीस में सैंतालीस में किसी का भाग जाता है क्या? उन्नीस में सैंतालीस में किसी का भाग जाएगा क्या? नहीं जाएगा। तो यहां पर हो गया साथियों 470। 470 कैसे हुआ है? ये जो 10 से गुणा हो जाएगा ना, ये ये 10 से गुणा चार सत्तर बटे उन्नीस, इनका भाग देंगे तो ये आ जाएगा चौबीस पॉइंट सात आंसर आ जाएगा, चौबीस पॉइंट सात आंसर आ जाएगा। आ गया मजा, हो गया 2021 का पेपर सॉल्व है भाइयों, आ गया स्वाद है भाई, आ गया स्वाद डीआई करके। अब 2022 की और कर लेंगे अपन क्वेश्चन, चिंता क्या करते हो आप। अभी कल परसों जो पेपर लगा है उसके भी सॉल्व कर लेंगे हम इसी तरीके से। अब बताओ मैथ रीजनिंग डीआई कंप्लीट भाई साहब, दो क्लास और रखूंगा डीआई की अभी तो, but complete math reasoning DI complete, math complete, unit number five complete कर दिया हमने, unit number six logical reasoning complete कर दिया, और यूनिट नंबर सात डीआई कंप्लीट कर दिया। देखो कुछ लोगों को लग रहा होगा कि सर कंप्लीट कहां हुआ है, अरे आप लोग डेली क्लास में तो आइए। इस तरीके से साथियों हमने इस क्वेश्चन को आज मजे से यहां पर कर लिया है। आइए क्वेश्चन नंबर पंद्रह भी हम लोग कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आप लोग एक बार करके मुझे बतलाइए। दिमाग लगा दो यार, तोड़ दो दुश्मन की नली, बजरंग बली तोड़ दो दुश्मन की नली। तो मेरे बजरंग बलियो चलो हो जाओ तैयार। तीन सबसे छोटे आयातकर्ता द्वारा कुल आयात का कितना प्रतिशत आयात किया गया? तीन सबसे छोटे हमसे यहां पर पूछा जा रहा है। तो कुल आयात कितना था हमारा? ग्यारह सौ छियानवे। याद है आपको टोटल हमने किया था ये, माफ करना ग्यारह सौ छियासठ थे। टोटल कितने थे? ग्यारह सौ, ग्यारह सौ छियासठ ये टोटल थे। अब हमसे ये पूछा गया है यहां पर कि सब तीन सबसे छोटे आयातकर्ताओं द्वारा, अब तीन सबसे छोटे आयातकर्ता कौन है इस चीज का आप पता लगाओ। तीन सबसे छोटे आयातकर्ता, तब पता लगेगा तीन छोटे आयातकर्ताओं का कि इनमें इनके सामने आप योग करोगे ना, इनका इनको योग करके देखोगे ना, इनको इनको योग करके देखोगे ना, तब जाकर आपको तीन आयातकर्ताओं का पता लगेगा। इसलिए तो कहता हूं कि इस एग्जाम में क्या हुआ, एग्जाम ने आप लोगों की कैलकुलेशन को बहुत ज्यादा बढ़वा दिया, आप लोगों की कैलकुलेशन को बहुत ज्यादा बढ़वा दिया। तो यार इसका तो आइडिया नहीं लगेगा, कैसे पता लगे? या तो सभी सबको जोड़ें तो पता लगे। बस वही है, यहां पर क्या है कि तीन लेने हैं, उनका योग करना है और फिर ग्यारह सौ छियासठ में से उसका प्रतिशत निकाल देना है। बस यही तरीका है और कोई तरीका है नहीं। निवासी एक सौ चौवालीस चार सौ दस, पर ये बताओ, नाम बताओ, निवासी एक सौ चौवालीस किसमें हो रहे हैं? ये जर्मनी, ये फ्रांस, ये ऐसे बताओ ना भाई किसमें है, हमको क्या पता। देखो इन, इन दोनों का तो हो नहीं सकता। एक तो ये हो सकता है बेल्जियम, है ना, इसके बहुत कम है, चौदह चौदह एट नाइन, I think ये तीनों हैं मुझे लगता है, I think ये तीनों है। मान लो क्या क्या योग है, निवासी एक सौ चौवालीस सतहत्तर, निवासी एक सौ चौवालीस सतहत्तर, तो हम निवासी एक सौ चौवालीस और एक सौ सतहत्तर का योग कर लेंगे। इसका योग क्या हो गया, इसका योग भी बता दो मुझे, अब बताने लग गए तो।
410 योग हो गया, ठीक है, 410 योग हो गया, बस वो ही है। तो यार उसमें अब अपन को क्या करना है, 410 बटे ग्यारह सौ छियासठ इंटू सौ। ये पूरा क्वेश्चन आपसे प्रतिशत ही निकलवा रहा है, ये पूरा क्वेश्चन आपसे पूरी क्लास में प्रतिशत निकलवाया है और ये आंसर आ गया। देखो ऐसा है, जिन भी विद्यार्थियों को समझ कम लग रहा है वो मेरी पुरानी क्लास अवश्य देखें, क्योंकि मैंने वहां पर हर चीज विस्तार से पहले समझाई है। ठीक है, सोचो, आ रहा हूं एक सेकंड। ये कैसी बोतल कैसे ला दी? बोतल सही है यार? ये नहीं नीचे के तीनों है ना ये, तो ये है साथियों इसका सही आंसर। आंसर भी आप एक बार लगे लगे हाथ बतला दीजिए। 35 पॉइंट कुछ आंसर यहां पर आ रहा है, इतने क्वेश्चन ये आंसर आ जाएगा। इस तरीके से हम साथियों, आप कितने कॉमेडी हैं सरिता। अरे यार मैं भूल जाता हूं, पूरी क्लास में माटी करवा दी। हाँ भाई ऊपर को लिख रखा है डेली, देखो आंख खोल के देखो, डेली लाइव 9 PM, और थंबनेल पे भी लिख रखा है डेली क्लास होती है, आया करो। तो ये थे साथियों 2021 के क्वेश्चन जो हमने आज बड़े प्रेम से कर लिए हैं। एक क्वेश्चन और है 2021 का, ये वाला और कर लो। एक क्वेश्चन ये है, ये भी साथियों 2021 का है, इसको भी हम कर लेंगे। आप चाहो तो कर लेंगे, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। ये 2021 का क्वेश्चन है। कल हम 2022 के क्वेश्चन पढ़ेंगे। I repeat, कल 2022 के क्वेश्चन पढ़ेंगे। लेकिन मैं आपसे एक बात जरूर कहना चाहूंगा इस क्वेश्चन को कराने से पहले कि इस समय हम क्या पढ़ रहे हैं। अपने इस बैच का नाम है बैच अर्जुना। बैच अर्जुना पढ़ रहे हैं। आज आप देख रहे हो बैच अर्जुना की क्लास नंबर 24।
इन 24 क्लास में मैं आपको यूनिट नंबर 5 करवा चुका हूं, पहले यूनिट नंबर 6 करवा चुका हूं, इसमें मैथ रीजनिंग करवा चुका हूं, इसमें लॉजिकल रीजनिंग करवा चुका हूं, अब यूनिट नंबर 7 में डीआई करवा रहा हूं। 3 यूनिट में कंप्लीट करवा चुका हूं। आज पढ़ा रहा हूं डीआई, डीआई की क्लास नंबर है 6 और वैसे बैच की क्लास नंबर है 24। आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरी Playlist मिल जाएगी, आपको ये सारी क्लास देखनी है। Paper 1 कंप्लीट हो जाएगा इसके अंदर, Paper 1 कंप्लीट हो जाएगा। मैथ, रीजनिंग, डीआई हर चीज मैं पढ़ाने वाला हूं, तो आप डेली आओगे तो समझ पाओगे। Playlist है इसकी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे मिल जाएगी। आप एक काम और करो, ये टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लेना सबके सब। इस टेलीग्राम चैनल पर मैं क्या लिंक डालता हूँ, क्लास होगी या नहीं होगी इसकी सूचना डालता हूँ, सारे नोट्स डालता हूँ, हर चीज आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिलती है। तो ये काम आप जरूर से कर लेना। और जब मैंने टेलीग्राम का लिंक लगाया, जब लगाया था सात हजार, चार हजार के आसपास सब्सक्राइबर थे, अब कम से कम दस हजार के आसपास लोगों ने मुझे इस टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लिया। अगर आप मुझे मैसेज वैसेज भी करना चाहते हैं तो टेली ये निम्नलिखित तालिका सत्र 2020-21 के दौरान विद्यालय में 5 विभिन्न क्रियाकलापों तैराकी, गायन, चित्रकारी, नृत्य, हस्तशिल्प विद्यार्थियों के नामांकन को दर्शाता है। विद्यालय में विभिन्न क्रियाकलापों में सत्रह सौ पचास, 1750 छात्रों सहित कुल 3000 विद्यार्थियों का नामांकन हुआ। तालिका में प्रदत्त आंकड़ों के आधार पर उत्तर दीजिए। देखो हमको यहां पर क्या दिख रहा है, टोटल, टोटल लोग कितने हैं, 3000 हैं। अब इन 3000 में से छात्राएं, 3000 में से छात्राएं कितनी हैं, 1750। अब 3000 में 1750 घटा लेंगे तो छात्रों की संख्या भी निकल कर आ जाएगी। भाई टोटल लोग कितने हैं, 3000, जिनमें छात्राएं कितनी हैं, 1750। आइए हम क्वेश्चनों को करने का यहां पर प्रयास करते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 सबसे पहले हम करेंगे तैराकी और चित्रकारी। तैराकी और चित्रकारी में संयुक्त रूप से कुल कितनी छात्राओं का नामांकन है। देखो ये है साथियों तैर, ये है क्रियाकलाप, ये है तैराकी, गायन, चित्रकारी, नृत्य। नामांकित विद्यार्थियों का प्रतिशत, ये प्रतिशत निकला है 3000 में से, जबकि छात्राएं कितनी हैं 1750, और 1750 का प्रतिशत ये रहा। बस सरल है, लेकिन थोड़ा सा हमको कंफ्यूजन करने के लिए थोड़ा सा क्वेश्चनों को घुमा दिया है।
चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए गाइज एक बार सबके सब। क्या कह रहा है क्वेश्चन, तैराकी और चित्रकारी। ये तैराकी है, ये चित्रकारी में कुल कितनी छात्राओं का नामांकन हुआ। ये जो टोटल छात्रा है ना, इसमें चौदह परसेंट और इसमें सोलह परसेंट, तो टोटल छात्राओं का क्या प्रतिशत है वो हमको यहां पर निकाल लेना है। देखो यार कुल छात्रा कितनी है यहां पर, यहां निकालने का सीधा छात्र है, कुल छात्राएं सत्रह सौ पचास और यहां पर तैराकी की और चित्रकारी की बात की गई है, तो तैराकी में कितने हैं चौदह परसेंट और चित्रकारी में कितने हैं सोलह परसेंट। तो इन दोनों को हम जोड़ देंगे क्योंकि इन दोनों का ही प्रतिशत हमसे पूछा गया है। तो तैराकी, हाँ हाँ बेटा अभी अच्छी ठीक है, थोड़ी देर बाद मंगा लो तो।
भी नहीं है वो।
अच्छा, तैराकी और चित्रकारी कितना हो गया साथियों, चौदह प्लस सोलह, सोलह और चार, इनको जोड़ देंगे हम। यहां ऐसा करते हैं, सोलह प्लस चौदह बराबर कितना हो गया साथियों, तीस हो गए नहीं, तीस प्रतिशत। अब हमको क्या निकालना है, सत्रह सौ पचास का तीस परसेंट निकालना है। भाई टोटल छात्र सत्रह सौ पचास हैं छात्राएं, अब तीस परसेंट तैराकी और चित्रकारी में है, तो तीस परसेंट का हमको नंबर बनाना है, बस सीधी सी बात है। तो यहां पर क्या क्वेश्चन बनेगा, यहां पर क्वेश्चन बनेगा, इधर देखिए, सत्रह सौ पचास का तीस प्रतिशत क्या होता है, सत्रह सौ पचास का तीस प्रतिशत क्या होता है। मैंने आपको ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करना सिखा रखा है। सबसे पहली संख्या को सबसे पहले लिखेंगे सत्रह सौ पचास, का का मतलब होता है गुणा, गुणा कर देंगे, अगली संख्या को ज्यों का त्यों उतार देंगे तीस, और यह प्रतिशत का भाग दे देंगे।
काट लेते हैं, इस जीरो से इस जीरो को काट लेंगे, इस जीरो से इस जीरो को काट लेंगे, तो क्या हो गया साथियों हमारी संख्या एक सौ पिचहत्तर गुणा में तीन। अब बता पर बताओ एक सौ पिचहत्तर गुणा अगर हम तीन कर देंगे तो हमारा यहां पर सही आंसर क्या आ जाएगा साथियों बताइए? आएगा 525। क्या आ जाएगा? 525 आंसर आ जाएगा। अब बताओ कितना सरल सवाल था, 2022 में पूछा गया है जून वाली एग्जाम में। कितना सरल सवाल था, सिर्फ दिमाग घुमाने के लिए थोड़ा सा इधर उधर कर दिया, जबकि क्वेश्चन बहुत ज्यादा सरल था। अब आप देख लीजिए कोई दिक्कत है इस क्वेश्चन को करने में? सिर्फ हमसे प्रतिशत निकालना आना चाहिए हमको। देखो प्रतिशत दो तरीके से निकाले जाते हैं। आपके सामने कई बार दो प्रकार की संख्याएं आ जाती होंगी, मैं आपको बतला देता हूं। कई बार दो प्रकार की संख्याएं आ जाती होंगी प्रतिशत निकालते समय। एक जैसे कि अभी हमने निकाला टाइप वन, टाइप वन में क्या आता है क्वेश्चन आता है जैसे 1750 का, 1750 का मान लो 40% क्या होगा। एक सवाल तो ये बन गया। टाइप टू, टाइप टू में क्या होता है, एक संख्या लिखी रहती है, संख्या कैसे लिख देते हैं, मान लो ऐसे लिख देते हैं 1750 और यहां पर डॉट लिख देते हैं और उसके बाद में 40, 1750 40 का कितना प्रतिशत है। आप लोग ना इन कंफ्यूजन हो जाते हो प्रतिशत निकालने में कि भी किस प्रकार से हमको प्रतिशत निकालना चाहिए, है ना, आप थोड़ा कंफ्यूजन हो जाते हो। तो मैं आपको बतला देता हूं कि संख्या कैसे जमेगी। अगर इस प्रकार की संख्या कोई आ गई, जैसे कोई संख्या बीच में का प्लस संख्या इस प्रकार से कुछ आ गया, तो नियम क्या कहता है इस चीज को समझो। नियम कुछ भी नहीं है, आप तो सबसे पहले पहले वाली संख्या को पहले लिख दो। शुरुआत की जो संख्या को हमने शुरू में लिख दिया 1750, ये का है ना, इसका मतलब होता है गुणा, तो कर दिया गुणा। फिर अगली संख्या को बराबर से लिख दो, लिख दिया। प्रतिशत का मतलब होता है भाग, तो हमने क्या किया, भाग दे दिया 100 का। एक संख्या तो इनकी संख्या तो इस प्रकार से जमती है, इनकी संख्या क्या है साथियों, इस प्रकार से जमती है।
जबकि ये संख्या कैसे जमेगी, नियम क्या कहता है लल्लन टॉप गुरुजी का कि पहली संख्या को पहले ऊपर लिखेंगे, सबसे पहले 1750 ही लिखेंगे, लेकिन का होता तो गुणा हो जाता, लेकिन यह का नहीं है तो ये जो 40 है ना इसके नीचे आ जाएगा, और फिर का हो गया यहां पर गुणा, और फिर प्रतिशत कर दिया हमने 100। ये दोनों संख्या इस तरीके से जमेंगी। थोड़ा अपना दिमाग में इसको बिठा लो एक बार, ताकि बार बार आपको प्रतिशत निकालने में कंफ्यूजन ना हो। मैंने ऑलरेडी प्रतिशत की पूरी प्रश्नावली पढ़ा रखी है, अगर वो आपने नहीं देखी है तो इसको देख लो, नहीं तो मैंने आपको हर चीज समझा रखी है। वहां पर संख्या जमाना आपको आना चाहिए। यहां पर क्या है कि 1750 40 का कितने प्रतिशत है, और यहां पर लिख रहा है कि 1750 का 40 इसका ये कितना प्रतिशत है, और यहां पर लिख रखा है कि इसका ये कितना प्रतिशत है। 1750 40 का, सुनो 1750 40 का, यानी कि इसका ये कितने प्रतिशत है, और यहां पर लिख रखा है 1750 का ये कितना प्रतिशत। अब बताओ, आप आगे कभी तो गड़बड़ नहीं करोगे ना इस प्रतिशत को निकालने में, ठीक है। इस तरीके से हमको ये करना है, और हमने बहुत ही आसान तरीके से इस क्वेश्चन को यहां पर सॉल्व कर लिया है, जो आया है हमारा जून 2022 में। बोलो, डीआई पढ़कर मजा आ रहा है? केवल दो, आज की और कल की। कल मैं डीआई को कंप्लीट कर दूंगा, कल मैं डीआई को कंप्लीट कर दूंगा, ध्यान रहे, कल डीआई को कंप्लीट कर दूंगा। रिसर्च स्टार्ट करने वाला हूं, और सुबह 10 बजे जेआरएफ भंडारे में टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ाने वाला हूं। सुबह 10 बजे जो मैंने आपको तरीका बताया ना जेआरएफ भंडारे का, उसमें आपको पढ़ाने वाला हूं रिसर्च एप्टीट्यूड, ठीक है, टीचिंग एप्टीट्यूड। सर जी सेकंड वाले टाइप को काटना बता दो, बस इजी है बेटा, आ जाओ। इसको काटना की संख्या जमा दी हमने, इस जीरो से हमको कोई भी एक जीरो काट देनी है। इस जीरो से मान लो हमने इस जीरो को काट दिया, अब चार का चार से काट देंगे, चार को काट दिया दो से, इसको काट दिए हो गया पचास, फिर हम इसको दो से काट देंगे, ये हो गया पच्चीस। अब हमारे पास संख्या क्या था उसकी, एक सौ पिचहत्तर इंटू पच्चीस, ये लो, इसको काट दो बस ये हो जाएगा। और इसको काटने के लिए क्या करेंगे, इसको काटने के लिए इस जीरो से इस जीरो को, इस जीरो से इस जीरो को एक सौ पिचहत्तर गुणा चार कर देंगे, एक सौ पिचहत्तर इंटू चार, आंसर आ जाएगा।
ठीक है, अब ये क्वेश्चन में कोई समस्या हो तो बोलिए, और मैं देख लेता हूं कितने लोगों ने वीडियो लाइक किया है। बिल्कुल ढीठ ही बैठे हो आप तो, ढीठ ढीठ बने बैठे रहते हो, ढीठ। हम्म सर पॉलिटिकल साइंस की क्लास कहाँ है? यार इस चैनल पर तो नहीं होती, लेकिन अनअकैडमी पर होते हैं पॉलिटिकल साइंस क्लास, तुम ज्वाइन कर लो। फीस वीस लगती है वहां पे यार, अगर तुम फीस पे करने में सक्षम हो तो जरूर से ज्वाइन करो। एक डिस्काउंट कोड मैं आपको बता दूंगा थोड़ी देर बाद में। आइए अगले क्वेश्चन को करते हैं। ये है साथियों क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन को हम साथियों यहां पर आपके लिए लेकर आए। क्वेश्चन नंबर नाइन करिए, क्वेश्चन नंबर नाइन करिए। नृत्य में नामांकित छात्राओं की संख्या, नृत्य में नृत्य में नामांकित छात्राओं की संख्या विद्यालय के विद्यार्थियों की कुल संख्या का कितने प्रतिशत है, दहाई आंकड़ों में पूर्णांक बनाने पर। अब करिए इसको, देखो टोटल बच्चे कितने, तीन हजार है। इधर देखिए टोटल स्टूडेंट कितने, कुल स्टूडेंट कितने, तीन हजार हैं। इन तीन हजार में से सत्रह सौ पिचहत्तर लड़कियां हैं। अब यहां ने पूछा कि जो नृत्य वाले जो लोग हैं ना, वो टोटल में कितने हैं, छात्रा टोटल में से छात्राएं कितनी हैं। कुछ लोगों ने सही आंसर दिया है, वेरी गुड। सारे नोट्स आपको प्रैक्टिस करने के लिए Dr Lokesh Bali Telegram channel पर मिलेंगे। सारे नोट्स आपको Dr Lokesh Bali Telegram channel पर मिलेंगे, ठीक है। आइए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखो क्वेश्चन में कितने, तीन बीस प्रतिशत हैं, तो तीन हजार का बीस प्रतिशत निकालना है हमको। तो सबसे पहले तो टोटल छात्र कितने, तीन हजार हैं, तीन हजार का बीस प्रतिशत क्या हो गया, तो हम लिख देंगे तीन हजार का ट्वेंटी परसेंट क्या होगा। ये आंसर बन गया हमारा। सबसे पहले तीन हजार लिख देंगे हम ऊपर, यहां पर पहली संख्या तीन हजार, का का मतलब गुणा, ट्वेंटी का मतलब ट्वेंटी बटे सौ।
इन दो जीरो से काट देंगे इन दो जीरो को, और ये हो गया तीन दूनी छह और बच गया दो। क्या हो गया साथियों यहां पर तीन दूनी छह और यहां पर बच गया सत्रह सौ पचास। अरे मैं मैं बेहद क्षमा चाहता हूं, टोटल में निकाला, अभी हमको यहां से निकालना है, सत्रह सौ पचास से निकालेंगे। रुकिए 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 रुकिए, सत्रह सौ पचास का बीस परसेंट निकालेंगे। एक बार हम लड़, लड़की और लड़कियों का निकालेंगे ना, हम तो लड़कियों का पूछा है हमसे, हमसे पूछा है छात्राओं का, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया। सत्रह सौ पचास, तो सत्रह सौ पचास को हम निकालेंगे। सबसे पहले यहां पर सत्रह सौ पचास लिखेंगे का ट्वेंटी प्रतिशत क्या होगा, सत्रह सौ पचास को सबसे पहले लिखेंगे, का का मतलब गुणा, नीचे ऊपर लिख दें बीस, फिर लिख देंगे सौ। इस जीरो से इस जीरो, इस जीरो से इस जीरो, पिचहत्तर गुणा कितने हो गए साथियों, तीन सौ पचास। कितने हो गए, पिचहत्तर गुणा दो किया तो एक सौ पिचहत्तर गुणा दो किया तो तीन सौ पचास हमारे यहां पर होगी। तो यानी लड़कियों में कितनी है, तीन सौ पचास है। इधर देखिए, लड़कियों में नृत्य करने वालों की संख्या कितनी है, तीन सौ पचास है। लड़कियों में नृत्य करने वालों की संख्या कितनी है, तीन सौ पचास है। अब यहां पर हमसे पूछा है टोटल बच्चों का, टोटल बच्चों का पूछा है, तो तीन सौ पचास तीन हजार का कितना हो जाएगा। यहां पर इसको मैं थोड़ा छोटा छोटा लिख दूं ताकि पूरा क्वेश्चन आपको समझ लग जाए। यहां पर टू पूरा लिख दूं, सत्रह सौ पचास इंटू बीस बटे सौ। इस जीरो से इस जीरो को काट देंगे, इस जीरो से इस जीरो काटेंगे, इसके इसके बाद में आ गया साथियों, इसको हो गया तीन सौ पचास। अब तीन सौ पचास क्या है, छात्राओं की संख्या। लेकिन यहां पर हमको क्या करना है, तीन हजार में से निकालना है। क्या निकालना है हमको, यहां पर तीन हजार में से साथियों इसको निकालना है तीन सौ पचास को। तो आगे क्या बन गया, तीन सौ पचास तीन हजार का कितने प्रतिशत है। इस चीज को समझ गए हो आप, ये ये कहां से आया है, ये कहां से आया है, इस चीज को समझ गए हो क्या भाई? हमने सबसे पहले क्या किया कि टोटल छात्राओं की संख्या सत्रह सौ पचास है, सत्रह सौ पचास का बीस परसेंट निकाल लिया तो हमारे पास कितना हो गया, तीन सौ पचास हो गया। अब हमने क्या कि लड़कियों की संख्या पता लगी, लड़कियों की संख्या तीन तीन सौ पचास है, पर तीन हजार का कितना प्रतिशत है, तो हमने किया कि तीन सौ पचास तीन हजार का कितने प्रतिशत है। तो सबसे पहले हमने, जैसे कि मैंने आपको समझाया, सबसे पहले तीन सौ पचास आ जाएगा, उसके नीचे तीन हजार आ जाएगा और गुणा में सौ आ जाएगा। इन दो जीरो से हमने इन दो जीरो को काट दिया, इस एक जीरो से हमने इस एक जीरो को काट दिया। आगे देते हैं साथियों तीन का भाग पांच में, तीन एकम तीन, तीन दून छह, तीन तीन नौ, तीन तीन ग्यारह, ये गया तीन एकम तीन एक बार गया है ना, और तीन तीन और तीन चौक बारह, तीन पंजो पंद्रह, तीन एकम तीन और तीन एकम तीन, बच गए दो। ग्यारह पॉइंट कुछ आंसर आ रहे हैं साथियों, क्या है? ग्यारह पॉइंट कुछ आंसर आ रहे हैं इसके, ग्यारह पॉइंट कुछ आंसर आ रहे हैं। क्या ये बात समझ लग गई आपको कि कैसे ये आंसर आया है? क्या ये समझ लग गई क्या? कितना सरल क्वेश्चन था ये, क्या आपको समझ लग गया ये क्वेश्चन हमने कैसे किया है? मैं कमेंट देख लेता हूं। हाँ सी आंसर है। अब बताओ समझ लग गया क्या? क्वेश्चन नंबर सिक्स कीजिए साथियों। विद्यालय में छात्रों का प्रतिशत कितना है? विद्यालय में छात्रों का प्रतिशत कितना है? ध्यान रहे टोटल छात्र हैं तीन हजार, तीन हजार में से सत्रह सौ पचास है छात्राएं, तो माइनस कर लो, बाकी छात्र बचेंगे, उनका प्रतिशत निकालो। चलो करो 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 करो, come on come on come on. उसका टाइम चेंज नहीं कर सकता, मैंने दस बजे ही कर दिया है उसका टाइम, उसका टाइम बिल्कुल दस बजे ही रहेगा, उसका कोई बदलाव नहीं है उसके टाइम में। करिए क्वेश्चन को। जोरों में कुलाए हैं, ध्यान से करिए, मैं सामने से हट चुका हूं। मैंने पहले ही कह दिया कि तीन हजार टोटल छात्र हैं, सत्रह सौ पचास छात्रा हैं, तो तीन हजार में से सत्रह सौ पचास निकाल दो, बच जाएंगे छात्र। छात्र जितने बचेंगे उनका आप प्रतिशत निकाल लो, तीन हजार में से काम बन जाएगा। तीन हजार का प्रतिशत निकाल लो। हो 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 हो, हाँ, कौन सा क्लास? हम्म, यार कुछ ना मेरे पास में।
सब लोगों ने बयालीस प्रतिशत का आंसर दिया है। अधिकतर लोगों ने क्या कहा है कि सर बयालीस प्रतिशत यहां पर सही आंसर है। यार कैसा लग रहा है आप लोगों को? अरे ज्ञानी हो गए आप तो, मैथ सीख गए, लॉजिकल रीजनिंग सीख गए और अब DI भी सीख चुके हो। मैं पहले दिन को याद करता हूं, आज DI की क्लास सातवें नंबर की क्लास है। मैं पहले दिन को याद करता हूं कि जैसे ही मैंने कहा DI पढ़ाऊंगा, आप लोग डर गए थे यार, सर DI नहीं आता हमसे, है ना। पहला क्वेश्चन किसी से भी नहीं हुआ था और आज देखो आप में से नब्बे प्रतिशत लोगों ने जो डेली क्लास में आते हैं ना, सबने सॉल्व कर दिया। ये होती है ताकत दोस्ती की, आपकी और मेरी, ये है ताकत। मजा आ गया ना? सही आंसर इसका बयालीस परसेंट और सब लोगों ने सही निकाला, एकदम करेक्ट। देखो मैं अपने बारे में बतला दूं, मैं खुद कई बार जेआरएफ क्वालिफाई हूं, देश की सबसे बड़ी विश्वविद्यालय से मैंने पीएचडी किया है। आपको सब पता है मेरे बारे में। दुनिया भर के आर्टिकल नेशनल और इंटरनेशनल जर्नल में प्रकाशित होते रहते हैं। कॉलेज यूनिवर्सिटियों में पढ़ाने का अनुभव है। ऑनलाइन संस्थाओं के साथ जुड़ा हूं, काफी दिन से यहाँ पढ़ा रहा हूं। अब इस क्वेश्चन को हम समझने का प्रयास करते हैं। इस क्वेश्चन को अब हम समझ लेते हैं। सिंपल है। कुल छात्र कितने हैं? कुल छात्र तीन हजार, ठीक है ना। कुल छात्र कितने? तीन हजार। छात्राएं कितनी हैं? सत्रह सौ पचास। छात्र कितने हैं? इनको माइनस कर देंगे हम, बारह सौ पचास। तीन हजार में से सत्रह सौ पचास अगर हम माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा? बारह सौ पचास। छात्रों की संख्या कितनी आ जाएगी? बारह सौ पचास। अब टोटल छात्र हमारे पास कितने हैं? बारह सौ पचास हैं। अब तीन हजार में बारह सौ परसेंट, बारह सौ पचास कितने प्रतिशत हैं? अब तीन हजार के आ, ये बारह प्रतिशत कितने प्रतिशत है? तो बारह सौ पचास ये बन जाएगा बारह सौ पचास तीन हजार का कितने प्रतिशत है? मैंने सबसे पहले पहली संख्या ऊपर लिखवाने के लिए कहा था आपसे, इस संख्या को हम सबसे पहले ऊपर लिखेंगे 1250, भाग दे देंगे 3000 का, गुणा कर देंगे 100 से। इस दो जीरो से इस दो जीरो को काट दिया, इस एक जीरो से इस एक जीरो को काट दिया। अब आगे हमारे सामने 125 बटे तीन, अब 125 और 103 को भाग देंगे तो लगभग 41 पॉइंट कुछ आंसर आएगा, जो 42% के आसपास है। भाग देकर देख लो, आसान क्वेश्चन है, आसान। 2022 में आया है क्वेश्चन और बिल्कुल क्या है साथियों, आसान क्वेश्चन। अब बताओ मजा आ रहा कि नहीं आ रहा? अब बताओ मजा आ रहा कि नहीं आ रहा आप लोगों को? ए भाई साहब बोलिए, वीडियो लाइक किया कि नहीं किया आप लोगों ने आज? हाँ भाई, 3 टाइम जेआरएफ क्वालिफाइड हूं, दिखा देता हूं सर्टिफिकेट्स। आप तो मानते, आपको नए बच्चों को पता नहीं है ना, जैसे कुछ लोग नए आए होंगे। देखो भाई साहब ये है, ये तो मेरा पीएचडी का थीसिस है, ये जो आपको दिख रहा है वो, और ये मेरी फोटो दिख रही है आपको, ये मेरे नेट जेआरएफ के सर्टिफिकेट्स हैं, और ये मेरा पीएचडी का थीसिस है। और पढ़ने पढ़ाने के फोटो मिल जाएंगे आपको, यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ाते हुए का फोटो दिखा दूँ, और दुनिया भर के आर्टिकल आप Dr Lokesh Bali के नाम से सर्च कर लो, दुनिया भर के आर्टिकल्स मिल जाएंगे आपको। तो ये एग्जाम को पास करना बहुत बाएं हाथ का खेल है। अगर आप ढंग से सही दिशा में चलो तो बहुत सटीक तरीके से आप इस एग्जाम को पास कर सकते हैं। आपने देखा होगा आने के, आपने देखा होगा यूट्यूब पर बहुत से लोग ऐसे भी पढ़ा रहे होंगे जिनको खुद की नेट एग्जाम पास नहीं हुई है, ऐसे भी लोग पढ़ाते होंगे। और कुछ लोग ऐसे पढ़ाते होंगे जो अनुभवशील हैं। तो अनुभवशील व्यक्तियों को क्या कि केवल एक चीज का मालूम नहीं होता है, हर चीज का मालूम है। जैसे कि आप कभी भी पीएचडी करोगे, प्रपोजल बनाओगे, तो मैं आपको पीएचडी प्रपोजल हर चीज में हेल्प करूंगा, क्योंकि ये मैंने लाइफ जिया है। डीआई कितने मार्क्स का आता है? हर यूनिट 10 नंबर का आता है। आपका पीएचडी किस पर है? मैंने इंडियन नेशनलिज्म पर काम किया है। ये जो मेरा पीएचडी का जो टॉपिक है वो था इंडियन नेशनलिज्म, इंडियन नेशनलिज्म, भारतीय राष्ट्रवाद पर मैंने पीएचडी किया। इंडियन नेशनलिज्म पर मेरा काम है। मेरे बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जो अलग-अलग चीजों में आते रहते हैं। इंडियन नेशनलिज्म पर काम किया है मैंने। और बताओ, अब मैं सवालों के जवाब दूंगा, फिर अगला क्वेश्चन 7 नंबर का करवाऊंगा।
अब मैं आपके सवालों के जवाब दे देता हूं, आपके मन में जो भाव चल रहे हैं वो एक बार मुझे बतला दीजिए। सरिता मीना कह रही कि सर आपकी क्लास का पता नहीं चल पाया, आज होगी या नहीं होगी। गलत बात बेटा, आप लोग ना बड़े लापरवाह हो यार। मैंने कैसे नहीं पता चला आपको बेटा, ऐसा कैसे कह सकते हो आप? ए भाई, ये रहा अपना Telegram channel doctor Lokesh Bali, ये टेलीग्राम चैनल रहा। और इस टेलीग्राम में देखो मैंने लिंक डाल रखी है। आज आज कितनी तारीख है? आज चौदह तारीख है ना, ये डाल रखी। आज इस कुछ स्पेशल होने वाला है। ये देखो एक हजार सतहत्तर लोगों ने इस वीडियो को देख भी लिया है। ये डाल रखी लिंक, आप ऐसे कैसे कह सकते हो कि नहीं डाल रखी? ये डाल रखी लिंक, आप प्ले कर लो, देख आज की क्लास चलती हुई मिलेगी आपको। आज प्ले कर लो, आपकी आज की क्लास आपको चलती हुई मिल जाएगी।
मिलिंद रोज ऐसा क्या है आपके ब्रेकफास्ट में? अरे गलत सवाल।
ऐड निकल जाने देते हैं, ऐड के सामने खड़ा हो जाता हूँ। आजकल पता नहीं ऐड भी ऊट पटांग कैसे ही आ जाते हैं यार भाई, यूट्यूब पर किसी भी तरीके का ऊट पटांग ऐड आ जाता है। खड़ा हूं, आगे रुक जाओ, क्लास की क्लास में अश्लीलता फैल सकती है भाई, कुछ मत दिखना पीछे से। ऐड भी आजकल ऐसे आते हैं यार, स्किप कर दिया ऐड। ये चल रहा हमारी अब क्लास, ये चल रही, ये चल रही तो क्लास लिंक डाली थी भाई यार, ऐसे कैसे हो सकती लिंक नहीं डाली। एक काम करना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आ, मैंने ऑलरेडी पूरे Playlist दे रखी है, तो Playlist की लिंक डाल रखी है, टेलीग्राम की लिंक भी डाल रखी है। ये काम आप एक बार जरूर से कर लेना। क्वेश्चन नंबर सात कर लेते हैं। छठा क्वेश्चन उतार लिया होगा आपने, उम्मीद है। चलिए क्वेश्चन नंबर सात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात करिए, गायन और हस्तशिल्प में संयुक्त रूप से कितने छात्र नामांकित हैं? हमसे यहां पर पूछा है, छात्रों की संख्या पूछी है। कहां पर? गायन और हस्तशिल्प में। सबसे पहले गायन में कितने हैं और हस्तशिल्प में कितने हैं, ये देखो आप एक बार खुद करने की कोशिश करो क्वेश्चन को पढ़कर। छात्रा नहीं का छात्र कहा है, इनको जोड़ना है, इनको, ये रे छात्र, ये विद्यार्थी, दोनों चीज जुड़ेंगे आपको, ये जोड़ने हैं। गायन और हस्तशिल्प में कितने लोगों लोगों ने पार्टिसिपेट किया है? गृह कार्य के रूप में दे दें, चलो ठीक है। एक बच्चा कह रहा है कि सर इसको गृह कार्य के रूप में दे दो, चलो दे दो। स्क्रीनशॉट ले लो, इसको गृह कार्य के रूप में ले लो, नहीं होगा तो कल मैं समझा दूंगा। इसको गृह कार्य के रूप में ले लो, चलो ले लो, होमवर्क है ये।
होमवर्क है, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वैसे मैं आंसर लिख रहा हूं इसका, आंसर मैं बता रहा हूं इसका, कल ही बताऊं आंसर, ठीक है कल ही आंसर बताऊंगा, आप लोग इसको एक बार पढ़ लो। आज मैं आपके सवालों के जवाब देने वाला हूं। मैं यार एक बार रुको यार, थोड़ा सा मैं एक दूसरा कप चेंज कर लूं, है ना, कप चेंज कर लूं, फिर हम लंबी बात करेंगे आज। और रुके रहो, मैं आ रहा हूं।
गेंदबाजी तो अच्छी नहीं अभी।
इसमें क्या है, सांप है। चलिए महाराज, अब मैं आपके कमेंट्स देखना शुरू कर देता हूं। वीडियो लाइक तो कर ही दिया होगा आपने। ओके, अब आपके सवालों का जवाब दूंगा। सर यूट्यूब पर भी डाल दीजिएगा सेकंड क्लास का। सेकंड क्लास यूट्यूब पर नहीं होगी, वो अलग जगह होगी, मैंने आपको बता दिया है। चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब करो। इस समय ये वाली क्लास हमारी लाइव चल रही है। इस क्लास के अगर आप करो, इस क्लास के अगर फर्स्ट कमेंट में देखोगे, आपको फर्स्ट कमेंट में लिख रखा है DI ऑल नोट्स। अगर आप इस पर क्लिक करोगे, इस लिंक पर क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक आपके सामने टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। जैसे ही आप टेलीग्राम चैनल को ओपन करोगे, ऑटोमेटिक उसी जगह पहुंच जाएगा जिस जगह हमारे नोट्स हैं। यहां पर साथियों DI के ऑल नोट्स हैं, इंडियन लॉजिक के नोट्स हैं, सारे मैंने यहां पर नोट्स लगा दिए हैं। आज मैंने पूरी इंडियन लॉजिक की नोट्स लगा दिए, पूरे DI के नोट्स लगा दिए, मैथ के नोट्स लगा दिए। अब आपको नोट्स से संबंधित शिकायत नहीं रहेगी। जो एक दो क्लास में छूटे थे सब जगह मैंने अपडेट कर दिया। बस आप तो Dr Lokesh Bali Telegram channel को जाकर एक बार ज्वाइन कर लो, यहां पर हर चीज के नोट्स आपको मिल जाएंगे बड़े भाइयों।
चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। जैसे कि आप सभी को पता है, हम पढ़ रहे हैं साथियों DI, और एग्जाम तक दो क्लास डेली रहेंगी। ये सूचना मैंने आपको दे दी, बाद में जाके एक्सप्लेन करता हूं। ये सारा सिलेबस है, इस सिलेबस को हमने लगभग कंप्लीट कर लिया है। अब बताइए, किसी को DI में समस्या है क्या? फिर बढ़ूंगा आगे। पहले मैं आप लोगों के कमेंट्स देखूंगा आज, क्योंकि DI की अंतिम क्लास है इसीलिए। किसी को DI में कोई समस्या है? किसी को थोड़ी सी समस्या है तो बोलो। हाय दिव्या, स्वागत है। शुभ संध्या कुलदीप। चलिए तो आज मैं आपको कुछ क्वेश्चन करवाता हूं, उन सब क्वेश्चंस को करने का हम लोग प्रयास करेंगे। रिवीजन करवा रहा हूं आपको साथियों। हाँ भाई, ओ ओ दोस्तों, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा ना अभी तक, नहीं किया? Dr Lokesh Bali लिख के सर्च कर लो और इंस्टाग्राम। चलिए भाई साहब, कुछ अब तक मैंने क्या क्या करवा दिया, मैं ये चीज समझाने का आपको प्रयास करता हूं। देखो कितने कितने टाइप के क्वेश्चन करवा दिए। इस टाइप के क्वेश्चन करवा दिए मैंने आप लोगों को, इस टाइप के क्वेश्चन करवा दिए मैंने आप लोगों को, इस टाइप के क्वेश्चन करवा दिए मैंने आप लोगों को, और इस टाइप के क्वेश्चन भी करवा दिए मैंने आप लोगों को। चार टाइप के क्वेश्चन ही हमारे एग्जाम में आते हैं और मैंने चारों टाइप के क्वेश्चन आपको करवा दिए हैं। अब मैं आपको रिवीजन करवाता हूं क्वेश्चंस का। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आप करो और मैं इसका रिवीजन कराऊंगा। नोट्स मिल गए आपको सारे आंसर के साथ, सारे नोट्स मैंने आंसर के साथ कर दिए हैं। क्या बात है एस आर सिंह, स्वागत है अंजू ठाकुर। देखो आज लास्ट क्लास है DI की, कल से हम दूसरा यूनिट शुरू करने वाले हैं। सिनेमा घर ए पर फिल्म टी की बिक्री की गई टिकटों की संख्या का प्रतिशत सिनेमाघर ए पर फिल्म पी की बिक्री गई टिकटों की संख्या की तुलना में कितना था? यह क्वेश्चन मैंने करवाया है, बट मैं चाहता हूं कि आप रिवीजन करो। नोट्स मिल रहे हैं। मोहित यादव की पहली क्लास है, स्वागत है भाई बैच अर्जुना में।
सही आंसर है साथियों इसमें 200%। कितने लोगों ने सही आंसर कर दिया? 200% इसका सही आंसर होने वाला है। वेरी गुड। कैसे किया है समझाऊं या ऑलरेडी समझ चुके हो? पहले करवाया था क्वेश्चन। चलो एक काम करते हैं, रिवीजन नहीं करते हैं, कुछ नए क्वेश्चन करते हैं ताकि आपको भी इंटरेस्ट बना रहे, आपका भी इंटरेस्ट बना रहे, कुछ नए क्वेश्चन कर लेते हैं, है ना? क्योंकि आप सोचोगे सर पुराने क्वेश्चन ही करवा रहे हो। चलो कुछ नए क्वेश्चन कर लेते हैं ताकि आप लोगों का भी इंटरेस्ट बना रहे। हाँ, ये क्वेश्चन कीजिए साथियों, ये कीजिए आप। दिख रहा है आपको? दिख रहा है क्या ये क्वेश्चन? चलिए ये क्वेश्चन करते हैं। दिख रहा है क्या? थोड़ा कम दिख रहा होगा, धुंधला दिख रहा होगा, लेकिन देखने का प्रयास करो। थोड़ा नए क्वेश्चन ही करते हैं, पुराने क्वेश्चनों क्या घास काटेंगे पुराने क्वेश्चनों में। चलिए एक बार पढ़िए, मैं आ रहा हूं जब तक। आ गया हूं साथियों आपके सामने ये सवाल लेकर। अब ध्यान से समझ लेते हैं क्वेश्चन में क्या लिख रखा है। क्वेश्चन में क्या है, कुछ तो विद्यार्थी हैं, ये वाले विद्यार्थी हैं, ये है सब्जेक्ट गणित, रसायन शास्त्र, भौतिकी, भूगोल, इतिहास, कंप्यूटर साइंस। और इनमें से देखो रसायन मैथ का पेपर हुआ था 150 का, 130 का, 120 का, लेकिन आयुष के आए थे 90, अमन के 100, सजल के 30। यहां पर साथियों टोटल इस तरीके से यहां पर दे रखा है कि अलग-अलग सब्जेक्ट में से कितने में से कितने नंबर यहां पर आए हैं। ठीक है, क्लियर नहीं दिख रहा यार, ये बात तो है, क्लियर तो खैर आपको नहीं दिख रहा होगा यार, मैं समझ सकता हूं क्लियर आपको नहीं दिख सकता। अब देखो, देखें अब क्लियर दिख रहा है क्या? अब मैं अंधेरे में आ जाऊंगा, अब देखो, देख क्लियर दिख रहा है क्या? रुको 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 रुको, हम्म, आप ऐसा करो, बड़ा दिख, बड़ा कर लो फोन को, ऐसे टेढ़ा कर लो, लाइट बंद कर दी तब भी वैसा ही दिख रहा है, उससे फर्क नहीं पड़ा। क्वेश्चन मैं आपको बतला देता हूं, आइए। निम्नलिखित में से कुल, निम्नलिखित में से किसने कुल सबसे अधिक अंक प्राप्त किए? निम्नलिखित में से किसने कुल सबसे अधिक अंक प्राप्त किए? यहां पर सबसे अधिक अंक किसको प्राप्त हुए हैं, आपको उसका जवाब देना है। सही आंसर है साथियों यहां पर डी, मुस्कान। अरे यार भाई ध्यान से देखो, टोटल अंकों का हमको यहां पर जोड़ कर लेना है। ये आयुष है, हमको आयुष के एक बार हमको आयुष के अंकों को जोड़ लेना है। यहां पर क्या आयुष के अंकों को जोड़ेंगे हम, सबको के सबों के अंकों के अगर जोड़ेंगे ना तो सबसे ज्यादा मुस्कान के अंक आए हैं। सबके ज्यादा कितने आए हैं? चार सौ पैंसठ मुस्कान के अंक आए हैं। वेरी गुड। अगर हम सबको जोड़ लेंगे तो सरल सवाल है, बिल्कुल कुछ भी एक्स्ट्रा चीजें नहीं है। हमसे पूछा गया कि ऐसा कौन सा स्टूडेंट है जिसके सबसे ज्यादा नंबर आए हैं, तो हम ये जैसे मुस्कान के इन सब नंबरों को जोड़ेंगे ना तो सबसे ज्यादा नंबर मुस्कान के आए हुए हैं। डी आंसर सही है, ये आप कर लेना पर्सनली। निम्नलिखित में से किसने भौतिकी, रसायन, गणित में सबसे अधिक अंक प्राप्त किए हैं? निम्नलिखित में से किसने भौतिकी, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ में सबसे अधिक अंक प्रदान किए हैं? अब आपको सारे लोगों का जोड़ना पड़ेगा, गणित का, रसायन शास्त्र का और भौतिकी का। ये क्वेश्चन बहुत सरल है, बस आपको थोड़ा सा जोड़ घटाना है, जोड़ना घटाना आपको यहां पर है। इसको बदल देता हूं क्वेश्चन को, इन क्वेश्चनों को बदल देता हूं, दूसरा क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि यहां जोड़ना घटाना जोड़ना घटाना है। सही आंसर है साथियों यहां पर बी, बी के सबसे अच्छे नंबर आए हैं।
ये साथियों आपके सामने एक चार्ट दे रखा है, इस चार्ट को समझना है और अब आंसर करना है। क्या है? नीचे दिए गए हिस्टोग्राम से संबंधित क्वेश्चन है। नीचे दिए क्वेश्चन संख्या इतने निम्नलिखित दंड आरेख का अध्ययन कर दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। विभिन्न संस्थानों में अभी नियंत्रण में पांच भिन्न पाठ्यक्रमों पर विद्यार्थियों का दाखिला हमको यहाँ पर लेना है। तो ये तो संस्था है, है ना, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक एरी, कंप्यूटर एरा, ये अलग अलग टाइप के क्वेश्चन है। ये मैंने वैसे नोट्सों में आपको सारे लगा दिए हैं। करिए आप क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह करिए, क्वेश्चन ग्यारह करिए आप। कुछ दिख नहीं रहा, ऐसा कैसे हो सकता है? कल से हम लोग रिसर्च पढ़ने वाले हैं। आंसर दीजिए फटाफट से जोड़कर। संस्था सी में, संस्था सी में कंप्यूटर विज्ञान में नामांकित विद्यार्थियों की संख्या उसी पाठ्यक्रम में संस्था डी में नामांकित विद्यार्थियों की संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है? संस्था सी और संस्था डी, कंप्यूटर विज्ञान, तो कंप्यूटर विज्ञान ये रही व्हाइट वाली, तो यहां पर कंप्यूटर विज्ञान में कितने हैं? दो सौ अस्सी बच्चे, है ना, और यहां पर कंप्यूटर विज्ञान में कितने हैं? दो सौ बच्चे। अब इनका आप निकाल लीजिए प्रतिशत, कम मतलब दो सौ अस्सी, भाई दो सौ अस्सी में अस्सी का अंतर हुआ ना दोनों के बीच में, एक में है दो सौ।
करो।
हाँ माता,
क्लास कब तक है?
हम्म, माफ करना, इधर देखिए मैंने थोड़ा गड़बड़ कर दी। सी और डी से पूछा ना, सी के दो सौ हैं और ये डी के दो सौ पचास, तो हमको क्या करना है, दो सौ पचास माइनस दो सौ बराबर पचास का अंतर है। कितने का अंतर है इनके बीच में? इनके बीच में पचास का अंतर। तो पचास कितने में से निकालेंगे? दो सौ पचास में से। ये संख्या जमा लो। यार क्लियर नहीं दिख रहा ना, सही आंसर आएगा इसका बीस। इस जीरो से इस जीरो को काट देंगे, पच्चीस दूनी पचास, दो से काट देंगे, दस दूनी बीस, आंसर आएगा ए। पर मैं हटा रहा हूं इन क्वेश्चनों को यार, दिख नहीं रहा ना ये, दिक्कत तो यही है कि क्वेश्चन दिख नहीं रहा,
लाली बोतल की ढक्कन नहीं
पर दोनों है पर टक्कर नहीं
दोनों से के तीन चार
पर या को चलिए आप ये वाला क्वेश्चन करिए, ये तो दिख रहा है ना, ये क्वेश्चन तो दिख रहा है ना आप लोगों को, इसको करिए आप, ये दिख रहा है, आप गलती नहीं हो सकती। यहां पर क्या है साथियों, ये है क्लास, नीचे दी गई सावधानी पूर्वक पढ़ लीजिए, ये है क्लास छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये विद्यालयों का सिंबल है और ये है छात्रों की संख्या। आइए इसके आधार पर क्वेश्चन हम लोग करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 128, अब करिए तो दिख रहा है, करिए अब करिए। देखो ऐसा होता है यार, इस जब मैं डीआई के क्वेश्चन करवाने होते हैं ना, तो ये भी रखना पड़ता है और उसके साथ क्वेश्चन भी रखना पड़ता है। इसके चक्कर में फिर चलते चलते क्वालिटी में थोड़ा सा दिक्कत आ जाता है। अरे कोई बात नहीं भाई लोकेश, डेली देख यार, अच्छी बात है, टाइम से देखा करो। सही आंसर तो ध्यान से, सही आंसर है साथियों ये, ए यहां पर बिल्कुल सही आंसर है जो आप लोगों ने दे दिया है। कैसा लग रहा है मतलब, ए भाई कैसा महसूस हो रहा है क्वेश्चन करके? डीआई समझ गए हो आप लोग यार पूरी तरीके से, टेस्ट भी पास कर लोगे आप, मुझे पता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस करिए, हो गया, बहुत बढ़िया। अरे आप साफ दिखाई दे रहा, अब ये मत बोलो साफ नहीं दिखाई दे रहा, अब खूब साफ दिखाई दे रहा है, बस आप क्वेश्चन करिए। सभी विद्यालय ए बी सी में कक्षा आठ में प्रवेश लिए छात्रों के बीच का अनुपात क्या है? ये कक्षा आठ है और ये कक्षा ए बी सी है, अनुपात निकालो चलो। आंसर आना शुरू हो गया।
जानवी को दिखाई नहीं दे रहा है। अरे जानवी क्या करें, मैं चश्मा लगा लेता हूं। आज ही क्लास में मैंने जानवी चश्मा नहीं लगाया, इसलिए आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा है। जाओ, मेरे चश्मा लगाने से क्वालिटी बढ़ेगी। ये लो, मेरे चश्मा लगाने से क्वालिटी बढ़ जाएगी। अब करो, थोड़ा और जूम कर देता हूं। उम्मीद है साथियों आप लोगों ने एक सौ उनतीस नंबर का क्वेश्चन यहां पर आसानी से कर लिया होगा। सिक्स अनुपात फोर अनुपात सात, सिक्स अनुपात फोर अनुपात सात, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सही जा रहे हो, शाबाश शाबाश शाबाश। आज जो पहली बार क्लास देख रहे हैं वो ये मत समझना कि सर इनको समझा क्यों नहीं रहे हैं। मैं ऑलरेडी सब कुछ समझा चुका हूं, सब कुछ करा चुका हूं। आज हमारी लास्ट क्लास है डीआई की, कल से नई यूनिट रिसर्च पढ़ाना शुरू करूंगा। 130 टाइम यही रहेगा, फिक्स है हर दिन के लिए। यार जितने भी लोग हैं ना जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया ना, आज आप सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अगर आज आप सब्सक्राइब कर लोगे ना तो अपने तीन लाख की फैमिली हो जाएगी पूरी, क्योंकि अभी तीन लाख की फैमिली में कुछ लोग घट रहे हैं। आज आप सब्सक्राइब कर लोगे ना, तीन लाख की फैमिली हो जाएगी, मजा आ जाएगा फिर फिर और जोश उम्मीद के साथ काम करेंगे। केवल तीस लोग घट रहे हैं तीन लाख होने में, केवल तीस लोग घट रहे हैं तीन लाख होने में। इस क्लास को समाप्त होने से पहले आप तीन लाख करवा दो यार। केवल तीस लोग घट रहे हैं, केवल तीस लोग घट रहे हैं। कल रिसर्च पढ़ेंगे ताकि और अच्छे तरीके से। सही आंसर है इसका ए, ये वाला।
बताऊं, समझाऊं यार, समझाऊं या समझ गए हो? समझाऊं या समझ गए हो ये बताओ। वेरी गुड, समझ गए हो तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ये साथियों, ये क्वेश्चन आई थिंक मैंने करवाया नहीं है, ये क्वेश्चन बड़ा मस्त है, इसको आज कर लेते हैं। यहां पर क्या है कि निम्नलिखित रेखा चित्र पर ध्यान दीजिए। ये है ओवर, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ओवर हैं, और ये है रन, ये है साथियों रन और ये है ओवर। अब आईपीएल चल ही रहा है, आपको पता ही है। तो उसमें क्या है कि उपयुक्त रेखा चित्र किसी एक, एक, एक दिवसीय मैच में भारतीय टीम द्वारा बनाए गए प्रति ओवर रन को दर्शाता है। क्या है, पहले ओवर में तीन रन बनाए, दूसरे ओवर में छह बनाए, तीसरे ओवर में एक बनाया, चौथे में पांच बनाए, पांचवें में पांच बचाए, छठे में नौ बना दिए, सातवें में छह बना दिए, आठवें में तीन बना दिया, नौवें में चार बना दिए, दसवें में पांच बना दिए। इन क्वेश्चनों को करते हैं ताकि हमको मजा आ जाए। इसको मैं आपको समझा दूंगा, समझा दूंगा। बताइए, पहले आठ ओवर में भारतीय टीम ने किस औसत से रन बनाए? शुरुआत के आठ ओवर में भारतीय टीम ने किस औसत से रन बनाए? तो सिंपल है साथियों, आप लोग आंसर दो, मैं फिर आपको बताता हूं। बताओ, भारतीय टीम ने पहले आठ ओवर में कितने औसत से रन बनाए? बताइए, इसका आंसर दे दोगे आप मुझे बताएं। हाँ हाँ हाँ, क्वेश्चन नहीं दिख रहा होगा, रुको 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 रुको, क्वेश्चन नहीं दिख रहा होगा। ये चलो, अब चलो, अब दिखेगा, अब दिख रहा होगा, अब दिख रहा है, चलो अब करो। पहले आठ ओवर में भारतीय टीम ने किस औसत से रन बनाए? देखो, औसत निकालने के लिए हम क्या करेंगे, संख्याओं का योग बटे संख्याओं की संख्या। आइए, कितने कितने रन बनाए? पहले ओवर में कितने बनाए? तीन रन बनाए, प्लस दूसरे ओवर में कितने बनाए? छह रन बनाए। तीसरे ओवर में कितने बनाया? एक रन बनाया। चौथे ओवर में कितना बनाया? पांच बनाया। पांचवें में भी पांच बनाया। छठे ओवर में कितना बनाया? नौ बनाया।
सातवें ओवर में कितना बनाया? सातवें में छह बनाया। और आठवें ओवर में कितना बनाया? आठवें ओवर में बनाया यहां पर साथियों दो रन। योग करो इनको, इनका योग करो, योग, इनका योग बताओ, योग बताओ और भाग देना है आठ का। योग में आठ का भाग दे दो, योग बताओ और योग में आठ का भाग देना है। चलो योग बताइए, बिना योग के पार नहीं पड़ेगी। योग बताओ और योग में हमको आठ का भाग देना है। भाई कैलकुलेट तो करो यार, योग को कैलकुलेट करो। चलिए यहां आ गया साथियों सैंतीस, और सैंतीस में अगर आठ का भाग देंगे तो कितनी बार चला गया है? आठ का भाग दो, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस, आठ आठ छह की बत्तीस, छह पॉइंट कुछ रन रेट की यहाँ पर आंसर आ गया, चार पॉइंट छह आ रहा है। आप लोगों ने चार पॉइंट छह के आठ छह की बत्तीस, चार पॉइंट छह के आसपास का यहाँ पर रन रेट आ रहा है। मतलब कुल मिला के मतलब ऐसा है कि संख्याओं का योग, संख्याओं का योग बटे संख्याओं की संख्या, ये संख्याओं का योग बटे संख्याओं की संख्या हमको यहाँ पर करना था। अगला और क्वेश्चन कीजिए 141, अगला क्वेश्चन 141 कीजिए। बताइए किस ओवर में रनों की संख्या ओवर की संख्या के समान थी? बताइए किस ओवर में रनों की संख्या ओवर की रनों के समान थी?
आठ सौ के बत्तीस होते हैं, तो इसका योग हमने गलत किया होगा। मैं एक बार देख लेता हूं। छह तीन नौ, नौ और एक दस, दस और पांच पंद्रह, पंद्रह और पांच बीस, बीस और नौ उनतीस, उनतीस और दो, उनतीस इकतीस, इकतीस और छह सैंतीस, सैंतीस, सैंतीस में हमको आठ का भाग देना है। सैंतीस में कितने का भाग देना है हमको? आठ का भाग देना है। तो कितना लगभग कितना निकल कर आया है ये बताइए। सैंतीस हुआ है संख्या, तो मैंने मैंने सोचा कि मैं मैंने संख्या गलत कैलकुलेट कर ली। तो सैंतीस में हमको भाग देना है आठ का, तो चार पॉइंट छह के आसपास ही तो निकलेंगे, चार पॉइंट छह के आसपास ही आएगा, चार पॉइंट छह के आसपास ही आएगा। ये आंसर दीजिए आप। ऐसा कौन सा क्वेश्चन है जो रन भी उतना ही है और क्वेश्चन भी उतना ही है उसके, और वो है साथियों पांच। पांचवें नंबर का जो ओवर है उसको देखो, पांचवें नंबर के ओवर में पांच रन ही गए हैं बॉलर से, पांचवें में पांच ही गए हैं, तो ये भी हमारा बिल्कुल सही है। अब अगला क्वेश्चन करिए, ग्यारहवें व बारहवें ओवर में कितने औसत से रन बनाने की आवश्यकता है ताकि औसत छह रन प्रति ओवर हो जाए? मतलब ये बताओ, ग्यारहवा और बारहवा, आगे ग्यारहवा और आगे बारहवा, ये अगर दो ओवर में इसमें जोड़ दूं, ग्यारह और बारह दो ओवर जोड़ दूं, तो इनमें कितने रन बनाए जाएं ताकि औसत रन हमारा कितना हो जाए, छह ओवर प्रति रन का हो जाए, एक एक ओवर में छह रन हो जाएं। सबसे पहले इनका योग कर लो, सबसे पहले इनका योग कर लो कि कितना है, योग करो इनका, टोटल योग करो। सबसे पहले इनका योग करो, चलो इनका योग करो, आंसर क्या आएगा? सबसे पहले इनका यहां से लेकर कितने रन बने इनमें, इनमें रन कितने बने, और फिर हमको ताकि छह का औसत निकालना पड़ जाए। चलो मैं जोड़ देता हूं, आप लोग चलो आप ही करके बताओ एक बार। जितने भी लोगों ने तेरह आंसर दिया है वो सबने सही दिया है, तेरह।
उन सबने सही दिया। देखो कैसे, हमारा तीन सैंतीस तो यहां तक हो गया, आठ तक सैंतीस हो गया, नवे में कितना है चार, नवे में कितना है चार है, चार और दसवें में कितना है पांच है, है ना, चार और पांच नौ, सैंतीस प्लस नौ, सैंतीस प्लस नौ बताइए कितना हो गए साथियों, ये नौ और सात कितने हो गए सोलह, एक, यानी टोटल साथियों हमारे यहां तक कितने रन बन गए, छियालीस रन बन गए टोटल। क्या बन गए टोटल रन हमारे छियालीस बन गए। अब हम इसमें कितने कितने रन जोड़ें, कितने रन बनाने की आवश्यकता है, ग्यारहवें व बारहवें ओवर में कितना रन बनाने की आवश्यकता है, तो हम छियालीस प्लस तेरह कर देंगे, छियालीस प्लस तेरह बराबर कितना हो जाएगा, छियालीस और दस छप्पन, और छप्पन और तीन उनसठ, उनसठ में आप भाग देख लीजिए दस का और दो बारह का, आंसर आ जाएगा, क्योंकि टोटल हमको छियालीस रन की आवश्यकता है। हम तेरह रन बनाएंगे हर ओवर में, तो इसमें तेरह रन जोड़ देंगे तो प्रति ओवर कितना हो गया, छह रन हो जाएगा। ओके, आज मैं रिवीजन करा रहा हूं भाई, आज से इस क्लास को जज मत करना, आज मैं इस क्लास में केवल रिवीजन करा रहा हूं, क्योंकि आज हमारी क्लास लास्ट क्लास है, तो हमने ये ऑलरेडी पढ़ चुके हैं हम सब कुछ को, तो आज हम केवल इसका रिवीजन करना है, आज हमको केवल इसका रिवीजन करना है और कुछ नहीं करना है।
चलिए सर तेरह कैसे आए? अरे ओके, मैंने पूरा नहीं समझाया ना क्वेश्चन, रुक जाइए रुक जाइए, मैंने क्वेश्चन पूरा नहीं समझाया आपको, इसलिए पूरा क्यों नहीं समझा, इधर देखो ध्यान से, पूरा नहीं समझा इसलिए कंफ्यूजन हो गया आपको। भाई हमारे दस ओवर तक का छियालीस रन बन गए है ना, ग्यारहवें ओवर में हम तेरह रन बनाएंगे, बारहवें ओवर में भी हम तेरह रन बनाएंगे, तो टोटल संख्या हो जाएगी बहत्तर। अब बहत्तर में अगर हम बारह का भाग देंगे तो औसतन कितना आ जाएगा, छह रन प्रति ओवर आ जाएगा। यानी ग्यारह और बारह में तेरह तेरह रन बनाएंगे हम, ग्यारह और बारह में तेरह तेरह रन बनाएंगे तो टोटल रन कितने हो जाएंगे बहत्तर, और बारह में अगर बारह के भाग देंगे बहत्तर में तो छह आ जाएगा हर ओवर के हिसाब से, इस तरीके से हो जाएगा। देखो भाई ये रिवीजन क्लास है आज की डीआई की, इसलिए नए बच्चे कंफ्यूजन कर सकते हैं। सर आज अनअकैडमी पर क्लास नहीं देखा, देख पाए, क्यों नहीं देख पाए? हाँ दोनों में तेरह तेरह रन बनेंगे ना, ग्यारह और बारह में, तो हमारे बेहतर रन हो जाएंगे। इस तरीके से हमने आज डीआई कंप्लीट कर दिया है। जिन लोगों को डीआई में समस्या है, यानी कि वो नए जुड़े हैं आजकल में, तो इससे पहले मैं डीआई की सात छह आठ सात क्लास करवा चुका हूं। ये डीआई की क्लास नंबर आठ है, इससे पहले सात क्लास करवा चुका हूं। तुम जाओ और पुरानी क्लासेज को देख डालो, एक भी चीज आपकी नहीं छूटेगी। पढ़ेंगे नए जोश के साथ। तो कल आइए, नई क्लास होगी रिसर्च की, नया थम्सलेन होगा, अर्जुना बैच को कल से नई शुरुआत करते हैं। तब तक साथियों स्वस्थ रहिए। एक बार मैं देख लेता हूं तीन लाख की एक नहीं की आप लोगों ने, एक बार वो देख लेता हूं तीन लाख की एक नहीं की आप लोगों ने। ओ भाई साहब नौ सौ अट्ठानवे, अरे रुको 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 रुको, तीन लाख होने वाले हैं, तीन लाख होने वाले हैं, तीन लाख होने वाले हैं। अरे भाई साहब भाई साहब भाई साहब भाई साहब भाई साहब तीन लाख होने वाले हैं हमारे सब्सक्राइबर। कैसे पता लगाएं, लेकिन अरे तीन लाख होने वाले हैं, आज लाइव क्लास में ही कर लेते हैं। तीन लाख होने हैं भाई साहब। अरे कैसे पता लगेगा, कैसे पता लगेगा, कैसे पता लगेगा, इसको लॉगिन करना पड़ेगा तो पता लगेगा। सोशल ब्लेड देख लेते हैं, कहाँ पता लगेगा और कैसे पता लगेगा, क्योंकि आ, ए यार इसमें तो पता नहीं लगेगा। ओ तीन lakh subscriber, thank you guys, मजा आ गया यार, मतलब हो गए हो गए हो गए। अरे मैंने जैसे ही किया और हो गए साथियों तीन लाख सब्सक्राइबर यार, मतलब मजा आ गया। ओ भाई साहब स्क्रीनशॉट पे लेके थ्री ट्रिपल जीरो, तीन lakh subscriber, thank you guys, love you all यार। मतलब मैं पहली बार इतना खुशी मना रहा हूं सब्सक्राइबर्स की, मतलब तीन लाख की फैमिली हो चुकी है हमारी। और कल मैंने कहा कि हमारी क्लास में तीन लाख की फैमिली हो जाएगी, आप मुझे बधाई दे सकते हो यार। अब तीन लाख की फैमिली हो चुकी है यार, तीन लाख लोग जुड़ चुके हैं यार। बहुत ये बहुत बड़ा अपने आप में अचीवमेंट है, क्योंकि जब मैं पीएचडी कर रहा था तब मैंने ये चैनल बनाया और धीरे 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 धीरे, अरे यार ये मतलब मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि इतने सारे लोग जुड़ जाएंगे और आप लोगों को इतना प्रेम देखकर यार मैं गदगद हो गया यार। ओ भाई साहब दो भी बढ़ गए, अगर मैं इसको और रिफ्रेश करूंगा तो तीन लाख पांच हो गए। ओ भाई तीन लाख पांच हो गए। चल चलो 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 तीन लाख ही दिखा रहा है इसमें, तीन लाख पांच हो गए। मेरे पास अपडेट ज्यादा रहता है इसमें। क्या बात है यार, मतलब मजा आ गया भाई यार। Thank you thank you guys, thank you जितने भी लोग मुझे बधाई दे रहे हैं, thank you guys, thank you thank you thank you thank you thank you. यार सबसे बड़ी बात बताऊं, लोग ना अपने चैनल पर हजारों वीडियोज अपलोड कर देते हैं तब भी इतने फॉलोअर्स नहीं बढ़ते, और अपने कितने से वीडियोज हैं अपने चैनल पर मैं आपको बता रहा हूं, रुको मैं आपको बता रहा हूं अपने चैनल पर, एक सेकंड एक सेकंड इसको रिफ्रेश करता हूं ताकि तीन लाख का आ जाए। यहाँ पर आगे तीन लाख, केवल 514 वीडियोज हैं, सारे वीडियोज मिला मिलू के 514 वीडियोज हैं केवल। लोग हजारों वीडियोज बना देते हैं तब भी इतनी ज्यादा फैमिली मेंबर्स नहीं कर पाते। अपने केवल 514 वीडियोज हैं, और वो भी अब मैं ज्यादा ज्यादा बनाने लगा हूं इसलिए ज्यादा, क्योंकि अपने वीडियोज पर जो व्यूज आते हैं ना यार, वो कमाल के व्यूज आते हैं, मिलियंस में व्यूज आते हैं। मैं अच्छे अच्छे वीडियोज बनाता हूं आप लोगों के लिए। बेस्ट क्या होता है बीएड में और नेट में क्या अंतर है, एनटीए नेट की पूरी डिटेल, पीएचडी का सिनॉप्सिस कैसे बनाया जाता है, नेट वर्सेज बीएड में क्या है, नेट जेआरएफ की पूरी जानकारी, बेस्ट बुक पीएचडी में कैसे एडमिशन लें, हर किसी में मिलियन मिलियन लाखों में व्यूज हैं। और साथियों अगर लाइव सेशंस की देखे जाए तो देखो हमारा बैच अर्जुन है ना, बैच अर्जुन की पहली वीडियो में कितने ज्यादा व्यूज हैं। देखो बैच अर्जुन की पहली वीडियो में एक लाख आठ हजार व्यूज, अड़तीस हजार, चालीस हजार। आप लोगों का प्रेम ना अद्भुत है यार, सीरियसली गाइस। आप जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लो। अब से हम रुकेंगे नहीं, थमेंगे नहीं, डटेंगे नहीं, हटेंगे नहीं। हम लोग अब से लगातार इस वीडियो पर कंटेंट आता रहेगा, अच्छा अच्छा कंटेंट आता रहेगा। तीन लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर आप जुड़ चुके हो, तीन लाख से ज्यादा, बहुत धन्यवाद यार।
मैं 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 आपको एक बात बताता हूं, आज मैं बात ही कर रहा हूं तो एक बात बता रहा हूं, एक स्टोरी बता रहा हूं, आप रुक जाइए थोड़ा सा, एक स्टोरी बता रहा हूं, रुक जाइए रुक जाइए रुक जाइए, अरे रुक जाइए, कितने हो गए, तीन लाख सात हो गए हैं अब। यार मैं जब पीएचडी कर रहा था ना, मैं ये वीडियो ये वीडियो चैनल बना कैसे, ये सोचो, मैं ये समझा दूं आपको। पहले ना ये वीडियो मैंने टेक्नोलॉजी का बनाया था, पर जब मैं पहली बार, मुझे याद है दिल्ली में जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में मैं पीएचडी की इंटरव्यू देने के लिए आया था। मैं ऑलरेडी जेआरएफ था, मैंने जेआरएफ पास कर ली थी, लेकिन जेआरएफ पास करने के बाद भी इंटरव्यू होता है इसमें, मतलब वो टेस्ट होता है जेएनयू में। मैंने टेस्ट भी पास कर लिया और टेस्ट पास करने के बाद मैं यहाँ पर क्या आया, मैं पीएचडी के लिए आया था। भाई साहब मुझे किसी ने जानकारी नहीं दी, मुझे बहुत दर दर भटकना पड़ा था यहाँ पर। जब मैंने पीएचडी में एडमिशन ले लिया था, जब मैंने ये सोचा था कि यार मैंने कितनी ज्यादा समस्या उठाई थी पीएचडी के दौरान, कैसे प्रपोजल बनाते हैं, कैसे सिनॉप्सिस बनाते हैं, कैसे क्या बनाते हैं, कोई आइडिया देने वाला नहीं था, भटक भटक कर काम होते थे। और मुझे याद है मैं मुखर्जी नगर रहता था और एक लड़का रहता था निरंकारी में, उसने मुझे बहुत परेशान किया था। मैं जाता था उसके पास में कि भाई किसी ने मुझे बताया था कि यार फलाना फलाना आदमी है, वो आपका सिनॉप्सिस बनाने में हेल्प कर देगा, वो ऑलरेडी दिल्ली विश्वविद्यालय से पीएचडी कर रहा है। तो मैं उसके पास शाम के जाता तो कहता यार लोकेश ना अब तो दोस्तों के साथ बैठा हूं मैं, तो यार सुबह आ जाना। ठीक है ठीक है भाई साहब सुबह आ जाऊंगा। जब मैं सुबह जाता था तो आदमी दस बजे तो सो के जगता था, अरे यार लोकेश अब तो मुझे डिपार्टमेंट जाना है यार, तो ऐसा करना आज शाम को आ जा। ऐसा कर करके उस बंदे ने मुझे बहुत ज्यादा घुमाया, सीरियसली उस बंदे ने मुझे बहुत ज्यादा ऐसे ऐसे करके घुमाया मुझे उसने। तो फिर मैंने पीएचडी में एडमिशन ले लिया, फिर बहुत ज्यादा समस्या आती है इंटरनल। फिर मैंने क्या किया कि यार अपना एक्सपीरियंस जो है ना वो आप लोगों के साथ साझा किया कि यार पीएचडी में टॉपिक कैसे चुनते हैं, प्रपोजल कैसे बनाते हैं, सिनॉप्सिस कैसे बनाते हैं, ये सब चीजें ना मैंने आप लोगों को ना बताना शुरू की। और उसके बाद में जो आप कोई भी ऐसा वीडियोज नहीं बनाता था पहले इस तरीके से, इस तरीके से कोई भी ऐसे वीडियोज नहीं बनाता था कि प्रपोजल, सिनॉप्सिस, इस तरीके की कोई वीडियो बनाता ही नहीं था, क्योंकि इस समय कंटेंट ही नहीं है ऐसा। तो मैंने ये वीडियो बनाना शुरू किया इस तरीके के कि जेएनयू डीयू के अनुभव के आधार पर मैंने क्या किया, कैसे प्रपोजल बनाते हैं। ये मेरा जेएनयू डीयू के जो ये बनाया था ना, इसमें बहुत ज्यादा व्यूज हैं, तकरीबन तीन लाख व्यूज हैं। ये मैंने जेएनयू कैंपस से ही बनाया था आई थिंक, क्या ये मैंने पूरा बताया था कि कैसे प्रपोजल बनाते हैं, है ना। फिर मैंने एक ये वीडियो बनाया था शोध गंगा क्या है, शोध गंगा पर किस तरीके से हम वीडियोज बनाते हैं, इस पर भी बहुत ज्यादा व्यूज थे। फिर मैंने पीएचडी की संपूर्ण जानकारी बनाई थी, ये देखो कि कैसे कैसे पीएचडी की हर जानकारी लेते हैं, और बहुत ज्यादा लाइव सेशंस किए थे मैंने। और इस तरीके से करते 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 ओनली 500 वीडियोज है ना, और 500 वीडियोज में भी कुछ वीडियो तो मैंने ऐसे ही बना दिए।
और तब भी जाकर हमारे तीन लाख लोग हमसे जुड़ चुके हैं। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है यार, सीरियसली गाइज, अपने आप में बहुत बड़ी बात है। मैं बहुत खुश हूं आज, आप सब लोगों को धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूंगा कि यार इस मुकाम तक हम पहुंचे हैं और एक दिन हम पांच लाख भी करेंगे, वन मिलियन भी करेंगे। अब हम टारगेट लेकर चलते हैं कि पांच लाख मेंबर, पांच लाख सदस्य फैमिली में हम कब जोड़ सकते हैं। Thank you guys, thank you. देखो है ना, इस चैनल पर मैं पहले कभी नेट के लिए पढ़ाता नहीं था, मैं पहले ना वो करता था आप लोगों को क्या कहते हैं, अब तो सब्सक्राइबर ज्यादा हो गए, सोशल ब्लेड ना बढ़ता नहीं है, अपडेट ही नहीं करता ये। अब तो सब्सक्राइबर ज्यादा हो गए, बढ़ते हैं ऐसे। देखो मैं बताऊं कितने हो गए, तीन लाख से ज्यादा हो गए ना अब तो। मैं बताता हूँ, तीन लाख पंद्रह हो गए, तीन लाख पंद्रह हो गए, देखो तीन लाख पंद्रह हो गए। मुझे उम्मीद थी कि कल तक हम लोग तीन लाख का आंकड़ा पार कर लेंगे। पार्टी होनी चाहिए, पार्टी क्या होनी चाहिए, पार्टी में क्या चाहिए आप लोगों को? कल एक केक मंगवाएंगे, चलो ऐसा करते हैं, आज मुझे ध्यान नहीं रहा, नहीं आज मैं केक मंगवा लेता, कल एक केक मंगवाएंगे और कल एक केक काटेंगे अपने तीन लाख होने की खुशी में, सही है ना? कल ये काम कर लेंगे, नौ बजे हम रिसर्च शुरू करेंगे और केक काटेंगे। कल ये कर लेते हैं, तीन लाख सब्सक्राइबर होने की खुशी में, सही है? बहुत बढ़िया गाइस यार, मतलब मजा आ गया यार, seriously. Thank you guys, thank you. आज यार मतलब बहुत बढ़िया। मेरे मेरे पास एक सिल्वर प्ले बटन भी है, अगर आपको मैं दिखाऊं तो ये मुझे मिला था यूट्यूब की तरफ से ही, ये वाला सिल्वर प्ले बटन। <laughs> अब कब गोल्ड आएगा, कब और आएंगे, लेकिन ये सिल्वर प्ले बटन मिला था मुझे काफ़ी दिन पहले यूट्यूब की तरफ से। मैंने कोई वीडियो वगैरह नहीं बनाया इस तरीके के, मैं वीडियो कम बनाता हूँ, बट ये भी मुझे मिला है, काफ़ी अच्छा लगता है इसको देखकर भी। ये पता है क्या है कि आप आदमी नौकरी कहीं भी करे, काम कुछ भी करे, लेकिन ये एक ऐसा मंच है ना जहां पर आप अपनी बात को आसानी से रख सकते हो, अपनी बात को कह सकते हो।
अरे तीन लाख पे अटका पड़ा है यार ये, जबकि सब्सक्राइबर ज्यादा होगी। सर हम लोग कैसे खाएंगे, बात तो ये भी है यार। एक काम करते हैं, आप लोगों को जेआरएफ करवाता हूं और जेआरएफ के बाद मैं घर बुलाता हूं। मेरे क्या इतने सारे बच्चे नेट जेआरएफ पास होते हैं, मैं कभी मिलता नहीं हूं ज्यादा, पर एक काम करते हैं, इस बार आप लोगों के जितने लोगों को नेट जेआरएफ होगा एक मीटअप रखेंगे, सबको बुलाएंगे एक जगह, एक मीटअप रखेंगे, बात करेंगे अलग अलग तरीके से, मीटअप वीटअप रखेंगे, मस्त तरीके से मस्ती करेंगे, आप लोगों को पार्टी दी जाएगी पूरी। चलो ये कर लेते हैं। मेरे हमेशा बहुत ज्यादा स्टूडेंट पास होते पर मैं ध्यान नहीं देता हूं इतना, इस बार सबको बुलाएंगे, मीटअप करेंगे। आपको दिल्ली आना पड़ेगा, दिल्ली द्वारिका में रहता हूं मैं, दिल्ली द्वारिका में रहता हूं, वेगास मॉल के पास में ही रहता हूं, यहीं पर ही। तो हम लोग यहीं पर मिलेंगे और मस्ती कर लेंगे। चलो चले guys, very very thank you यार आप सभी के लिए, बिग थैंक यू यार, लव यू ऑल। अच्छा लगा आज बड़े दिनों के बाद, कल मिलेंगे। अब आप लोगों को मैं सबको यहां बुलाने वाला हूं, सब लोगों को अपने अपने सब्जेक्ट में पास करवा कर मैं सबको यहां पर बुलाने वाला हूं। Thank you guys, thank you, thank you, thank you, thank you guys, love you all, thank you, thank you, thank you, thank you, good night. तब तक हमेशा की तरह रुको मत, थको मत, डटो मत, हटो मत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।